नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। तो आज हम लोग कंप्लीट कोशिका चैप्टर को ख़त्म करने वाले हैं, सेल को, और ये मास्टर वीडियो होगा, ऑलमोस्ट दो से तीन घंटे का ये लेक्चर बनेगा और इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों मैंने यूज़ किया, तो कोई भी परेशानी वाली बात नहीं है। दूसरी बात, इसमें आपका कोई भी एग्जामिनेशन हो अभी आपका, चाहे ग्रुप डी से लेकर के पीसीएस तक, आपके यहाँ से सवाल बनेंगे और कंटेंट ही मैंने ऐसे रेडी किया है कि आपके कोई भी एग्जामिनेशन के सवाल ना छूटे यहाँ से, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे क्या-क्या चीज़ें कवर करने वाले हैं। दूसरी बात, आपका एक सपोर्ट इस वीडियो को ख़त्म होते होते आपके अंदर एक जो कॉन्फिडेंस आने वाला है सेल टॉपिक को लेकर के, या फिर कह ले तो Biology को, आप खुद ही आप उसको फील करोगे और मेरी मेहनत को आपको खुद वहाँ पे दिखेगी। तो भाई आपको इतना सपोर्ट करना है कि एक छोटा सा कमेंट श्री श्री ठाकुर अनुकूल चंद्र जी के लिए जय गुरु आप सभी को कमेंट कर सकते हैं और एक लाइक आप बस इस वीडियो को कर सकते हैं। अगर कंटेंट अगर हमारा अच्छा लगे, हमारा कंसेप्ट अच्छा लगे, तो आप प्लीज़ इसे लाइक करिएगा। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैं पहले बता दूं, यहाँ आपको इंग्लिश में देखने को मिल रहा होगा, इसलिए परेशान नहीं होना। तो सबसे पहले हम लोग इसमें क्या-क्या कवर करने वाले हैं, जितने भी आपके सेल के ऑर्गेनल्स हैं यानी कि कोशिकांग है, जैसे अभी मैं बताऊंगा सारी चीज़ें, सेल वाल हो चाहे सेल मेम्ब्रेन हो, सबसे पहले तो मैं स्टैटिक जीके कवर करूंगा सेल टॉपिक के ही केवल, ठीक है। उसके बाद प्लास्टिड है, सेंट्रोसोम है, न्यूक्लियस में डीएनए एंड आरएनए को, माइटोकॉन्ड्रिया को, उसके बाद लाइसोसोम हो गया आपका, ribosome, Golgi body, endoplasmic reticulum और वैक्यूल्स, ठीक है। तो डिटेल एक्सप्लेनेशन वीडियो होगी ये आपकी, चाहे आप पेड कोर्स आप कहीं से भी लिए होंगे या नहीं भी लिए होंगे, तो आज इस वीडियो के बाद आपको फिर से कहीं से भी लेक्चर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी सेल टॉपिक को। चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग। सेल की अगर हम लोग बात करते हैं तो बहुत पहला सवाल ही आपसे पूछ लिया जाता है, जो कोशिका के अध्ययन करते हैं या फिर स्टडी ऑफ सेल को हम क्या कहते हैं, तो साइटोलॉजी कहते हैं। बहुत ही पेट क्वेश्चन है, आपके छोटे छोटे एग्जामिनेशन में पूछ लिए जाते हैं। तो स्टडी ऑफ सेल को क्या कहा जाता है, साइटोलॉजी कहा जाता है। अब कुछ फिगर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे होंगे। मैंने कहा था कि बिल्कुल देसी लैंग्वेज में आपको चीज़ें कोशिश करूँगा समझाने की, ठीक है। तो यहाँ पे आप घर एक देखने को आपको मिल रहा होगा, यहाँ पे एक बैक्टीरिया है, यहाँ पे प्लांट है और यहाँ पे एनिमल एक किंगडम है। यानी कि हम और आप जो होते हैं और जितने भी जंतु हो गए, जानवर हो गए, वो सारे एनिमल के अंदर ही आते हैं। तो ठीक है, अब इसको समझने की कोशिश कीजिएगा, मैं इसके माध्यम से बताना क्या चाहता हूँ। आप यहाँ पे घर जो देख रहे होंगे, ये घर जो का जो निर्माण हुआ होगा, इसकी जो रचना हुई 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 होगी, एक छोटे से ईंट से हुई हुई होगी। इस घर के अंदर बहुत सारे रूम होंगे, किचन होंगे और गेस्ट रूम होंगे, स्टोर रूम होंगे। लेकिन इससे पहले अगर हम इस घर की अगर बात करते हैं तो इसकी जो बेसिक यूनिट होगी होगी जिससे ये बनी हुई है ये घर, क्या होगी, तो ये एक छोटी सी ईंट होगी, ठीक है।
कंप्लीट। आपको ये चीज़ समझ में आ रहा? अगर आप इस घर की अगर बात कर रहे हो, पहले देखिए को-, कोई भी चीज़ को जानना है, चाहे उस घर के रूम को जानना हो, उस घर में कितने रूम हैं या किचन क्या है, स्टोर रूम कैसी है, डाइनिंग हॉल कैसी है, तो लेकिन अगर आप हम उस घर की अगर बात करते हैं, छोटी सी उसकी जो बेसिक यूनिट है, अगर वो चीज़ ना होती तो इस घर का निर्माण नहीं हो पाता। तो अगर हम इसको देखते हैं, उसकी छोटी सी बेसिक यूनिट क्या है, तो वो ईंट है। यानी कि उस घर के अगर हम रूम के, अ, सॉरी, उस घर का अगर हम लोग रूम को देखना चाहते हैं, उस रूम को अध्ययन करना चाह रहे हैं, या किचन को अध्ययन करना चाह रहे हैं, या डाइनिंग हॉल को अध्ययन करना चाह रहे हैं, या स्टोर रूम को अध्ययन करना चाह रहे हैं, तो उससे पहले आपको क्या जानना चाहिए, उसकी बेसिक यूनिट क्या थी, ईंट। ईंट का अध्ययन करना चाहिए, ठीक है। तो हमने देखा इसकी जो बेसिक यूनिट है क्या है, वो एक छोटी सी ईंट है। लेकिन जब हमने इसकी अध्ययन करनी स्टार्ट की माइक्रोस्कोप से, जब हमने इस ईंट को भी जब देखा तो इस ईंट के अंदर भी हमें बहुत सारे कुछ चीज़ें मिली है, यानी कि इस, इस ईंट का भी हमें क्या मिला है, पार्ट मिला है। तो हम इस ईंट के पार्ट को भी पढ़-, पढ़ेंगे, जिससे हमें पूरे ईंट के बारे में क्या होगी, जानकारी मिल जाएगी। और उसके बाद फिर हम ईंट का, इसकी जो बेसिक यूनिट है घर की, हम जानकारी ले लेने के बाद फिर से हम उसके रूम को फिर जानकारी लेंगे, उसके किचन को जानकारी लेंगे, उसके डाइनिंग हॉल के बारे जानकारी लेंगे, पूजा रूम के बारे हम लोग जानकारी लेंगे, ठीक है मेरे भाई। उसी प्रकार हम लोग जो सेल टॉपिक को जब पढ़ रहे होते हैं तो आप यहाँ पे देख रहे हैं बैक्टीरिया। एक मिनट मेरे भाई, माफ़ कीजिएगा, कॉल आ गया था। चलिए बात करते हैं हम लोग अब यहाँ पे आपको चीज़ें समझ में आ गई। मैंने जो घर के बारे में बताई कि सबसे पहले इसकी जो छोटी यूनिट के बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। तो यहाँ पे आप जो देख रहे हैं बैक्टीरिया है, यहाँ पे प्लांट है और यहाँ पे क्या है, एनिमल है। तो अगर हम इसकी बात अगर करते हैं, अगर आप इस प्लांट के बारे जानकारी लेना चाहते होंगे या फिर इस बैक्टीरिया के बारे जानकारी लेना चाहते हैं या फिर इस एनिमल के बारे अगर आपको जानकारी लेने हैं, तो आपके दिमाग में जो भी बातें आ रही होगी, लेकिन उससे पहले आप क्या सोच सकते हैं कि इस जो एनिमल की रचना हुई है, जो संरचना हुई, इस जो प्लांट की संरचना हुई है, इसका जो निर्माण हुआ है, इस जो बैक्टीरिया का निर्माण हुआ वो कैसे हुआ होगा। जिस प्रकार आपने यहाँ पे जानने की कोशिश की कि ये जो घर था, इस घर का निर्माण कैसे हुआ, एक छोटी सी उसकी जो यूनिट थी ईंट थी, अगर वो ईंट ना होती तो इस घर का निर्माण नहीं हो पाता, इसका कोई भी स्ट्रक्चर नहीं बन पाता, यानी कि इस प्रकार का ये घर नहीं बन पाता। तो जब, अ, एक साइंटिस्ट थे रॉबर्ट हुक, उन्होंने क्या किया, जब यहाँ पे थोड़ा सा मतलब रिसर्च किया तो उन्होंने देखा कि इस एनिमल की जो रचना हुई है या फिर कोई भी बैक्टीरिया हो चाहे कोई भी प्लांट है, उसकी जो सबसे छोटी यूनिट देखा कि जब अगर वो जो छोटी यूनिट अगर नहीं होती तो ये जो इनकी संरचना जो है ये नहीं हो पाती। इनके हम लोग जो भी फंक्शन कर रहे होते हैं, चाहे हम सांस ले रहे हैं, चाहे हम लोग खाना खा रहे हैं, चाहे हमारी हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, जो हम लोग जो खाना खाते हैं वो जो डाइजेशन होता है, एक्सक्रीटरी सिस्टम है, जो वेस्ट फूड को हम लोग बाहर निकालते हैं, उसी प्रकार प्लांट में भी जो रेस्पिरेशन प्रोसेस होता है या फिर वहाँ पर भी जो डाइजेशन प्रोसेस होता है, खाना बनाने की क्रियाएँ होती है, ये क्रियाएँ नहीं होती अगर उसकी जो बेसिक यूनिट थी अगर वो नहीं होती तो। तो इसकी जो सबसे छोटी जो यूनिट थी रॉबर्ट हुक ने जो स्टडी किया तो उन्होंने बताया इसकी सबसे छोटी यूनिट क्या है, कोशिका। मतलब कि बहुत सारी कोशिका, ठीक है, ये छोटा सा फिगर मैं बनाया हूँ कोशिका की। इस प्रकार की कोशिका बहुत सारे मिल करके क्या हुआ है आपके इस एनिमल की या फिर बोले प्लांट की या फिर बैक्टीरिया की क्या की क्या क्या हुआ है, इसकी संरचना हुई है, ठीक है। मतलब कि अगर वो ईंट नहीं होता तो घर नहीं बनता, यानी कि बहुत सारे ईंट मिल करके क्या किया है, घर का निर्माण किया है। उसी प्रकार हमारा चाहे जानवर का, चाहे प्लांट का, चाहे बैक्टीरिया का भी संरचना या फिर निर्माण नहीं होता अगर आपकी कोशिका नहीं होती तो, समझे। और एक कोशिका नहीं, अगर हम अपने बॉडी की बात अगर कर रहे हैं, हमारी बॉडी मानो की, तो ऐसे मिलियन ट्रिलियन बिलियन में आपकी कोशिका आपके बॉडी में प्रेजेंट है, तब आपकी क्या हुई, संरचना हुई, आपके बॉडी का निर्माण हुआ। मतलब कि हमारे बॉडी में मिलियन ट्रिलियन में CELL/कोशिका प्रेजेंट है। इस प्रकार से इतने मिलियन ट्रिलियन में पूरा हमारे बॉडी में क्या है, कोशिका सेल प्रेजेंट है, जिससे हमारा क्या हुआ, बॉडी का निर्माण हुआ है। तो हमने वो रॉबर्ट हुक जो थे उन्होंने इस छोटी सी CELL/कोशिका को उठाया, ऐसे देखा कि पूरे बॉडी में तो कम से कम ऐसे मिलियन ट्रिलियन में प्रेजेंट है। तो एक कोशिका को उन्होंने उठाया और उनको माइक्रोस्कोप से जब देखा तो उनका स्टडी किया, तो उनको भी क्या प्राप्त हुआ कि उस सेल के अंदर भी उनके कई सारे कुछ कुछ चीज़ें हैं, यानी कि सेल का पार्ट है, सेल का भाग है। तो हम क्या करें, रॉबर्ट हुक ने उस पार्ट को, इसके जितने भी पार्ट थे उसका अध्ययन किया, जिससे पूरी की पूरी जानकारी उनको क्या मिल गई, कोशिका की, यानी कि सेल की। तो हम लोग इस टॉप चैप्टर में यही पढ़ने वाले हैं। ये छोटा सा जो सेल है, इसके जो पार्ट हैं, यानी कि उसके जो भाग हैं, ठीक है, उसके जो भाग हैं उसको हम लोग स्टडी करेंगे, जिससे हमें पूरा सेल की जानकारी मिल जाएगी और जिससे हमें ये पता चल जाएगा कि हमारी जो बॉडी की संरचना हुई है, हमारी जो बॉडी फंक्शन कर रही है, कई सारे सेलों के कॉम्बिनेशन से हमारी बॉडी की जो रचना हुई है उसके बारे कंप्लीट नॉलेज मिल जाएगी। जैसे ही हमें जब कोशिका के बारे नॉलेज मिल जाएगी, मतलब हमारा जो बेसिक यूनिट है CELL/कोशिका, उसके बाद हम लोग जो है डाइजेस्टिव सिस्टम, मतलब कि जो सेल से जिससे रचना हुई है, अभी मैं बताऊंगा सेल से और कैसे कैसे चीज़ें, अभी तो आपको ये समझ में आया कि हमें पढ़ना क्या है। तो देखिए, जब सेल, एक छोटा सा सेल यानी कि एक सिंगल सेल जो था, जब यहाँ पे सिंगल सेल का जब डिवीज़न होता है तो इस प्रकार से दो नए सेल का निर्माण होता है, नई कोशिका के निर्माण होती है। उसी प्रकार फर्दर मैं फिगर में बता दूं, ये आपका सिंगल सेल है, पहला कोशिका है जिसे हम अंडा भी कहते हैं। जब इनका यहाँ पे फर्टिलाइजेशन होगा तो दो सेल में विभाजन होगा। उसी प्रकार जब इसका, इस सेल का डिवीज़न होगा तो दो नए सेल का निर्माण होगा। इस प्रकार इस सेल का डिवीज़न होगा तो दो नए सेल का निर्माण होगा। इसी प्रकार फिर से इसका डिवीज़न होगा तो दो अलग नए सेल होंगे, इसका अलग दो नए सेल, इसका दो अलग, इनका दो अलग, इसी प्रकार से डिवीज़न होते चलते हैं।
तो बहुत सारे जब सेल आपस में मिलते हैं, ठीक है, तो क्या निर्माण होता है, आपके टिश्यूज़ के निर्माण होते हैं, टिश्यूज़ का निर्माण होता है। तो जैसे ही आप सेल के बारे आज पढ़ लोगे, उसके बाद आप क्या पढ़ोगे, ऊतक के बारे, ठीक है, कितने जितने भी टिश्यूज़ हैं उसके बारे पढ़ोगे। और फिर जब बहुत सारे टिश्यूज़ मिलते हैं आपस में, यानी कि टिश्यू का जब फर्दर डिवीज़न होता है, बहुत सारे टिश्यू मिल करके क्या बनाते हैं, आपके ऑर्गन बनाते हैं, यानी कि अंग बनाते हैं, जैसे कि आपके हाथ, नाक, कान। और जब ये बहुत सारे ऑर्गन आपस में जब मिलते हैं तो आपके ऑर्गन सिस्टम का निर्माण होता है, जैसे कि आपने कहा था digestive system, respiratory system, excretory system, ठीक है, सर्कुलेटरी सिस्टम, यानी कि आपके बॉडी में जो डाइजेशन का सिस्टम है, पेट हो गया, स्टमक के बारे में पढ़ोगे, उसमें जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो पढ़ोगे, लार्ज इंटेस्टाइन है वो पढ़ेंगे, रेस्पिरेटरी सिस्टम है हमारी नाक है, उसके फूड पाइप है, सारी चीज़ें पूरी अध्ययन करेंगे तब जा कर के। और फर्दर फर्दर जो होता है ऑर्गन सिस्टम, बहुत जब बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम मिलते हैं आपके, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया, एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, जब ये सारे मिलेंगे तो हमारा एक ह्यूमन बींग्स यानी कि एक सजीव जीव का क्या होता है, निर्माण होता है, ठीक है। मतलब क्या है कि सबसे पहले बात हो गई, आप कोई भी बायोलॉजी, अब जैसे कि जूलॉजी अगर आप जब पढ़ रहे हो या फिर प्लांट बॉटनी भी पढ़ोगे तो सबसे पहले आपको अध्ययन किस चीज़ की होनी चाहिए, कोशिका की। बहुत सारी कोशिका जब आपस में मिलते हैं तो टिश्यूज़ का निर्माण करते हैं, जब बहुत सारे टिश्यू आपस में मिलते हैं तो ऑर्गन का निर्माण होता है, और जब बहुत सारे ऑर्गन आपस में मिलते हैं तो ऑर्गन सिस्टम का निर्माण होता है, और जब बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम आपस में मिलते हैं तो एक ह्यूमन बींग्स का निर्माण होता है। तो इस सीक्वेंस वे में हम लोग याद पढ़ेंगे सेल को सबसे पहले कोशिका आज हम लोग, उसके बाद ऊतक को पढ़ेंगे, और उसके बाद ये पूरा टॉपिक हम लोग एक साथ पढ़ेंगे जिसमें सारा कुछ होगा, डाइजेस्टिव सिस्टम होगा, रेस्पिरेटरी सिस्टम होगा, सर्कुलेटरी सिस्टम होगा, एक्सक्रीटरी सिस्टम होगा, ईच एंड एवरीथिंग। तो अभी आप सोच रहे होंगे मैंने ब्लड क्यों नहीं पढ़ाया, हार्ट क्यों नहीं पढ़ाया, या फिर रेस्पिरेटरी सिस्टम क्यों नहीं पढ़ाया, या फिर डाइजेस्टिव सिस्टम या फिर एक्सक्रीटरी सिस्टम क्यों नहीं पढ़ाया, किडनी क्यों नहीं पढ़ाया, लीवर भी। अगर आप, मैं बताऊं अब छोटा सा एग्जांपल, आप किडनी के बारे ही अगर आप जैसे या फिर लीवर के बारे ही अगर आप पढ़ना चाहते हो तो ये लीवर का जो संरचना हुई है, निर्माण कैसे हुआ, तो छोटी छोटी सी कोशिका से इसका निर्माण हुआ। तो ये छोटी छोटी कोशिका जो है उस कोशिका को तो पहले आप जान लो, ठीक है। इसीलिए हम लोग इस चैप्टर को सबसे पहले समझते हैं। तो इस फिगर को आप देखने की कोशिश कीजिए। देखिए एक्चुअल ये फिगर नहीं होता, आप नेट से भी सर्च कर लीजिएगा सेल का एक, मैंने बस बताने की कोशिश की है कि ये जो है आपका पूरा सेल है। इस सेल के अंदर देखिए क्या क्या चीज़ें हैं आपके। न्यू साइटोप्लाज्म, अब क्या है साइटोप्लाज्म, हिंदी में क्या बोलते हैं, धैर्य रखिए। साइटोप्लाज्म हो गया, वैक्यूल्स हो गया, न्यूक्लियस हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, सेल वाल हो गया, सेल मेम्ब्रेन हो गया, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलर हो गया, और ये न्यूक्लियोप्लाज्म हो गया। तो यही इतनी सारी चीज़ आपके सेल के अंदर, और भी बहुत कुछ है आपके, सेंट्रोसोम हो गया, ठीक है, लाइसोसोम हो गया, राइबोसोम हो गया। तो ये ही चीज़ जो है हम लोग इसमें अध्ययन करेंगे, जिससे हमें पूरा ओवरऑल सेल की जानकारी मिल जाएगी। और इसी प्रकार ये एक सेल का मैंने फिगर बनाया, इसी प्रकार आपके एक मिलियन ट्रिलियन में आपके बॉडी में सेल प्रेजेंट है, जिससे हमारी हमारी या फिर प्लांट की या फिर बैक्टीरिया की क्या हुई, उसकी संरचना हुई है। क्लियर है इतना?
अब हम बात करेंगे सेल क्या है। देखिए cell is the structure और cell is the structure and functional unit of life. Cell अभी मैंने आपको क्या बताया कि कोशिका क्या है, हमारी बॉडी की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। मतलब अगर ये सेल नहीं होता तो हमारी बॉडी की क्या रचना होती, नहीं हो पाती, यानी कि हमारी बॉडी को कोई स्ट्रक्चर मिलता नहीं मिलता। क्या हमारी बॉडी क्या कोई कार्य कर पाती, क्या हम जो डाइजेशन कर रहे हैं क्या हमारी बॉडी में डाइजेशन होती, श्वसन की क्रिया यानी कि रेस्पिरेशन प्रोसेस क्या होती अगर सेल ही नहीं होता। देखिए अगर कोशिका ही नहीं होती आपके बॉडी में तो आपकी जो नोज़ है, नाक है, क्या ये नाक का निर्माण, ये नाक बना कैसे, सेल से ही तो बहुत सारे छोटे छोटे सेल से बने हुए हैं, तो आप नहीं कर पाते। इसीलिए कहा जाता है cell is the structure and functional unit of life, यानी कि कोशिका जो अगर हिंदी में बात करें, कोशिका क्या है, रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है। एक सजीव एक सजीव जीव की रचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई है क्या, कोशिका। दूसरी point, cell is a basic unit of life, सजीव की मूलभूत इकाई है कोशिका। ठीक है, सजीव जो भी जीवित जीव है उसकी क्या है, एक मूलभूत इकाई, उसकी बेसिक यूनिट है। मतलब अगर हमारी जो बेसिक यूनिट है, जैसे कि हमारा निर्माण जैसे हुआ, एक किससे हुआ, कोशिका से हुआ है। लेकिन अगर मैंने यहाँ पे एक टर्म लिखा है सजीव, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा हमेशा, आप देखोगे इस टॉपिक में सजीव की मात्रा में, तो कि जो चीज़ जिंदा है। अब अगर आप सोच रहे होंगे लकड़ी, ठीक है, जो एक निर्जीव वस्तु है, ठीक है, जो डेड है, डे डेड है, वो उसकी स्मॉलेस्ट यूनिट ये सेल नहीं होगी। वो जो लकड़ी का जो निर्माण है, वो कागज़ हो गया, वो डेड है, वो निर्जीव वस्तु है। तो इसकी सबसे छोटी यूनिट क्या होगी, एटम होगी, जो हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं। क्या एटम हो गया, एटम से क्या निर्माण होता है, कंपाउंड का निर्माण होता है, मॉलिक्यूल्स का निर्माण होता है, ठीक है। तो वो केमिस्ट्री का पार्ट है मेरे भाई, जो मैंने एटॉमिक स्ट्रक्चर में भी पढ़ाया बहुत डिटेल में। तो ये चीज़ आपको क्लियर है। दो पॉइंट आपको सबसे पहले मैंने क्या बताया, कोशिका ही क्या, कोशिका क्या है, रचनात्मक, हमारी बॉडी की सन, हमारी बॉडी को स्ट्रक्चर देने का काम करती है, और साथ के साथ हमारा बॉडी जो भी फंक्शन करता है, क्रिया करती है, वो किसका, वो, वो जो करते है, उसके जो, वो जो भी काम कर रही है हमारी बॉडी, कोई भी फंक्शन कर रही है on the basis of cell. अगर ये कोशिका नहीं होती तो ये कुछ भी पॉसिबल नहीं था। और अगर बात कर ले सेल क्या है, तो बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ, हमारी लाइफ की सबसे छोटी सी इकाई है, यानी कि मूलभूत इकाई है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ से स्टैटिक पॉइंट है जो आपके एग्जामिनेशन में फ्रीक्वेंटली पूछ लिए जाते हैं। सबसे पहले अगर पूछा जाएगा कौन से साइंटिस्ट हैं, तो देखिए रॉबर्ट हुक साइंटिस्ट आपको याद रखना है, जिसने ओक नामक वृक्ष से कॉर्क को हटाकर, देखिए जो छाल होता है ना, मतलब कि ट्री, आप पेड़ में देखे होंगे छाल, तो छाल के नीचे एक लेयर होता है, उसके ऊपर इन्होंने डिस्कवर किया था कोशिका को। और वो जो सेल को जब उन्होंने स्टडी किया था माइक्रोस्कोप से, उस समय माइक्रोस्कोप भी नहीं खोजा गया था, इन्होंने अपना ही माइक्रोस्कोप बनाया था। और उसके बाद उस सेल की इन्होंने खोज की और स्टडी की, तो, तो उन्होंने क्या पाया, वो जो सेल था वो कैसा सेल था, डेड, एक मरा हुआ सेल था, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि रॉबर्ट निर्जीव कोशिका यानी कि डेड सेल का अध्ययन सबसे पहले किसने किया, तो रॉबर्ट हुक ने किया था, ठीक है।
रॉबर्ट हुक ने कैसी सेल की खोज की थी? एक डेड सेल यानी कि निर्जीव कोशिका की खोज की थी। ओक नामक वृक्ष से कॉर्क को काटकर माइक्रोस्कोप से देखा था, ठीक है। उसके बाद दूसरे साइंटिस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। 1674 की बात है, ए बी एंटोनियो वैन लुवेनहॉक ने सजीव कोशिका, एक लिविंग सेल की खोज की। और ये जो लिविंग सेल की खोज की थी किसमें? बैक्टीरिया में। तो सबसे पहले अगर पूछा जाएगा बैक्टीरिया के भी खोजकर्ता कौन है, तो ए बी लुवेनहॉक है, यानी कि एंटोनियो वैन लुवेनहॉक है, जिन्हें क्या कहा जाता है? फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी भी कहा जाता है, फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी भी कहा जाता है, जीवाणु विज्ञान के पिता भी कहा जाते हैं, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन कैसे पूछे जाएंगे उसको अभी मैं बताता हूँ। बैक्टीरिया में इन्होंने सजीव कोशिका का खोज किया था, इन्होंने फादर, इन्हें जो है फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी भी कहते हैं। सबसे पहला आपका सवाल पूछा जाएगा कि फादर जो कोशिका की खोज किसने की थी, तो आप क्या बोलोगे? रॉबर्ट हुक ने किया था, ठीक है। अगर वो पूछ लेंगे सजीव कोशिका, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? एवी लुवेनहॉक। और इन्होंने क्या किया था? डेड सेल यानी कि निर्जीव कोशिका की खोज की थी। और अगर पूछ लिया जाए कि बैक्टीरिया के खोजकर्ता यानी कि फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कौन है, जीवाणु विज्ञान के पिता कौन है, तो वो कौन है? एबी लुवेनहॉक, क्योंकि बैक्टीरिया के अंदर ही इन्होंने सेल का स्टडी किया था। एक बैक्टीरिया इन्होंने लिया था, उस पर ही इन्होंने क्या किया था, रिसर्च किया था। माइक्रोस्कोपिक लेवल पे गए, उस समय माइक्रोस्कोप का इन्वेंशन हो गया था, और बहुत सारे जब इन्होंने माइक्रोस्कोप से देखा तो बहुत सारे पार्ट कोशिका के अंदर भी दिखे, जिसको अभी हम लोग अध्ययन करने वाले हैं। अभी मैंने आपको जो बताया कोशिका के अंदर के जो पार्ट है। तो सबसे पहले अगर पूछा जाएगा कि सजीव कोशिका के ऊपर खोज किसने की थी, तो एवी लुवेनहॉक ने। और किसमें किया गया था इस सजीव कोशिका की, तो बैक्टीरिया में। और बैक्टीरिया की खोजकर्ता कौन है, तो एंटोनियो वैन लुवेनहॉक है, ठीक है। और इन्होंने क्या क्या खोज किया था, आरबीसी की, स्पर्म की और प्रोटोजोआ की, ये आपको याद रखना है। बाद में आरबीसी हम लोग पढ़ेंगे ब्लड में, स्पर्म आपको पढ़ना है आपको रिप्रोडक्शन में, ठीक है। प्रोटोजोआ भी आप पढ़ोगे प्लांट बोटनी में। तो ये तो बात होगी आपकी स्टैटिक फैक्ट के बारे में, कुछ चीज़ें हैं और भी स्टैटिक फैक्ट अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। और अभी आपको मैंने इंट्रोड्यूस कराया इस टॉपिक से लेकर, इस टॉपिक को रिलेटेड कैसे आपको क्या चीज़ें इसमें हम लोग पढ़ते हैं। अब देखिए कोशिका, नंबर ऑफ सेल यानी कि कोशिका की संख्या के आधार पर जीव जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं। इसको समझने की कोशिश कीजिए, मतलब जीव को यहाँ पे, और जीव मतलब क्या हो गया, जीव यानी कि हम और आप, कोई जानवर हो गए, कोई पेड़ और पौधे हो गए, कोई बैक्टीरिया हो गए, ठीक है। तो हम लोगों का जो, हम लोगों का जो, हम लोग जो हैं दो प्रकार के हैं, ठीक है। किसके बेसिस पे, सजीव की आ, सेल की संख्या के आधार पर, मतलब number of cell, on the basis of number of cell organism कितने टू टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म होते हैं, यानी कि जो जीव होते हैं दो प्रकार के होते हैं। एक तो हो गया यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, यानी समझ में आएगा सारा कुछ, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, और एक हो गया आपके मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। हिंदी में अगर बोले तो एक कोशिकीय जीव और एक हो गया बहुकोशिकीय जीव। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, देखिए पूछा जाता है एग्जामिनेशन में आपके एग्जाम्पल यहाँ से।
वैसा जीव जो केवल एक कोशिका से बनी होती है, ठीक है, वही चीज़ लिखा हुआ है यहाँ पे, organism that are made of single cell और सिंगल टाइप ऑफ सेल, यानी कि एक कोशिका या एक प्रकार की कोशिका से बना होता है वैसे जीव को क्या कहते हैं, एक कोशिकीय जीव कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है इसका अमीबा, प्लाज्मोडियम, यूग्लिना और पैरामीशियम, ठीक है। तो आपसे, आपको मैंने यहाँ एग्जांपल दिया अमीबा, मतलब ये अमीबा जो है इसकी जो बॉडी की संरचना हुई है केवल एक सेल से हुई है, ठीक है, एक सेल से इस बॉडी, इसकी बॉडी की संरचना हुई है, इसके बॉडी में जो भी फंक्शन होते हैं केवल एक सेल से। तो ये चार नाम आपको याद रखना, पूछ लिया जाता है अमीबा क्वेश्चन में दे करके कि अमीबा यूनिसेलुलर है या फिर मल्टी सेलुलर है, एक कोशिकीय जीव है या फिर बहुकोशिकीय है। तो आपको याद रखना यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है अमीबा, प्लाज्मोडियम, यूग्लिना और पैरामेशियम, ठीक है। और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म मतलब क्या है, made up of multi cell, मतलब बहुत सारे सेलों से मिल करके ये बना हुआ है मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। और एग्जाम्पल क्या हो गया इसके, प्लांट की कोशिका, जंतु की कोशिका यानी एनिमल सेल, यानी हमारे जो बॉडी में कोशिका है यानी कि सेल प्रेजेंट है वो एक सेल नहीं है, मिलियन ट्रिलियन में सेल प्रेजेंट है, बहुत सारे, made of made up of multi cell, ठीक है, मल्टी सेल। प्लांट में जो कोशिका है वो बहुत सारे कोशिका उसके अंदर प्रेजेंट है, ठीक है मेरे भाई। तो वही चीज़ है। तो दो तरह के जीव हो गए, एक तो हो गया आपके एक कोशिकीय यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म और एक हो गया मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म यानी कि बहुकोशिकीय जीव, जिसमें जिसकी ऐसा जीव जो केवल सिंगल सेल से बना हुआ होता है, उसकी बॉडी की संरचना सिंगल सेल से हुई होती है, उसे हम क्या कहेंगे, एक कोशिकीय जीव। और ऐसी जीव, ऐसा जीव जिसका निर्माण, जिसका संरचना, जिसके बॉडी में फंक्शन जो भी चीज़ें हो रही है, उसके बॉडी का निर्माण जो हुआ है बहुत सारे कोशिकाओं से मिल करके हुआ है, उसे हम क्या नाम देते हैं, बहुकोशिकीय जीव। तो आपसे ये चार एग्जाम्पल आपको याद रखना है, अमीबा, प्लाज्मोडियम, यूग्लिना और पैरामीशियम। ये कैसे हैं ये जीव, तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। और प्लांट सेल, प्लांट की जो कोशिका है, प्लांट का जो निर्माण हुआ उसमें जितने सारे मिलियनों में इसमें कोशिका प्रेजेंट है। एनिमल यानी कि हम और आप जानवरों में जो कोशिका है वो मिलियनों में प्रेजेंट है, ठीक है, made up of multi cell. अब हम बात करते हैं, एक थ्योरी दिया गया था, ठीक है, इस थ्योरी से भी आपके सवाल पूछे जाते हैं। एक थ्योरी है, all the living organism are made up of cells and product of cell, ठीक है। This theory is called cell theory and this theory given by Schleiden and Schwann, Schleiden and Schwann, pronunciation देख लीजिएगा। कहने का मतलब ये है कि जितने भी जीव हैं उनका जो शरीर है क्या चीज़ से बना हुआ है, कोशिका से। मैंने बताया था छोटी सी यूनिट है कोशिका, और बहुत सारे कोशिका मिल करके ही क्या किया है, आपके बॉडी का निर्माण किया है। तो सभी जीवों का शरीर का जो निर्माण हुआ किससे हुआ, कोशिका से, यानी कि सेल से हुआ है।
या फिर इन्हों का कहने का मतलब है और कोशिकांग से, कोशिकांग को तोड़िए, कोशिका के अंग, ठीक है, कोशिका के अंग, कोशिकांग मतलब क्या हो गया, कोशिका के अंग। कोशिका के अंग मतलब क्या है कि ये जो सेल है, इस सेल के अंदर मैंने आपको बहुत सारे फिगर दिखाए थे इस प्रकार से, इसके कुछ कुछ पार्ट हैं, यही कोशिका के अंग होंगे। जैसे कि आप हैं, ठीक है, तो आपके भी तो अंग हैं, यहाँ पे आँख है, नाक है, कान है, हाथ है, पैर है, पेट है। उसी प्रकार ये कोशिका है, इस कोशिका के भी अंग है, माइटोकॉन्ड्रिया है, अंदर में न्यूक्लियस है, अंदर में लिक्विड पार्ट है। तो आपका बॉडी का जो निर्माण हुआ है कोशिका से हुआ है, और कोशिका में प्रसे उसके जो अंग हैं, उसके जो पार्ट हैं, उससे निर्माण हुआ। तो यही एक थ्योरी दिया गया था, और ये थ्योरी जो दिया गया था आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, पूछा जाता है इस तरह से कि cell theory given by Robert Hooke, A V Leeuwenhoek या फिर सिल्डन या फिर श्वान, ठीक है। तो स्केल्डन एंड श्वान ने दिया था all the living organism are made up of cell, कोशिका से बनी हुई है, या फिर प्रोडक्ट ऑफ सेल, या फिर प्रोडक्ट ऑफ सेल नहीं मिलेगा आपको ऑप्शन में तो सेल ऑर्गेनिल आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। सेल ऑर्गेनिल इसका मतलब भी होता है कोशिकांग ही, ठीक है। हिंदी और इंग्लिश में क्लियर है। तो तीन साइंटिस्ट, कोशिका की खोज किसने की, रॉबर्ट हुक, लेकिन वो कोशिका कैसे थी, निर्जीव थी। दूसरा कोश आपके साइंटिस्ट ए वी ल्यूवेनहॉक, इन्होंने जो कोशिका की खोज की कैसे थी, लिविंग सेल थी, ठीक है। और तीसरी जो साइंटिस्ट आएंगे स्केल्डन एंड स्वान, जिन्होंने क्या किया था, सेल थ्योरी को दिया था, ठीक है मेरे भाई। नेक्स्ट स्टैटिक पॉइंट और भी आपको देखना है यहाँ पे, आपसे पूछा जाता है कि स्मॉलेस्ट सेल इन यूनिवर्स, यानी कि सबसे छोटी कोशिका ब्रह्मांड में कौन सी है। देखिए सबसे छोटी कोशिका ब्रह्मांड में कौन सी है आपसे पूछा जा रहा है, पूरे यूनिवर्स की बात की जा रही है, ना तो कोई एनिमल की बात की गई है ना तो प्लांट की। पूरा यूनिवर्स में चाहे वो प्लांट हो चाहे एनिमल हो, उसमें से किसकी कोशिका सबसे छोटी है, तो एक बैक्टीरिया है, इसका नाम भी आपसे पूछ लिया जाता है। उस बैक्टीरिया का नाम है तो माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टम बैक्टीरिया, या फिर ये ऑप्शन में नहीं मिलकर आपको मिलेगा पीपीएलओ, यानी कि पॉली प्लीरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। अगर ये नहीं मिला तो सिंपली क्वेश्चन में आपको लिखा हुआ रहेगा बैक्टीरिया, यानी कि बैक्टीरिया की जो सेल है सबसे छोटी सेल है, स्मॉलेस्ट सेल इन यूनिवर्स है, यानी कि सबसे छोटी कोशिका ब्रह्मांड में है। तो किसकी सबसे छोटी कोशिका हो के होती है, तो बैक्टीरिया की, ना कि प्लांट की ना तो एनिमल की। तो सबसे छोटी कोशिका किसकी है, बैक्टीरिया की। और उस बैक्टीरिया का अगर नाम आपसे पूछा जाएगा तो उसका नाम क्या है, mycoplasma gallisepticum bacteria, mycoplasma gallisepticum bacteria. या फिर ये नाम नहीं मिलकर के आपको पीपीएलओ मिलेगा। और कभी-कभी ऐसे पूछते हैं ये लोग पीपीएलओ का फुल फॉर्म, तो पीपीएलओ का फुल फॉर्म होता है पॉली प्लियरो निमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म। ये सीडीएस एनडीए का फेवरेट क्वेश्चन है मेरे भाई। और यहाँ से आपके ग्रुप डी में प्रीवियस अभी जो 2018 में जो पेपर हुआ था यहाँ से भी पूछा गया था। अब तो हो गया स्मॉलेस्ट सेल, अब पूछा जाएगा लार्जेस्ट सेल। तो लार्जेस्ट सेल की अगर हम लोग बात करें तो किसकी होती है, तो शुतुरमुर्ग का जो अंडा होता है, ठीक है, शुतुरमुर्ग का अंडा या फिर एग ऑफ ऑस्ट्रिच भी कह सकते हो। लार्जेस्ट सेल किसका होता है, तो शुतुरमुर्ग के अंडे का होता है मेरे भाई।
Next, largest and longest cell of human body. अगर हम मानव की अगर बात करें, मनुष्य में सबसे लंबी कोशिका, ठीक है, अगर मनुष्य में अगर पूछा जाएगा लॉन्गेस्ट सेल कौन सी है, सबसे लंबी कोशिका कौन सी है, तो आपको याद रखना तंत्रिका कोशिका यानी कि नर्व, ठीक है, या फिर न्यूरॉन। नर्व भी आप ऑप्शन मिल सकता है या फिर न्यूरॉन भी मिल सकता है, तो न्यूरॉन सेल या फिर नर्व सेल आप टिक करके आओगे। तो सबसे ब्रह्मांड में सबसे छोटी कोशिका किसकी है, तो बैक्टीरिया की है। अगर आपसे पूछ लीजिए, पूछ लिया जाए कि सबसे लार्जेस्ट, ठीक है, लार्जेस्ट सेल किसकी है, तो शुतुरमुर्ग के अंडे की है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए स्पेशली यहाँ पे मेंशन किया गया ह्यूमन बॉडी के अंदर, ठीक है, मनुष्य में सबसे लंबी कोशिका किसकी कौन सी है, तो तंत्रिका कोशिका, न्यूरॉन या फिर नर्व सेल की है। और अगर पूछा जाएगा कि लार्जेस्ट गैमेट सेल, प्रजनन कोशिका ह्यूमन बॉडी में अगर पूछा जाएगा तो क्या है, ओवा है यानी कि अंडाणु है। सबसे बड़ी प्रजनन कोशिका मानव की अंडाणु है। पूछा जाएगा सबसे बड़ी कोशिका मानव में प्रजनन कोशिका, सबसे बड़ी प्रजनन कोशिका कौन सी है मानव में, तो ओवा अंडाणु है। और smallest cell in human body अगर पूछ लिया जाएगा, ह्यूमन बॉडी में अगर स्मॉलेस्ट पूछा जाएगा, लार्जेस्ट पूछा जाएगा तो तंत्रिका कोशिका, स्मॉलेस्ट सेल पूछा जाएगा ह्यूमन बॉडी में तो आरबीसी रेड ब्लड सेल, पढ़ेंगे बाद में हम लोग ब्लड चैप्टर में। और स्मॉलेस्ट गैमेट सेल प्रजनन कोशिका इन ह्यूमन बॉडी पूछा जाएगा तो क्या है, स्पर्म यानी कि शुक्राणु। और लार्जेस्ट गैमेट सेल पूछा जाएगा तो ओवा यानी कि अंडाणु, ठीक है। यानी क्लियर हुआ भाई, ये स्टैटिक बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ पाँच पाँच छः क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं आपके। स्मॉलेस्ट सेल ब्रह्मांड में पूछ लिया जाएगा तो किसका होता है, bacteria, mycoplasma gallisepticum bacteria, PPLO pleuro polypleuro pneumonia like organism. Largest cell कौन सी है, तो अंडे की होती है, किसके अंडे की, ऑस्ट्रिच की यानी कि शुतुरमुर्ग की। मानव की सबसे लंबी कोशिका अगर पूछ लिया जाए, लार्जेस्ट एंड लॉन्गेस्ट दोनों तो पूछ लिया जाएगा तो क्या होगा, तंत्रिका कोशिका यानी कि न्यूरॉन या फिर nerve cell. Largest gamete cell in human body यानी कि प्रजनन कोशिका मानव की अगर पूछ लिया जाए तो कौन सी होगी, ओवा यानी कि अंडाणु होगी। अगर स्मॉलेस्ट सेल पूछ लिया जाएगा ह्यूमन बॉडी की कौन सी है तो आरबीसी है, रेड ब्लड सेल है, smallest cell in human body. और अगर स्मॉलेस्ट गैमेट सेल अगर पूछ लिया जाता है प्रजनन कोशिका कौन सी ह्यूमन बॉडी की, तो वो स्पर्म है, शुक्राणु है। क्लियर। अब बात करेंगे टाइप्स ऑफ सेल। देखिए दो तरह की कोशिका होती है, एक होती है प्रोकैरियोटिक सेल, हिंदी में भी वही कहते हैं, और एक होता है यूकैरियोटिक सेल, हिंदी में भी यही होता है। जहाँ हिंदी में वही होगा हम उसे नहीं लिखेंगे। तो दो टू टाइप्स ऑफ सेल हो गए, प्रोकैरियोटिक सेल और यूकैरियोटिक सेल। प्रो का देखिए प्रोकैरियोटिक को हम तोड़ने की कोशिश किए हैं प्रो और कार्योटिक में। तो प्रो का अर्थ होता है पुराना यानी कि प्राचीन, और कार्योटिक का अर्थ होता है न्यूक्लियस यानी कि केंद्रक, ठीक है। तो ये जो सेल होंगे प्रोकैरियोटिक सेल, ये भी एक तरह का एक सेल होगा और यूकैरियोटिक सेल भी इस तरह का एक सेल होगा। तो ये ये एक ऐसा सेल है जो काफ़ी पुराना सेल है, ठीक है। और यूकैरियोटिक सेल को अगर हम तोड़ेंगे तो यू का मीन्स होता है न्यू और कार्योटिक मीन्स तो होगा नाभिक यानी कि न्यूक्लियस, यानी कि नया न्यूक्लियस, ठीक है। तो देखिए ये जो एक सेल है और ये भी एक सेल है, ये प्रोकार्योटिक सेल हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसका जो न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस यहाँ पे होता है बीच में और यहाँ पे भी इसका ये भी होता है, ये जो होता है बीच में। लेकिन इस ये जो न्यूक्लियस है काफ़ी पुराना है, पुराना का मतलब ये है कि ये बहुत ही पुराने ज़माने का न्यूक्लियस है, बहुत ही ज़्यादा वेल डेवलप्ड नहीं है, बहुत ही मैच्योर नहीं है, ठीक है। आप इससे नेग्लिजिबल भी मान सकते हो और बहुत सारे किताब में लिखा हुआ रहेगा कि प्रोकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस एब्सेंट होते हैं, यानी कि होते ही नहीं है, क्योंकि ये इतने इमेच्योर होते हैं, इत-, बिल्कुल अविकसित होते हैं और बहुत ही पुराने ज़माने के होते हैं, बिल्कुल विकस, विक, मतलब इनके अंदर मतलब कि आप बिल्कुल जाली के स्ट्रक्चर के समान ये होते हैं कि ये कभी भी टूट या फट सकते हैं, इनके न्यूक्लियस, न्यूक्लियस ऐसे होते हैं, इसलिए इनको कंसिडर भी नहीं करते हैं। इसलिए बोला जाता है कि प्रोकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, एग्जाम में भी ये सही माना जाता है। लेकिन यूकैरियोटिक सेल में जो न्यूक्लियस होता है ये काफ़ी ज़्यादा वेल डेवलप्ड होते हैं, पूरा विकसित होते हैं, काफ़ी ज़्यादा मैच्योर होते हैं। तो इसलिए ये दोनों के बीच में पहला एक डिफरेंस मैंने क्या बताया, एक तो ये काफ़ी ज़्यादा पुराना होता है और यूकैरियोटिक क्या हो गया, एक नया हो गया। दूसरा क्या हो गया, इसमें न्यूक्लियस क्या हम मान लेते हैं, एब्सेंट मान लेते हैं, मतलब क्योंकि क्यों मान लेते हैं, क्योंकि मैच्योर नहीं होते, डेवलप नहीं होते हैं। लेकिन इसमें न्यूक्लियस क्या होगा, यूकैरियोटिक सेल में न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, ये पूछा जाता है एग्जाम में, इसलिए मैंने यहाँ लिखा है। अब इसके एग्जाम्पल भी आपको याद रखने हैं कि वैसे कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर प्रोकैरियो, प्रोकैरियोटिक सेल नहीं पाया जाता है। तो देखिए, सॉरी, मतलब कौन-कौन से सेल के जो पार्ट है अभी मैं बताऊंगा, अभी समझिएगा इसका मतलब क्या है। प्रोकैरियोटिक सेल में माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम, गोल्जी बॉडी नहीं पाया जाता, ठीक है। इसका कहने का मतलब ये है कि माइटोकॉन्ड्रिया जो प्रोकैरियोटिक सेल है, ठीक है, ये प्रोकैरियोटिक सेल है जिसका न्यूक्लियस एकदम इस तरह से है, मैच्योर, एकदम इमेच्योर है, ठीक है। इसमें क्या होगा ना, आपके माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होंगे। देखिए इसके जो माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, लाइसोसोम क्या है, गोल्जी बॉडी क्या है, सेल का अंग है यानी कि कोशिकांग है, सेल ऑर्गेनिल है यानी कि सेल का पार्ट है। तो ये प्रोकैरियोटिक सेल है तो इसके अंदर आपको माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगा, लाइसोसोम नहीं होगा और गोल्जी बॉडी भी नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन यही अगर हम बात करते हैं यूकैरियोटिक सेल में प्रेजेंट होता है, यानी कि यूकैरियोटिक सेल जो है आपका ये काफ़ी ज़्यादा वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस है, इसमें आपको माइटोकॉन्ड्रिया भी प्रेजेंट होंगे, लाइसोसोम भी होंगे और यहाँ पे आपको गोल्जी बॉडी भी आपको दिखाई पड़ेंगे। किसमें, यूकैरियोटिक सेल में। लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल में आपको माइटोकॉन्ड्रिया, लाइसोसोम और गोल्जी बॉडी नहीं दिखाई पड़ेंगे। मतलब समझिए मेरे भाई, ये आपका एक सेल है, ये अगर प्रोकैरियोटिक है तो इसका न्यूक्लियस वेल डेवलप्ड नहीं है तो इसमें माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगा। माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है अभी मैं बताऊंगा। गोल्जी बॉडी नहीं होगा, गोल्जी बॉडी क्या था वो भी मैं बताऊंगा, और लाइसोसोम नहीं होता, लाइसोसोम क्या था वो भी मैं बताऊंगा। लेकिन यही यूकैरियोटिक सेल की बात करें तो इसके वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस होंगे, इसके अपने माइटोकॉन्ड्रिया होंगे, गोल्जी बॉडी होंगे, लाइसोसोम होंगे। तो ये आपका पहला, दूसरा आपका डिफरेंस हो गया। तीसरा डिफरेंस की अगर हम बात करें तो प्रोकैरियोटिक सेल में जो डीएनए प्रेजेंट होते हैं वो कैसे स्ट्रक्चर के होते हैं, सर्कुलर डीएनए। डीएनए क्या होता है मैं भी बताऊंगा। लेकिन यूकैरियोटिक सेल में कैसे स्ट्रक्चर होते हैं, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर, इस प्रकार के आपको डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर, और इसमें जो आपको प्रोकैरियोटिक सेल में इस तरह के सर्कुलर डीएनए आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और यूकैरियोटिक सेल में आपको डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर के डीएनए आपको मिलेंगे। मतलब डिफरेंस क्या हो गया, प्राचीन न्यूक्लियस होते हैं, नए न्यूक्लियस हो गए, यानी कि काफ़ी ज़्यादा वेल डेवलप्ड नहीं होंगे, विकसित नहीं होंगे, यानी कि एब्सेंट हम मान लेते हैं, इसके अंदर नहीं है, इसके अंदर न्यूक्लियस प्रेजेंट होते हैं। और प्रोकैरियोटिक सेल में आपको क्या नहीं मिलेगा, माइटोकॉन्ड्रिया नहीं मिलेगा। माइटोकॉन्ड्रिया का बहुत इंपॉर्टेंट काम है, मैं बताऊंगा। लाइसोसोम नहीं होंगे, गोल्जी बॉडी नहीं होंगे, लेकिन इसके अंदर प्रेजेंट होंगे। और प्रोकैरियोटिक सेल में जो डीएनए होंगे वो कैसे डीएनए होंगे, सर्कुलर डीएनए होंगे, लेकिन इसमें कैसे डीएनए होंगे, सर्कुलर नहीं, इसमें डबल हेलिक्स डीएनए होंगे स्ट्रक्चर, ठीक है। अब हम बात करेंगे जो सेल अभी हमने बात किया उसके जो प्रोकैरियोटिक सेल अभी हमने जो देखा और यूकैरियोटिक सेल जो हमने देखा, ठीक है, इनके अंदर मैंने क्या बताया था, न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होता है, और इनके अंदर मैंने बताया था कि न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। अब इसके अंदर और क्या-क्या चीज़ें प्रेजेंट होते हैं, यानी कि सेल, एक सिंपल सा सेल के क्या-क्या से अंग हैं, इसके क्या-क्या से प्रोडक्ट हैं, सेल के कौन-कौन से पार्ट हैं, उसको हम लोग अध्ययन करेंगे। यानी कि क्या-क्या अध्ययन करेंगे, सेल वाल को पढ़ेंगे, सेल मेम्ब्रेन को पढ़ेंगे, केंद्रक देखेंगे, डीएनए, आरएनए, क्रोमोसोम, जीन को देखेंगे, माइटोकॉन्ड्रिया देखेंगे, लाइसोसोम देखेंगे, राइबोसोम देखेंगे, Golgi body, endoplasmic reticulum, vacuoles and plastid को, ठीक है। अब हम एक एक अंग को पढ़ने वाले हैं, कोशिका के अंग को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो पहला जो हम लोग पढ़ेंगे सेल वाल को, यानी कि कोशिका भित्ति, हिंदी में कह रहे तो कोशिका भित्ति, या फिर आप, हाँ चलिए ठीक है, सेल वाल यानी कि पहला टॉपिक हमारा जो सेल का जो अंग है, सेल ऑर्गेनिल जो है हमारा कोशिका अंग है, वो कौन सा है, तो सेल वाल है। तो इसको मैं एक फिगर में आपको सबसे पहले क्लियर कर दूं। देखिए ये जो बाहर का जो संरचना आपको दिखाई पड़ रहा है एक कोशिका का, इसे हम क्या नाम देते हैं, सेल वाल नाम देते हैं, ठीक है, यानी कि कोशिका भित्ति कहते हैं। यही सेल वाल है, बस इतना ही आपको अभी देखना था। अभी पूरी चीज़ें हम लोग इसके ऊपर बात करेंगे। ये जो सेल वाल होते हैं किस में किस कौन, कौन सी किसकी कोशिका में प्रेजेंट होते हैं, क्या ये प्लांट की कोशिका में प्रेजेंट होते हैं या फिर एनिमल की कोशिका में प्रेजेंट होते हैं? क्योंकि मैंने अभी क्या बताया था, प्लांट हो चाहे एनिमल हो चाहे वो बैक्टीरिया होते हैं, उसकी जो संरचना हुई है किससे हुई, कोशिका से हुई है। और बहुत सारे जब कोशिका मिली है तो टिश्यू बनी है, टिश्यू जब बहुत सारी मिली है तो ऑर्गन बनी है, और बहुत सारी ऑर्गन मिली है तो ऑर्गन सिस्टम का निर्माण हुआ है, और बहुत सारे ऑर्गन सिस्टम जब मिले तो आपके ह्यूमन बॉडी का निर्माण हुआ या फिर प्लांट का निर्माण हुआ, ठीक है। लेकिन जब अध्ययन किया गया था, जब माइक्रोस्कोपिक लेवल पे जब स्टडी की गई कोशिका की, तो वहाँ पे देखा गया प्लांट की कोशिका को उठाया गया, ये प्लांट की कोशिका और एक एनिमल की कोशिका, तो उसमें पाया गया कि इसके अंदर ये जो एनिमल का जो है सेल, इसके अंदर सेल वाल नहीं प्रेजेंट था। लेकिन ये जब प्लांट सेल के ऊपर स्टडी जब उठाकर अध्ययन किया गया तो देखा गया इसके अंदर सेल वाल प्रेजेंट है। तो यही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि सेल वाल जो होते हैं वो किस में प्रेजेंट होते हैं, प्लांट सेल में या फिर एनिमल सेल में। तो आपको बोलना है केवल और केवल प्लांट सेल में आपके प्रेजेंट होते हैं cell wall, only found in plant cell, केवल पादप कोशिका में पाया जाता है। एनिमल सेल यानी कि कोशिका जो जंतु कोशिका होते हैं उसके अंदर ये प्रेजेंट नहीं होते हैं।
या कोशिका को निश्चित आकार, ये सेल वाल का काम क्या है आप देख रहे होंगे, ये जो सेल वाल जो बाहर में बना हुआ ये कोशिका को एक निश्चित आकार प्रदान करता है, यानी कि एक शेप एंड साइज देता है कि इस शेप का कोशिका होगी, यानी कि बाहर से एक समझ सकते हो कि एक तरह से आपका बोल सकते हो कि बॉडी गार्ड की तरह काम कर रहा होता है, एक संरचना दे रहा होता है। जैसे आपने वो घर बनाने से पहले बाउंड्री दे देते हो तो वो आपकी संरचना हो गई, मतलब कि वो आपको वहाँ एक आकार आपको मिल गया कि इसके अंदर ही आपके घर का निर्माण होने वाला है, ठीक है। तो यह कोशिका को निश्चित आकार प्रदान करता है और साथ के साथ यह सेल को सुरक्षा भी प्रदान करता है, ठीक है। सुरक्षा भी बाहर से कोई भी अगर चीज़ें आ रही होगी जो आप जो कोशिका के लिए मतलब कि लाभदायक नहीं है तो उससे भी ये क्या करेगी, इसको सुरक्षा प्रदान करती है, ठीक है। सिंपल घर है तो घर के चारों तरफ बाउंड्री मार देते हो, उसी प्रकार से वो बाउंड्री जो हो गया वो क्या हो गया आपका सेल वाल हो गया कोशिका का, और आपका जो घर है वो पूरा सेल हो गया। इस तरह से समझिए, देखिए ये आपका घर है और इधर से आपने चारों तरफ से क्या किया, बाउंड्री को घेर के रख दिए हैं, ठीक है। यहाँ से आपने पूरा बाउंड्री मार दी है चारों तरफ से, चारों चौहद्दी में, और ये आपका घर, ये आपका कोशिका हो गया, ये पूरा कोशिका, और ये सेल वाल हो गया जो आपको सुरक्षा प्रदान कर रहा। उसके बाद देखिए प्लांट का जो सेल वाल होता है, अब एनिमल में तो सेल वाल प्रेजेंट होगा नहीं भाई, तो प्लांट में जो सेल वाल होता है यानी कि जो कोशिका है उसकी जो सेल वाल है ये बाहर वाली, ये सेल वाल किसकी बनी होती है ये पूछा जाता है आपसे एग्जामिनेशन में। तो ये किससे बनी होती है, तो सेल्यूलोज से बनी होती है। और आपसे पूछा जाता है कि ये जो सेल्यूलोज है ये होता है क्या, सेल्यूलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। अब कार्बोहाइड्रेट के भी टाइप होते हैं, मोनोसेक्राइड, ओलिगोसैक्राइड और पॉलीसेक्राइड। तो याद रखिएगा सेल्यूलोज जो होता है आपके पॉलीसेक्राइड कार्बोहाइड्रेट है। अब एग्जामिनेशन में कार्बोहाइड्रेट ना दे करके वो दे देते हैं polysaccharide carbohydrate, monosaccharide carbohydrate, oligosaccharide carbohydrate. तो भाई यहाँ पे लड़का बेचैन है, परेशान है कि ये क्या पूछ लिया गया। तो सेल्यूलोज से पहला तो सेल वॉल किसका बना होता है, सेल्यूलोज का बना होता है। सेल्यूलोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट में भी कौन सा कार्बोहाइड्रेट, तो पॉलीसेक्राइड कार्बोहाइड्रेट है, क्लियर। अब ये जो पॉलीसेक्राइड कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं ये जल में अघुलनशील होते हैं, यानी कि हाइड्रोफोबिक होते हैं, यानी कि ये जल में बिल्कुल नहीं घुलते हैं। और अगर ये जल में नहीं घुलते हैं तो वाटर का यहाँ पे परसेंटेज कितने हो जाएंगे, जीरो परसेंट होते हैं, इसलिए ये सबसे हार्ड होता है। वाटर प्रेजेंट नहीं हो तो हार्ड होगा ही, इसलिए पूछ लिया गया जाए आपसे हार्डेस्ट पार्ट प्लांट सेल का कौन सा है, तो सेल्यूलोज होता है। उसकी जो सेल वाल होती है किससे बनी होती है, सेल्यूलोज से। सेल्यूलोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट में भी कौन सी कार्बोहाइड्रेट है, तो पॉलीसेक्राइड कार्बोहाइड्रेट है। इसमें वाटर कितना होता है, जीरो परसेंट होता है, इसलिए सबसे हार्ड पार्ट होता है प्लांट का, क्लियर। अब बात करेंगे बैक्टीरिया में भी सेल वॉल प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब याद रखना आपको, मैंने एनिमल में एब्सेंट बोला है, प्लांट में है, बैक्टीरिया में भी सेल वॉल होता है। और बैक्टीरिया के ऊपर ही सबसे पहले एंटोनियो वैन ल्यूवेनहॉक ने क्या किया था, खोज किया था सजीव कोशिका की। और बैक्टीरिया की खोज करता फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी कौन है, तो एंटोनियो वैन ल्यूवेनहॉक है। अब इसका भी जब अध्ययन किया गया तो उसमें पाया गया इसकी कोशिका में भी सेल वॉल प्रेजेंट होते हैं। और ये सेल वॉल किसके बने होते हैं ये पूछा गया है आपके ग्रुप डी में।
पेप्टिडोग्लाइकोन की बनी होती है। पेप्टिडोग्लाइकोन होता है क्या है, अगर हम इसे तोड़ने की कोशिश करें तो पेप्टिडो का मर्त मतलब होता है प्रोटीन, और ग्लाइकोन क्या हो गया आपका, ग्लाइकोन हो गया कार्बोहाइड्रेट, यानी कि प्रोटीन, ठीक है। प्रोटीन अब बना, प्रोटीन किसका बना होता है आप सभी को पता है। अगर आप इसका स्ट्रक्चर थोड़ा सा अगर याद होगा आपको, सी डबल ओ एच, इधर alkyl group, N H group हो गया, इधर आ रहा, इधर हाइड्रोजन, यानी कि ये आपके जो हो गया अमीनो एसिड, ठीक है। प्रोटीन किससे बना होता है, तो अमीनो एसिड का बना होता है, और ग्लाइकोन का मतलब क्या हो गया, कार्बोहाइड्रेट। तो पेप्टिडोग्लाइकोन का बना होता है, यानी कि पेप्टिडोग्लाइकोन मतलब क्या हो गया, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। प्रोटीन का बेसिक यूनिट अगर पूछ लिया जाए, जैसे कि हमारे बॉडी का बेसिक यूनिट क्या था, कोशिका, को बहुत सारे कोशिका मिली तब क्या निर्माण हुआ, हम और आपका एक संरचना हुआ। उसी प्रकार बहुत सारे अमीनो एसिड मिलेंगे तब प्रोटीन का, एक मिनट मेरे भाई, एक मिनट, बहुत सारे जब कोशिका, बहुत सारे जब अमीनो एसिड मिलेंगे तो किसका निर्माण होगा, प्रोटीन का निर्माण होगा, ठीक है मेरे भाई, क्लियर है यहाँ तक। यानी कि बैक्टीरिया की सेल वाल पूछ लिया जाए किससे बनी होती है, तो पेप्टिडोग्लाइकोन की बनी होती है। लेकिन अगर पूछ लिया जाए प्लांट का सेल वाल किससे बना होता है, तो सेल्यूलोज का बना होता है। ये आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। पेप्टिडोग्लाइकोन का मतलब भी मैंने बता दिया, पेप्टिडो का मतलब प्रोटीन और ग्लाइकोन का मतलब हो गया कार्बोहाइड्रेट। इंसेक्ट की पूछा जाता है, कीड़े मकोड़े जो होते हैं उनमें भी जो होते हैं कोशिका, उनकी कोशिका में भी सेल वाल देखा गया, और वो जो सेल वाल बना हुआ था क्या चाहिए, काइटिन की बनी होती है, के वाई टी I काइटिन। प्रोनाउंसिएशन आप देख लीजिएगा, कुछ भी कर सकते हैं। फंगी जो थे, फंगी में भी सेल वाल देखा गया उनके कोशिका में, वो क्या इसकी बनी होती है, चिटिन या फिर काइटिन भी बोलते हैं इसे, तो देख लीजिएगा प्रोनाउंसिएशन। तो ये क्लियर हो गया। तो चार चीज़ आपको याद रखना है। प्लांट में अगर बात कर ले सेल वाल किसका बना होता है, तो सेल्यूलोज का बना होता है। बैक्टीरिया में जो सेल वाल होता है वो किससे बना होता है, तो पेप्टिडोग्लाइकोन की बनी होती है। सेल्यूलोज क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट में कौन सी, पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट है। अगर हम यही बात करें बैक्टीरिया की सेल वाल किससे बनी हो, तो पेप्टिडोग्लाइकोन। पेप्टिडोग्लाइकोन क्या है, प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट है। अगर इंसेक्ट की अगर हम लोग बात कर ले तो इंसेक्ट की जो सेल वाल वो किससे बनी हुई होती है, तो वो काइटिन की बनी होती है। लेकिन अगर हम फंगी में अगर जाएँ सेल वाल किसकी बनी होती है, तो चिटिन या फिर काइटिन की बनी होती है, ठीक है। प्रोनाउंसिएशन देख लीजिएगा। इंसेक्ट की सेल वाल काइटिन की बनी होती है, फंगी की सेल वाल चिटिन की बनी होती है। लेकिन यही पूछ लिया जाए एनिमल में सेल वाल क्या होता है, एब्सेंट होता है। और अगर हम बात कर ले अगर जो सेल है प्लांट की जो एक कोशिका है उसका आउटर लेयर क्या होगा, तो आउटर लेयर क्या होगा, सेल वाल ही होगा। देखिए आउटर लेयर क्या मतलब ये है कि ये जो सेल है इसका आउटर लेयर कौन है, सबसे बाहरी जो झिल्ली है कौन सी है, तो सेल वाल है। तो पूछा जाएगा, लेकिन एनिमल में क्या पूछा जाएगा, एनिमल का आउटर लेयर क्या सेल वाल है, नहीं है। तो अभी मैं अभी जब अभी आगे कुछ और मैं बताऊंगा उसके बाद ये और क्लियर हो जाएगा। इसका मतलब आउटर लेयर क्या हो गया, सेल वाल हो गया, ये याद रखना। यानी कि प्लांट का आउटर लेयर कौन होता है? सेल वाल होता है। सेल वाल क्या होता है? प्लांट का आउटर लेयर होता है। क्या काम करता है? सुरक्षा प्रदान करता है, ठीक है, एक संरचना प्रदान करता है, एक स्ट्रक्चर प्रोवाइड करती है कोशिका को। और बहुत सारे जो है आपके प्लांट है उसमें क्या होता है? सेल वाल प्रेजेंट होते हैं, बैक्टीरिया में प्रेजेंट प्रेजेंट होते हैं, इंसेक्ट में प्रेजेंट होते हैं और फंगी में प्रेजेंट होते हैं। तो पहला हमने अंग को खत्म कर दिया है, कौन सा? सेल वाल को। अब दूसरा अंग हम लोग देखेंगे सेल मेम्ब्रेन, यानी कि कोशिका झिल्ली, यानी कि इसे हिंदी में प्लाज्मा झिल्ली भी कहते हैं। अब ये जो सेल मेम्ब्रेन है, जब साइंटिस्ट ने स्टडी किया सेल को, एक कोशिका को, प्लांट की कोशिका को भी उठाया और एनिमल की कोशिका को भी उठाया, तो उसने देखा कि इसके अंदर भी सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, कोशिका झिल्ली इसके अंदर भी प्रेजेंट है। मतलब कि ये प्लांट सेल में भी पाया गया और एनिमल सेल में भी पाया गया। तो found in both plant and animal, found in both plant and animal, ठीक है। यानी कि यहाँ स्ट्रक्चर देखिए, ये मैंने प्लांट की कोशिका का स्ट्रक्चर बनाया, यहाँ एनिमल की स्ट्रक्चर बनाया है। तो प्लांट में सबसे पहले आपको क्या पाया गया था? सेल वाल, लेकिन यहाँ पे सेल वाल नहीं पाया गया था, इसलिए यहाँ पे आपको सेल वाल नहीं देखने को मिल रहा। उसके बाद प्लांट में हमने जब और स्टडी किया माइक्रोस्कोपिक पे, तो देखने को मिला cell wall, sorry cell membrane भी है प्लांट की कोशिका में, और यहाँ पे देखा गया एनिमल में भी सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट है। तो अब मुझे एक बात बताइए कि अगर आपसे पूछा जाता है एनिमल का आउटर लेयर क्या होता है, सेल वाल होता है या फिर सेल मेम्ब्रेन होता है? तो हम हमें क्या पता है कि एनिमल में तो सेल वाल है ही नहीं, नहीं है, देख सकते हैं आप, लेकिन प्लांट में सेल वाल प्रेजेंट है। तो दोनों की आउटर लेयर यहाँ से पूछ लिया जाता है एग्जाम में, पूछे गए हैं अच्छे एग्जामिनेशन पीसीएस वगैरह एग्जाम में कि प्लांट की जो आउटर लेयर कौन सी होती है, तो सेल वाल होती है, लेकिन एनिमल की आउटर लेयर क्या है, सेल मेम्ब्रेन है, क्योंकि इसमें सेल वाल एब्सेंट है। तो वही मैंने यहाँ लिखा है, एनिमल की आउटर लेयर क्या होती है, सेल मेम्ब्रेन होती है। अब क्लियर हो गया होगा। तो ये जो होते हैं सेल मेम्ब्रेन दोनों में मिलते हैं, प्लांट में भी एनिमल में भी। इट इज़, ये किसके बने होते हैं, फॉस्फोलिपिड के बने होते हैं, फॉस्फोलिपिड के बने होते हैं। फॉस्फोलिपिड मतलब समझ रहे हैं, देखिए अगर इसको बाइफर्केट करने का कोशिश कीजिए, तोड़िए, फॉस फास्फोरस ग्रुप हो गया और लिपिड हो गया। लिपिड मतलब क्या हो गया, फैट। तो जो फैट है, कौन से फैट, फैट के साथ क्या प्रेजेंट होते हैं, फास्फोरस प्रेजेंट होते हैं। इसके जो सेल मेम्ब्रेन जो बने होते हैं कोशिका, फैट एंड फास्फोरस ग्रुप के ग्रुप से मिल करके बने होते हैं इनके सेल मेम्ब्रेन, ठीक है। तो it is made up of phospholipid, phospholipid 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 phospholipid. और ये जो होते हैं आपके प्लांट में भी प्रेजेंट होते हैं और एनिमल में भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब प्लाज्मा झिल्ली क्या होते हैं आपके, सेमी परमिएबल होते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपके सीडीएस में पूछा गया सवाल है। प्लाज्मा झिल्ली होता है आपके सेमी परमिएबल, यानी कि अर्ध पारा पारगम्य होता है। मतलब इसका मतलब ये है कि ये जो सेल मेम्ब्रेन है, ये सेमी परमिएबल है, मतलब कुछ ऐसी चीज़ अगर जो सेल के लिए लाभदायक है उसे ये सेल मेम्ब्रेन क्या करते हैं, आने देती है, लेकिन कुछ ऐसी बैक्टीरिया है या वायरस जो सेल के लिए लाभदायक नहीं, हानिकारक है, उसे एंट्री नहीं करने देती है, ठीक है। इसलिए सेमी परमिएबल है, मतलब कुछ चीज़ें तो अंदर आ सकती है लेकिन कुछ चीज़ें अंदर नहीं जा सकती है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, सेमी परमिएबल। तो पूछा जाएगा अर्ध पारगम्य होता है सेल वाल या सेल मेम्ब्रेन, या फिर सेल मेम्ब्रेन कैसा होता है, तो सेमी परमिएबल होता है, मतलब बाहर से सेल के अंदर मॉलिक्यूल को आने जाने से ये रोकता है जो सेल के लिए हानिकारक होता है, ठीक है, कोशिका प्रवेश से रोकता है वो। फॉस्फोलिपिड क्या हो गया, combination of protein and fat, ठीक है, प्रोटीन एंड फैट से यानी बना होता है, ठीक है। तो देखिए सॉरी मैंने वो फास्फोरस ग्रुप बोल दिया था, प्रोटीन एंड फैट से मिलकर के बना होता है ये फॉस्फो फॉस्फोलिपिड, ठीक है। और अगर इसके बात कर ले, ये जो स्ट्रक्चर इसकी जो बनी हुई है प्रोटीन एंड फैट, आप देख रहे हो तो इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में क्या आपको देखने को मिल रहा है प्रोटीन, और थोड़ा सा क्वांटिटी में आपको फैट देखने को मिल रहा है। तो यही लिखा हुआ है सेवेंटी परसेंट जो होते हैं प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं फॉस्फोलिपिड में, और thirty to twenty percent fats present होते हैं। ये जो स्ट्रक्चर के बारे एक सिद्धांत दिया गया था, ये स्ट्रक्चर को जो समझाया गया था, किन जो समझाया गया था इस संबंधित प्रतिपादन जो दिया गया था सिंगर एंड निकोलसन, एक साइंटिस्ट है, इनके द्वारा दिया गया था। और इस सिद्धांत को क्या कहा जाता है, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। ये पूछ लिया गया था रेलवे में ही क्वेश्चन, ठीक है। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल का सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, तो सिंगर एंड निकोलसन के द्वारा दिया गया था। और ये की ये सिद्धांत किससे संबंधित है, तो जो सेल मेम्ब्रेन जो बनी होती है किससे, फॉस्फोलिपिड, उसके स्ट्रक्चर के बारे में यहाँ पे बताया गया था, ठीक है। फॉस्फोलिपिड से बनी होती है। सेल वाल प्लांट की किससे बनी होती है, तो सेल्यूलोज से बनी होती है। बैक्टीरिया में अगर बात कर ले तो पेप्टिडोग्लाइकोन की बनी होती है। इंसेक्ट में बात करें तो काइटिन की बनी होती है। फंगी में बात कर ले तो चिटिन की बनी होती है। एनिमल में सेल वाल प्रेजेंट नहीं होता है। अगर यही बात कर ले सेल मेम्ब्रेन की, तो सेल मेम्ब्रेन जो बनी होती है फॉस्फोलिपिड से, फॉस्फोलिपिड से बनी होती है। और ये जो कॉम्बिनेशन किसकी किसकी है, प्रोटीन एंड फैट की होती है। सबसे ज़्यादा प्रोटीन प्रेजेंट होता है। और यही इसके जो स्ट्रक्चर का सिद्धांत जो दिया गया था दो साइंटिस्ट सिंग, सिंगर एंड निकोलसन के द्वारा दिया गया था। और इस सिद्धांत को क्या नाम दिया गया है, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के नाम सिद्धांत दिया गया, ठीक है। <clears throat> तो ये चीज़ मैंने बताया है। प्लांट का आउटर लेयर क्या हो जाएगा, सेल वाल हो जाएगा। एनिमल का आउटर लेयर क्या हो जाएगा, सेल मेम्ब्रेन हो जाएगा। क्लियर है। दो अंग हमने कंप्लीट किया सेल की कोशिकांग को हम देखा हमने, एक तो सेल वाल और सेल में। अब देखेंगे प्लास्टिड यानी कि लवक या वर्णक। सबसे पहले तो इसका पूछ लिया जाता है कि इनका खोज किसने किया था, बताऊंगा ये प्लास्टिड होता है क्या। डिस्कवर्ड किया गया था किसके द्वारा, हेक्केल के द्वारा। याद रखना, और साइंटिस्ट का नाम हेक्केल जो है इनके डिस्कवर खोज करता है। लेकिन याद रखना है जब सेल को ऊपर अध्ययन किया गया एनिमल सेल और प्लांट सेल में, तो केवल प्लांट सेल में आपको ये प्लास्टिड देखने को मिला, एनिमल सेल में प्लास्टिड आपको देखने को नहीं मिला। तो ये केवल और केवल किस में पाया जाता है आपको, केवल और केवल प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है, absent in animal cell, absent in animal cell. और क्या था आपका, सेल वाल भी जो है आपके एनिमल सेल में प्रेजेंट नहीं होता। लास्ट में मैं डिफरेंस भी कर दिया हूँ, उसके लिए परेशान नहीं होना। तो प्लास्टिड के खोज करता कौन है, तो हेकेल है। क्या प्लास्टिड एनिमल सेल में प्रेजेंट होता है, तो नहीं, केवल और केवल प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है।
प्लास्टिड का काम क्या है? प्लास्टिड का मेनली काम होता है ये कलर प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। जो भी प्लांट हैं, आप ये केवल प्लांट में ही प्रेजेंट है, तो प्लांट में बहुत सारे आपने रंग देखे होंगे, लाल कलर देखे होंगे, फ्रूट्स का कलर आपने येलो भी देखा होगा, ग्रीन भी देखा होगा, वाइट भी देखा होगा। तो ये जो कलर होते हैं जिसको हम बोलते हैं प्लास्टिड, और ये प्लास्टिड में भी कुछ पिगमेंट होते हैं, ठीक है। पिगमेंट के कारण ही इनका कलर आपको ऐसा दिखाई पड़ता है। अगर हम अगर बात कर लेते हैं अपने, चलिए ठीक है, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे कि एक ऐसा एनिमल है, ठीक है, एनिमल बोल सकते हो वो, ये आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट एक्सेप्शन है, युगलिना, ठीक है। युगलिना जो है आपके, या आप इसे बैक्टीरिया भी बोल सकते हो, जिसके अंदर क्या होता है आपके प्लास्टिड प्रेजेंट होते हैं। ये एकमात्र ऐसे बैक्टीरिया हैं, ठीक है, जिसके अंदर क्या होते हैं प्लास्टिड प्रेजेंट हो। मैंने कहा कि प्लास्टिड केवल और केवल केवल प्लांट सेल में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, लेकिन ये युगलिना के अंदर भी प्रेजेंट होते हैं। ये एक्सेप्शन है भाई, ये आपको याद करना होगा। युगलिना के अंदर प्लास्टिड प्रेजेंट होते हैं। प्लास्टिड प्रेजेंट है मतलब क्या करेंगे कि ये अपना खाना स्वयं बनाते हैं, ठीक है। लेकिन हम लोग क्या है, अपना खाना स्वयं नहीं बनाते हैं। प्लांट क्या करता है, फोटोसिंथेसिस के थ्रू खाना बना लेते हैं, क्योंकि अब जब फोटोसिंथेसिस में भी क्या करता है ये प्लास्टिड, एक प्लास्टिड है आपके क्लोरोप्लास्ट, ये क्लोरोप्लास्ट हेल्प करता है खाना बनाने में प्लांट को। तो उसी प्रकार ये प्लास्टिड युगलिना में भी प्रेजेंट है, यानी कि वो क्लोरोप्लास्ट इसमें भी प्रेजेंट होगा, तो जिसके द्वारा ये सनलाइट में ये अपना खाना खुद बना लेता है, ठीक है। लेकिन बहुत सारे लक्षण देखा गया है इस युगलिना में, जो एनिमल के जो लक्षण है, कैरेक्टर है, वो कैरेक्टर इसमें देखने को मिल गए। मतलब कि इसमें प्लांट के भी कुछ लक्षण देखने को मिले, एनिमल के भी लक्षण देखने को मिले। प्लांट के क्या लक्षण देखने को मिल गए कि ये अपना खाना स्वयं बनाते हैं, क्यों? क्योंकि इसमें प्लास्टिड प्रेजेंट है। प्लास्टिड मैं अभी आप बताऊंगा टाइप्स ऑफ प्लास्टिड। ये देखिए टाइप्स ऑफ प्लास्टिड, इसमें क्लोरोप्लास्ट होता है, ये क्लोरोप्लास्ट इसमें प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए ये अपने क्या करते हैं, खाना खुद बना लेते हैं। और बहुत सारे लक्षण एनिमल के भी इसमें दिखे, इसलिए इनको बोला जाता है, आपसे पूछा जाता है ये क्वेश्चन, आपके एक क्वेश्चन तो पूछा जाएगा कि, कि किसमें प्लास्टिड प्रेजेंट होते हैं, प्लांट सेल में, एनिमल सेल में, युगलिना में, या बोथ ए एंड सी। तो आपको ए एंड सी दोनों में टिक करना होगा। और पूछा जाएगा आपसे कि जो है प्लांट और एनिमल के बीच कनेक्टिंग लिंक कौन होता है, तो युगलिना होता है। क्यों? क्योंकि इसमें प्लांट के भी लक्षण देखने को मिलते हैं और एनिमल के भी लक्षण देखने को मिलते हैं। मतलब युगलिना को पौधे और जंतु के बीच के योजक कड़ी हम कहते हैं। क्लियर है? तो मेनली प्लास्टिड का काम क्या है, आपको कलर प्रोवाइड करना, और ये जो आपके प्लांट में हेल्प करते हैं खाना बनाने में भी, फोटोसिंथेसिस में भी प्लांट के, मैं अभी आपको बताऊंगा कैसे। प्लास्टिड प्रेजेंट होने के कारण युगलिना अपना खाना खुद बना लेती है और बाकी के लक्षण कैरेक्टर जो होते हैं एनिमल सेल की तरह है, इसलिए इसे युगलिना कनेक्टिंग लिंक ये बिटवीन प्लांट एंड एनिमल करती है। तो मैंने बता दिया प्लांट की तरह ये क्या करते हैं, खाना बना लेते हैं, और कुछ लक्षण आपको इसमें देखने को मिले किसके, एनिमल्स की तरह, एनिमल सेल की, ठीक है। अब जो प्लास्टिड होते हैं तीन टाइप के प्लास्टिड हैं। पहला जो है क्लोरोप्लास्ट, पर्णहरित। मेनली ये जो आपके पाए जाते हैं प्लांट में, मेनली तो प्लांट में ही होते हैं, ठीक है। और एक आपको यूग्लिना याद रखना है, प्लास्टिड प्रेजेंट होता है। तो मेनली जो क्लोरोप्लास्ट प्लांट में कहाँ होता है, तो आपके जो पत्ते जो होते हैं प्लांट के पत्ते और जो फल होते हैं वहाँ पे आपको सबसे अधिक देखने को मिलेगा ये क्लोरोप्लास्ट। और ये जो कौन सी कलर प्लांट को प्रोवाइड करती है, तो याद रखना है ग्रीन कलर। तो इसमें ग्रीन कलर, ग्रीन कलर की पिगमेंट पाई जाती है और ये पिगमेंट का नाम आपसे पूछा जाता है क्लोरोफिल पिगमेंट, ठीक है, क्लोरोफिल पिगमेंट। तो पूछा जाएगा ऐसे आपके कि प्लांट में जो भी आप हरे रंग देख रहे हो, ठीक है, या फिर कोई भी फल में की जो हरे कलर है आपको दिखाई पड़ रही है, कौन सी प्लास्टिड है, तो क्लोरोप्लास्ट। और कौन सी पिगमेंट, तो क्लोरोप्लास्ट में पिगमेंट प्रेजेंट होता है, क्लोरोफिल पिगमेंट प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब देखिए फोटोसिंथेसिस के थ्रू ही प्लांट क्या करते हैं, खाना बनाती है। तो क्या करता है प्लांट, वाटर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड। वाटर कैसे मिल जाता है, प्लांट की जो जड़ मिट्टी से लगी हुई होती है वहाँ से अब वो वाटर एब्जॉर्ब कर लेती है, सी ओ टू इन्वायरमेंट से इनको मिल जाती है। जब ये कंबाइन करती है सनलाइट के प्रेजेंट में, जब सूर्य मिल रहा होता है तो सूर्य के प्रेजेंट में ये क्लोरोफिल पिगमेंट जो होता है क्या होता है, एक्टिव होते हैं। और उसके बाद जो होते हैं यहाँ पे कॉम्बिनेशन होके C six H twelve O six glucose plus water plus oxygen का यहाँ पे निर्माण करती है ये प्लांट, ठीक है, अपने खाना। यही इनके अंदर जो रिएक्शन होता है फोटोसिंथेसिस जो रिएक्शन हम कहते हैं, यही रिएक्शन है। वाटर इन्होंने लिया जड़ों से, कार्बन डाइऑक्साइड वाटर इन्वायरमेंट से लिया, और क्लोरोफिल के प्रेजेंट में अगर ये क्लोरोफिल नहीं होता तो प्लांट अपनी खाना नहीं बना सकती। मतलब कि अगर सूर्य भी नहीं होता तो ये अपना खाना नहीं बना पाएगा प्लांट। और अगर प्लांट अगर अपना खाना नहीं बना पाएगी तो प्लांट जीवित नहीं होंगे। अगर प्लांट जीवित नहीं होंगे तो हम और आप जीवित नहीं होंगे। मतलब आप सोच सकते हैं कि we all are totally dependent on plant, ठीक है। तो ये तो फोटोसिंथेसिस का रिएक्शन मैंने आपको बता दिया, प्लास्टिड का कंसेप्ट मैंने समझा दिया। और एक चीज़ पूछा जाता है, जो क्लोरोप्लास्ट जो होते हैं, क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल पिगमेंट जो होते हैं उसके अंदर कौन सा मेटल प्रेजेंट होता है, तो मैग्नीशियम मेटल प्रेजेंट होता है क्लोरोफिल पिगमेंट के अंदर। क्लोरोप्लास्ट को क्या कहा जाता है, प्लांट ऑफ किचन भी कहा जाता है, क्योंकि जहाँ पे हम लोग खाना बनाते हैं उसे क्या कहते हैं, किचन कहते हैं। उसी प्रकार प्लांट भी अपना खाना बनाता है क्लोरोफिल के प्रेजेंट में, इसलिए क्लोरोफिल बोल सकते हो या फिर क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट को प्लांट ऑफ किचन कहते हैं, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट को क्या कहा जाता है, प्लांट ऑफ किचन, क्योंकि प्लांट का वो किचन है जहाँ पे वो खाना बनाते हैं। नेक्स्ट ल्यूकोप्लास्ट। एक चीज़ और बता दें कि हमारे बॉडी का जो कलर आप देखते होंगे, हमारे जो स्किन का कलर है वो उसमें भी एक पिगमेंट पाई जाती है। तो ये आपको ये पिगमेंट का नाम भी आपको याद रखना है, मेलानिन, ठीक है। मेलानिन पिगमेंट के कारण हमारा जो स्किन का कलर होता है वो हमारा कलर ऐसा दिखाई देता है। किसी किसी के अंदर आपको देखोगे बहुत ज़्यादा वो काला है, तो मेलानिन पिगमेंट उतना जितना ही कम होंगे उतना वैसा उसका स्किन का कलर होगा। बहुत ज़्यादा गोरा तो बहुत अधिक मात्रा में उनके मेलानिन पर बहुत धब्बे धब्बे से गोले गो जो गोरे गोरे होते हैं उनका देखिएगा चेहरे में, तो उनके अंदर क्या मेलानिन मेलानिन पिगमेंट जो होते हैं बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। तो ये सब एक्सेप्शन है, प्लांट के अंदर ही केवल प्लास्टिड प्रेजेंट होते हैं। एक्सेप्शन एक यूग्लिना में प्रेजेंट होता है, ये प्लास्टिड एनिमल सेल में प्रेजेंट नहीं होते हैं। लेकिन पूछ लिया जाएगा कि हमारे बॉडी में कौन सा पिगमेंट प्रेजेंट होता है जो हमारे स्किन को कलर प्रोवाइड करता है, तो वो मेलानिन पिगमेंट है, ठीक है, मेलानिन पिगमेंट।
क्लियर है। दूसरा जो प्लास्टिड के टाइप में है ये आपके ल्यूकोप्लास्ट है, यानी कि अवर्णी लवक है। ये कलरलेस होता है, ये कोई भी कलर प्रोवाइड नहीं करता है प्लांट को, या पौधों के उन भागों में पाया जाता है जहाँ सूर्य की प्रकाश नहीं पहुँच पाती। मतलब जो जो रूट है या फिर जो ऐसा कोई तना प्लांट का जो बिल्कुल ज़मीन के अंदर होते हैं तना, ठीक है, जैसे आलू वगैरह जो उगते हैं आप देखते हैं, तो वो पार्ट में क्या होता है आपके ल्यूकोप्लास्ट प्रेजेंट होते हैं। तो पूछ लिया जाएगा अच्छे डिटेल में, अगर पूछा पूछा जाएगा एग्जामिनेशन में, टफ करना होगा तो उस प्लास्टिड का नाम बताइए जो आ, मतलब कि जहाँ पर ऐसे पूछा जाएगा कि वो प्लास्टिक का नाम क्या है जहाँ पर प्लांट के सूर्य की प्लांट में सूर्य की रोशनी नहीं पहुँच पाती है, तो कौन सा वहाँ पर प्लास्टिड प्रेजेंट होता है, तो ल्यूकोप्लास्ट प्रेजेंट होता है। या पौधों के उन भागों में पाया जाता है जहाँ सूर्य की प्रकाश नहीं पहुँच पाती है, जड़ों में पाया जाता है ये, ठीक है। मेनली इसका काम क्या है, ये स्टोर फूड करता है। ये फूड को क्या करता है, जो खाना बनाती है प्लांट उसको वो स्टोर कर करके रखता है, स्टोर फूड या भोजन को संग्रह करने का काम करता है। क्योंकि किसी दिन अगर धूप नहीं उगती है तो प्लांट क्या कर पाएगी, खाना अपना नहीं बना पाएगी, तो वो फिर उस दिन जीवित रहने के लिए या फिर भोजन करने के लिए इसी से स्टोर फूड का ये इस्तेमाल करती है, ठीक है। जैसे कि हम लोग जब फास्टिंग करते हैं तो आप क्यों नहीं मरते हैं, क्योंकि आपके अंदर में भी, बॉडी के अंदर भी क्या होता है, आपके कार्बोहाइड्रेट जो होता है स्टोर फॉर्म में होते हैं आपके, ठीक है। फिर फर्दर वो कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज के फॉर्म में टूटता है जब आप फास्टिंग करते हैं, जिससे आपको एनर्जी मिलता है और आप जीवित रहते हैं, ठीक। तो उसी प्रकार प्लांट भी क्या करता है, फूड को स्टोर करता है। जिस दिन कभी धूप नहीं होगा, बारिश के दिनों में, बरसात के दिनों में ये लोग ये लोग क्या करते हैं, ये स्टोर फूड का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। प्लांट भोजन नहीं पाता, उपयोग करता है, ठीक है। ये बातें यहाँ पे मैंने लिख दिया। थर्ड जो प्लास्टिड है क्रोमोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट जिसको हिंदी में बोलते हैं वर्णी लवक। ये कौन सा रंग प्रोवाइड करता है प्लांट को? देखिए ग्रीन रंग को छोड़कर, ग्रीन रंग कौन प्रोवाइड कर रहा था? क्लोरोप्लास्ट। और इसमें क्लोरोफिल पिगमेंट थे, इसमें कौन से मेटल प्रेजेंट था? तो मैग्नीशियम। लेकिन ग्रीन रंग को छोड़ करके, चाहे वो आपका येलो कलर हो, रेड कलर हो, चुकंदर का जो कलर है, गाजर का जो लाल कलर है, वो जो भी प्रेजेंट होते हैं किसके कारण? क्रोमोप्लास्ट के कारण। तो यही बताया गया है ग्रीन रंग को छोड़कर बाकी सारा रंग क्रोमोप्लास्ट देता है, क्योंकि इसके पास सारे पिगमेंट होते हैं, इसके पास सारे पिगमेंट होते हैं, एक्सेप्ट एक्सेप्ट क्या होता है, ग्रीन कलर का जो पिगमेंट है क्रोमो क्लोरोफिल यानी कि क्लोरोप्लास्ट, ये पिगमेंट को छोड़कर बाकी सारे पिगमेंट इसमें प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि येलो कलर आप जो देख रहे होते हैं जेंथोफिल पिगमेंट के कारण, सनफ्लावर में जो येलो कलर होता है जेंथोफिल पिगमेंट के कारण, ये भी पूछा गया सवाल है। टोमेटो में जो रेड कलर है ल्यूकोपिन के कारण, ल्यूकोपिन पिगमेंट के कारण, कैरोट में जो रेड कलर देखते हैं कैरोटीन पिगमेंट के कारण, चुकंदर में जो कलर देख रहे हो वो बेटानिन पिगमेंट के कारण। तो ऐसे डायरेक्ट पूछा जाएगा कि जो येलो कलर है वो कौन से पिगमेंट, जेंथोफिल, रेड कलर जो टमाटो का ल्यूकोपिन, और जो कैरोट का जो रेड कलर है वो <clears throat> कैरोटीन के कारण, और चुकंदर का जो कलर है वो बेटानिन पिगमेंट के कारण, ठीक है। तो पौधों में पाए जाने वाला जो नीला, बैगनी या लाल, देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में, इसलिए मैंने एक जगह रख दिया है, आपके ग्रुप डी में पूछा गया था कि पौधों में पाया जाने वाला ग्रुप डी का साइंस पीसीएस से भी हार्ड होता है, याद रखिएगा, पता नहीं उनको साइंटिस्ट चाहिए होता है इसलिए। पौधों में पाए जाने वाला नीला रंग, देखिए पौधों में जो भी नीला रंग है, चाहे बैंगनी रंग है चाहे लाल, वो कौन से वर्णक है? फ्लेवोनाइड वर्णक। फ्लेवोनाइड वर्णक एंथोसाइनिन की उपस्थिति के कारण होता है, ठीक है। और एंथोसाइनिन जो है, एंथोसाइनिन जो है जामुन, प्याज, अनार, अंगूर, टमाटर, चोकोबेरी आदि में पाया जाता है। तो ये इसको आपको रट लेना है, ये वाला पॉइंट कि इस बार फिर से आपके रिपीट होंगे एग्जामिनेशन में ग्रुप डी में। तो लाल, बैंगनी, नीला कौन से वर्णक के कारण? फ्लेवोनाइड वर्णक, और इसमें क्या किसकी उपस्थिति होती है? तो एंथोसाइनिन की उपस्थिति होती है, ठीक है। या फिर ऐसे पूछ लेंगे जामुन में या फिर अनार में, अंगूर में क्या प्रेजेंट होता था? एंथोसाइनिन, और कौन से वर्णक अगर नाम पूछ लेगा तो फ्लेवोनाइड वर्णक, ठीक है। तो तीन हमने खत्म कर दिया, cell wall, cell wall, cell wall, cell membrane और प्लास्टिड। ये केवल प्लांट में प्रेजेंट होता है, ये भी केवल प्लांट प्लांट में प्रेजेंट होता है, एक्सेप्ट यूग्लिना। ये प्लांट में, बैक्टीरिया में प्रेजेंट होता है, इंसेक्ट के हो गया और एक फंगी में। ये एनिमल में एब्सेंट होता है, ये भी एनिमल में एब्सेंट होता है, लेकिन एक पिगमेंट होता है मेलानिन पिगमेंट, जिसका कलर स्किन को प्रोवाइड करता है। ये सेल मेम्ब्रेन सब में होता है, मेल प्लांट में भी और एनिमल में भी, ठीक है। सेल मेम्ब्रेन किसका बना होता है? तो फॉस्फोलिपिड। फॉस्फोलिपिड क्या है? प्रोटीन एंड फैट कॉम्बिनेशन, जिसके संरचना सिद्धांत को प्रोटीन सबसे ज़्यादा होता है, फैट कम होता है। ये सिद्धांत किसने दिया था? Nicolson and Nicoll Nicolson and Swan ने दिया था, ठीक है, ठीक है, सिंगर, सिंगर एंड निकोलसन ने दिया था। चौथा अंग हम लोग पढ़ेंगे क्रोमो सेंट्रोसोम के बारे, यानी कि तारक काय के बारे पढ़ेंगे। इसका जो डिस्कवर किया गया था, किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था? तो बोबरी ने, बॉब, बोबेरी साइंटिस्ट है, उसने क्या किया था? सेंट्रोसोम का डिस्कवर किया था, खोज किया था। और सेंट्रोसोम जो है आपके केवल और केवल एनिमल सेल में, जब साइंटिस्ट ने स्टडी किया एनिमल सेल और प्लांट सेल में, तो इसमें देखा कि सेंट्रोसोम नहीं पाया जाता प्लांट में, लेकिन एनिमल में देखा कि सेंट्रोसोम प्रेजेंट होते हैं। तो ये केवल आपसे पूछा जाता है, एक सवाल यही डायरेक्ट आपसे पूछा जाता है, सेंट्रोसोम एनिमल सेल में प्रेजेंट होता है या फिर प्लांट सेल में, या फिर पूछ लिया जाएगा इस प्रकार से कि कौन जो होते हैं प्लांट एनिमल सेल में प्रेजेंट होते हैं। सेल मेम्ब्रेन, तो सेल मेम्ब्रेन प्लांट में भी प्रेजेंट होते हैं और एनिमल में भी प्रेजेंट होते हैं, लेकिन सेंट्रोसोम जो तारक काय है ये केवल और केवल एनिमल सेल में प्रेजेंट होते हैं। और ये मेनली क्या चीज़ में सहायक होते हैं? जब सेल डिवीजन प्रोसेस में ये सहायक होते हैं, और ये बिल्कुल केंद्रक, ये जो न्यूक्लियस है इसके पास ही आपके पाए जाते हैं, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर के होते हैं, आप जैसे देख रहे हैं बिल्कुल न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के पास होते हैं। ये मैंने हैंड रिटन ये डायग्राम है, इसीलिए आपको उतना एग्जैक्ट नहीं, जब आप नेट में देखोगे बिल्कुल न्यूक्लियस के पास आपको दिखाई पड़ेगा ये सेंट्रोसोम, ठीक है। अगर इसका लोकेशन पूछ लिया जाएगा तो नियरेस्ट टू न्यूक्लियस है, ठीक है, न्यूक्लियस केंद्रक के पास ये पाया जाता है, ये केवल एनिमल सेल में पाया जाता है। और इसके डिस्कवर आपको याद रखना है, खोजकर्ता कौन थे? बोबेरी है, बोवेरी है, ठीक है, बोवेरी है। तो यहाँ से इतना कंप्लीट हो गया। अब हम बात करेंगे, आ, चार हमने अभी तक अंक कंप्लीट कर लिए, ठीक है, चार हमने अभी तक कंप्लीट कर लिए। अब हम लोग नेक्स्ट आगे कंप्लीट करेंगे।
माइटोकॉन्ड्रिया है, न्यूक्लियस है, बहुत सारे अभी है। तो अब हम लोग जो कंप्लीट करने वाले हैं, ये क्वेश्चन के माध्यम से भी आप देख सकते हैं, इसकी मैंने वीडियो भी बनाया था, किस कोशिका में मौजूद सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा। तो क्वेश्चन को हटाइए, हम लोग कोशिकांग को ही पूरा पढ़ लेंगे तो ये क्वेश्चन का कोई फिर वैल्यू ही नहीं रह जाता। न्यूक्लियस की अब हम लोग बात करने वाले हैं, यानी कि केंद्रक के बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। केंद्रक, केंद्रक को मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ फिगर में, यहाँ पे बीच में इस प्रकार से केंद्रक होता है। आपको मैं फिगर यहाँ पे भी प्लांट सेल में भी और एनिमल सेल में भी, और इसके अंदर भी बहुत कुछ होता है, उसके बारे अभी हम लोग अध्ययन करने वाले हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं न्यूक्लियस के बारे में। अब हम लोग देखिए, सबसे पहले ये जो न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है सेल, प्लांट सेल और एनिमल सेल दोनों में प्रेजेंट होता है। जब साइंटिस्ट ने अध्ययन किया तो ये प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है और एनिमल सेल में प्रेजेंट होता है। वही चीज़ लिखा हो, present in both plant and animal, ठीक है, present in both plant and animal. और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पॉइंट जो है, ये लार्जेस्ट पार्ट ऑफ सेल होता है, यानी कि सबसे बड़ा कोशिका का कोशिकांग होता है। अब हम ये अभी तक हमने जितने भी कोशिकांग पढ़े या फिर आगे जितने भी पढ़ेंगे, उन सब में सबसे बड़ा जो कोशिकांग है, यानी कोशिका का जो अंग होता है, ये न्यूक्लियस ही होता है। चाहे प्लांट में बात कर ले चाहे एनिमल में बात करें, सबसे बड़ा पार्ट तो पूछा जाएगा वह सेल का कौन सा पार्ट है, वह कोशिकांग कौन सा है जो सबसे बड़ी होती है, तो वो न्यूक्लियस होती है, यानी केंद्रक या फिर नाभिक होती है। इसके खोजकर्ता कौन है, तो रॉबर्ट ब्राउन है। इसके याद रखना, बहुत बार पूछा गया। इसे क्या कहते हैं, ब्रेन या फिर मैनेजर ऑफ सेल भी कहते हैं, यानी कोशिका का मस्तिष्क भी कहते हैं इसे। क्यों कहते हैं, क्योंकि ये पूरे जो कोशिका जो भी कार्य करती है उसको पूरा का पूरा कंट्रोल कौन करता है, न्यूक्लियस ही करती है। ये जो कोशिका है, ये कोशिका के अंदर जो न्यूक्लियस है, ये कोशिका जो भी फंक्शन कर रही होती है, इसको पूरा कंट्रोल कौन करता है, न्यूक्लियस करता है। इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, ब्रेन ऑफ सेल या फिर मैनेजर ऑफ सेल, यानी कोशिका का मस्तिष्क भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि सेल में होने वाली सभी क्रियाओं पर यह नियंत्रण रखता है। अब जो स्टडी करते हैं केंद्रक क्या, जो स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, उसे हमें क्या नाम देते हैं, कार्योलॉजी कहते हैं। स्टडी ऑफ न्यूक्लियस को क्या कहते हैं, कार्योलॉजी। पूछा गया सवाल ग्रुप डी में, बीपीएससी में। नेक्स्ट, आरबीसी में जो न्यूक्लियस होता है, देखिए आरबीसी रेड ब्लड सेल, ठीक है, जो ब्लड में आप जब पढ़ोगे तो ब्लड में एक सेल पढ़ा जाता है RBC, red blood cell, white blood cell. तो आरबीसी में जो होते हैं आपके न्यूक्लियस एब्सेंट होते हैं। तो पूछा गया सवाल है कि एनिमल में, ठीक है, एनिमल के सेल में कौन सा सेल है, एनिमल के सेल के कौन से सेल में न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, तो आरबीसी में एब्सेंट होता है। अगर प्लांट में पूछ लिया जाएगा किसके अंदर कौन से सेल है प्लांट में जिसके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, तो सीव सेल। जब आप बोटनी पढ़ोगे, पढ़ाऊंगा वहाँ पे आपको मैं बताऊंगा सीव सेल क्या होता है। ब्लड टॉपिक में हम लोग आरबीसी डिस्कशन करेंगे। तो ये आरबीसी बहुत very very important, very very important question है। न्यूक्लियस एब्सेंट होता है कहाँ, आरबीसी में, ये एनिमल में, और अगर प्लांट में पूछ लेगा तो सीव सेल के अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, ठीक है। तो ये दोनों जगह एब्सेंट होता है।
अब ये जो मैंने दिखाया, ये सेल का जो फिगर आप देख रहे होंगे यहाँ, ये आपका क्या है, न्यूक्लियस है। और न्यूक्लियस के चारों तरफ से न्यूक्लियस को कवर करके एक आप मेम्ब्रेन देख रहे हो, इसको हम क्या नाम देते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या फिर न्यूक्लियस मेम्ब्रेन या फिर केंद्रक झिल्ली भी बोलते हैं। देखिए हिंदी में मैंने लिखा है केंद्रक झिल्ली, इंग्लिश में इसे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी कहते हैं, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन भी कहते हैं। मतलब ये जो सेल है, सेल के अंदर जो कोशिका है, और इसको मैं एक कलर चेंज करके बना दूँ इस प्रकार से, जो न्यूक्लियस को कवर करके रखी हुई है, वो कवर करके जो रखी हुई है उसको हम क्या नाम देते हैं, सेल मेम्ब्रेन। और ये जो है सेल का क्या है, ये न्यूक्लियस है, ठीक है, ये सेल का क्या है, न्यूक्लियस है। तो यही फिगर में दिखाया गया। और न्यूक्लियस के अंदर आप देख रहे हैं डॉट डॉट, तो कुछ लिक्विड पार्ट है, इस लिक्विड को हम क्या नाम देते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। और थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर का आप इस प्रकार से बना हुआ देखते हैं, इसे हम क्या नाम देते हैं, क्रोमेटिन कहते हैं। और एक गोल आकार की संरचना है न्यूक्लियस के अंदर ही, न्यूक्लियोलस कहते हैं, जिसे हम हिंदी में कहते हैं केंद्रिका। तो ये सारा कुछ पढ़ना है अभी, और इसी में हम लोग डीएनए और आरएनए को भी कंप्लीट करेंगे। तो ये न्यूक्लियस के अंदर इतना कुछ है और इसको हमें पढ़ना है, यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे। तो अभी हमने क्या क्या पढ़ लिया, न्यूक्लियस के सबसे पहले ये प्लांट में भी प्रेजेंट होते हैं, एनिमल में भी प्रेजेंट होते हैं। सबसे बड़ा पार्ट कोशिका का कौन सा होता है, तो न्यूक्लियस होता है। इसके खोजकर्ता कौन है, रॉबर्ट ब्राउन है। इसको क्या कहते हैं, ब्रेन ऑफ सेल या फिर मैनेजर ऑफ सेल भी कहते हैं, कोशिका का मस्तिष्क भी कहते हैं, क्योंकि पूरे क्रिया के ऊपर नियंत्रण करता है ये सेल, जो भी क्रिया करता है। स्टडी ऑफ न्यूक्लियस को क्या कहते हैं, कार्योलॉजी कहते हैं। आरबीसी में एब्सेंट होता है एनिमल में, और प्लांट में बात करो तो सीव सेल में एब्सेंट होता है। अभी जो न्यूक्लियस थे, न्यूक्लियस के अंदर मैंने क्या बताया कि न्यूक्लिक एसिड पाए जाते हैं। देखिए ये जो न्यूक्लियस है यहाँ पे इसके अंदर क्या होता है, कुछ एसिड पाए जाते हैं। वो एसिड कौन से हैं, तो न्यूक्लियस के अंदर पाए जाते हैं, इसके लिए इसका नाम दे दिया न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। ये न्यूक्लिक एसिड पाए जाते हैं। ये न्यूक्लिक एसिड जो होते हैं दो फॉर्म में होते हैं। ये मेनली जो न्यूक्लिक एसिड होते हैं दो फॉर्म में, डीएनए फॉर्म में और आरएनए फॉर्म में। अभी हम लोग डीएनए और आरएनए देखेंगे। देखिए डीएनए और आरएनए की एंट्री हो गई, आप समझिएगा बात को। ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर कुछ लिक्विड पार्ट है, जिससे हम लिक्विड को हमने क्या नाम दिया है, न्यूक्लियोप्लाज्म, यानी कि केंद्रक द्रव। और इसके अंदर कुछ एसिड है, और ये एसिड न्यूक्लियस के अंदर, इसलिए हमने क्या नाम दे दिया, न्यूक्लिक एसिड। और न्यूक्लिक एसिड किस फॉर्म में है, तो डीएनए और आरएनए के फॉर्म में है, ठीक है, ये क्लियर है। तो न्यूक्लियस के अंदर जो लिक्विड द्रव होता है उसे क्या कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म, यानी कि केंद्रक द्रव। न्यूक्लियस के अंदर मैंने डॉट डॉट जो बनाई है द्रव है, इसमें कुछ द्रव होते हैं। और ये द्रव मेनली द्रव में क्या सबसे ज़्यादा होता है, तो वाटर सबसे ज़्यादा होता है, उसके बाद प्रोटीन होता है, उसके बाद मिनरल्स होते हैं। तो अगर आपसे पूछ भी लिया जाए कि सेल में कौन से अणु, कौन से मॉलिक्यूल की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, तो वाटर की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। ये पूछा गया सवाल भी है आपके रेलवे में। तो क्लियर है भाई, न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस को चारों तरफ से घेर के रखी हुई कौन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन भी कहते हैं। इसके अंदर लिक्विड पार्ट है उसको हम न्यूक्लियोप्लाज्म कहते हैं। और इसके अंदर एसिड है, ये एसिड न्यूक्लियस के अंदर, इसलिए हम इसे न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। ये कौन से फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, डीएनए और आरएनए के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। क्लियर है। और जो द्रव है उसको हम क्या नाम दिए हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म, यानी कि केंद्रक द्रव भी कहते हैं, ठीक।
इतना क्लियर है? तो क्रोमोजोम, क्रोमोजोम से पहले हम लोग कवर करेंगे किसको, डीएनए और आरएनए को कवर कर लेते हैं, ठीक है। चलिए देखिए डीएनए को अभी हम लोग कवर करने वाले हैं। डीएनए का फुल फॉर्म सबसे पहले आपको पूछ लिया जाएगा। अभी हम लोग वही कोशिकांग को कंप्लीट कर रहे हैं, न्यूक्लियस को ही कंप्लीट कर रहे हैं, क्रोमोसोम में अभी हम नहीं घुसे, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। न्यूक्लियस को कंप्लीट करके हमने अभी डीएनए में इन किया है, उसके बाद हम लोग आरएनए आरएनए में इन करेंगे, उसके बाद क्रोमोसोम में इन करेंगे, उसके बाद जीन, ये चारों लगातार साथ में हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो देखिए डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक अम्ल हिंदी में बस आप लिख लेंगे। तो डीएनए क्या हो गया आपका, deoxy ribose nucleic acid. DNA जो होते हैं इसमें दो हेलिक्स होते हैं, ठीक है, इस प्रकार के हेलिक्स होते हैं। डीएनए में जो होते हैं इस प्रकार के दो हेलिक्स होते हैं, ठीक, इसलिए इसे हम क्या नाम देते हैं, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर इसलिए कहते हैं। इसे हम क्या, इसलिए इसे क्या नाम देते हैं, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर भी नाम देते हैं डीएनए को। अब डीएनए जो होते हैं न्यूक्लियस के अलावा कहाँ कहाँ प्रेजेंट प्रेजेंट होता है। मैंने अभी तो आपको एक सेल बनाया था, सेल के अंदर एक न्यूक्लियस बनाया था और न्यूक्लियस को चारों तरफ से जो घेर कर रखी हुई एक मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन है, और इसके अंदर लिक्विड है और अंदर एसिड भी है, न्यूक्लिक एसिड, और जो डीएनए और आरएनए के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं। तो डीएनए कहाँ प्रेजेंट था, न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट था। लेकिन और लेकिन ये कोशिका के अंदर, न्यूक्लियस के अंदर तो डीएनए प्रेजेंट है ही, साथ के साथ कोशिका के अंदर एक माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है, यानी कि कोशिका के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, कोशिका का अंग है, इसके अंदर भी डीएनए प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो यही बताया गया है कि डीएनए न्यूक्लियस के अलावा कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होता है और क्लोरोप्लास्ट में भी प्रेजेंट होता है। क्लोरोप्लास्ट मैंने क्या बताया था अभी आपको, प्लास्टिड में अभी मैंने आपको पढ़ाया है। देखिए चलिए प्लास्टिड में देख लेते हैं, आपको क्लियर कट बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। यहाँ देखा है मैंने क्लोरोप्लास्ट, तो सेल के अंदर जो क्लोरोप्लास्ट था, जो प्लास्टिड है, क्लोरोप्लास्ट के अंदर भी डीएनए प्रेजेंट है, मतलब कि ये सेल है, ठीक है, सेल का अंग हो गया एक न्यूक्लियस, यहाँ पे एक माइटोकॉन्ड्रिया इसका एक अंग है, ये मान ले रहे हैं ये क्लोरोप्लास्ट है, यानी कि प्लास्टिड है, तो इसके अंदर भी डीएनए प्रेजेंट है, इसके अंदर भी डीएनए प्रेजेंट है और इसके अंदर भी डीएनए प्रेजेंट है। ये तो न्यूक्लियस था, तो न्यूक्लियस के अंदर तो डीएनए होता ही, ये हमें पता था। लेकिन एग्जाम में पूछा जाता है कि न्यूक्लियस के अलावा डीएनए और कहाँ प्रेजेंट होता है, तो प्लास्टिड में प्रेजेंट होता है और ये माइटोकॉन्ड्रिया में भी प्रेजेंट होता है। लेकिन और डिटेल में अगर ये पूछेगा कि डीएनए प्लांट सेल में कहाँ प्रेजेंट होता है, प्लांट सेल में कहाँ प्रेजेंट होता है, ठीक है, डीएनए न्यूक्लियस के अलावा प्लांट सेल में कहाँ प्रेजेंट होता है। देखिए न्यूक्लियस तो प्लांट में भी, सेल में भी होता है और एनिमल सेल में भी होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी प्लांट सेल और एनिमल सेल में भी होता है। लेकिन आपसे मैं पूछ रहा हूँ कि न्यूक्लियस सॉरी डीएनए जो होता है प्लांट सेल में कहाँ प्रेजेंट होता है, प्लांट के कौन से सेल में प्रेजेंट होता है। तो देखिए प्लांट के कौन से सेल में, तो माइटोकॉन्ड्रिया तो प्लांट में केवल होता ही है और एनिमल में भी, दोनों में होता है, ये भी प्लांट और एनिमल दोनों में होता है न्यूक्लियस। लेकिन ये प्लास्टिड जो होता है केवल और केवल प्लांट में प्रेजेंट होता है। तो ये बोलिएगा आप यहाँ पे प्लास्टिड, प्लास्टिड में भी कौन से प्लास्टिड, क्लोरोप्लास्ट के अंदर डीएनए प्रेजेंट होता है।
तो अभी मैं आपका पूरा डाउट क्लियर कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन आपसे इस तरह से आएगा एग्जाम में कि डीएनए जो प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस के अलावा कहाँ कहाँ, माइटोकॉन्ड्रिया में और क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होता है। प्लांट के क्लोरोप्लास्ट में, माइटोकॉन्ड्रिया तो प्लांट में भी होता है, एनिमल में भी होता है। तो प्लांट के कौन से सेल के कोशिकाएं में प्रेजेंट होता है, तो क्लोरोप्लास्ट में और माइटोकॉन्ड्रिया में भी, और न्यूक्लियस में तो होता ही है। डीएनए और आरएनए की खोज किसने की थी ये पूछा जाएगा आपसे, तो फ्रेडरिक मिशर आपको हो गया, फ्रेडरिक मिशर, आप प्रोनाउंसिएशन कुछ भी कर सकते हैं, देख लीजिएगा। तो अगर आपसे पूछ लेगा डीएनए का खोज किसने किया या फिर आरएनए का खोज किसने किया, तो फ्रेडरिक मिशर ने किया था। आरएनए के बारे में भी अभी हम लोग डिस्कशन करेंगे डीएनए के बाद। अब डीएनए मॉडल एक दिया गया था, डीएनए मॉडल जो दिया गया था क्या था वो मॉडल मैं अभी बताऊंगा। वो जो मॉडल दिया गया था उस साइंटिस्ट का नाम आपसे पूछा जाता है, वाटसन एंड क्रिक ने दिया था। डीएनए मॉडल किनके द्वारा दिया गया था, वाटसन एंड क्रिक के द्वारा दिया गया था। डीएनए एंड आरएनए, ठीक है, किससे बने होते हैं, तो न्यूक्लियोटाइड के बने होते हैं। डीएनए एंड आरएनए जो होते हैं वो किसके बने होते हैं, तो न्यूक्लियोटाइड के बने होते हैं। ये मॉडल जो है, मॉडल मैं अभी बताऊंगा, परेशान नहीं होगा। डीएनए मॉडल बस अभी याद रखिए किसने दिया था, वाटसन एंड क्रिक ने दिया था। डीएनए एंड आरएनए किसके बने होते हैं ये आपको मेन समझना है। तो किसके बने होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के बने होते हैं। और ये पूछा गया सवाल भी है, देखिए यहाँ पे आपको सवाल ही पूछा गया था कि डीएनए में क्या होता है, अमीनो एसिड, न्यूक्लियोटाइड, पेप्टाइड, यानी कि न्यूक्लियोटाइड होता है। तो क्योंकि डीएनए और आरएनए जो बने होते हैं मेनली न्यूक्लियोटाइड के बने होते हैं। अब ये न्यूक्लियोटाइड क्या होते हैं, ये कॉम्बिनेशन होते हैं तीन चीज़ के। एक तो हो गए आपके शुगर, एक हो गया आपका बेस और एक हो गया फॉस्फोरिक एसिड। तीन चीज़ हो गए हैं नाइट न्यूक्लियोटाइड में, एक क्या हो गया शुगर, एक हो गया बेस और एक हो गया फॉस्फोरिक एसिड। शुगर, बेस, और यहाँ पे पूछा जाता है कौन सा बेस, तो याद रखना नाइट्रोजीनियस बेस प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो डीएनए एंड आरएनए किसके बने होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के बने होते हैं। इस कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन किसके होते हैं, शुगर के, नाइट्रोजीनियस बेस के होते हैं, नाइट्रोजीनियस बेस होते हैं और फॉस्फोरिक एसिड होते हैं। तो अब आपसे पूछा जाएगा कौन कौन से शुगर प्रेजेंट होते हैं, कौन कौन से नाइट्रोजीनियस बेस पूछे आप प्रेजेंट होते हैं, ये पूछा जाएगा आपसे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं शुगर के बारे में, अभी केवल डीएनए के बारे में बता रहा हूँ, ठीक है। डीएनए एंड आरएनए दोनों बने होते हैं न्यूक्लियोटाइड के, और न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ बेस, कौन सा बेस, नाइट्रोजनियस बेस, शुगर और फॉस्फोरिक एसिड। तो अब डीएनए में कौन सा शुगर प्रेजेंट होता है ये आपसे पूछा जाता है। देखिए डीएनए का फुल फॉर्म मैंने क्या बनाया बताया, डीऑक्सी राइबोज, या फिर बहुत जगह आपको मिलेगा डाईऑक्सी। तो डाई मतलब क्या हो गया, दो, यानी कि इसमें दो शुगर प्रेजेंट होते हैं, और वो दो शुगर कौन सा है, दो राइबोज शुगर होते हैं। अगर राइबोज शुगर नहीं मिला तो ये राइबोज शुगर को ही क्या, राइबोज शुगर जो बना होता है पेंटोज शुगर, यानी कि पाँच कार्बन वाली चैन से बनी होती है, तो पेंटोज शुगर होता है। पेंटोज शुगर कितना होगा, डीएनए है यानी कि डाई, यानी कि दो पेंटोज शुगर होगा, या फिर ऑप्शन में दो राइबोज शुगर मिलेगा, याद रखिएगा। तो मतलब डीएनए में दो पेंटोज शुगर होते हैं, या फिर आपको दो राइबोज शुगर, ऑप्शन में जो मिले वो टिक करिएगा।
तो ये जो डीएनए बने होते हैं किससे, न्यूक्लियोटाइड के, और आरएनए किससे बने होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के। और न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, combination of sugar, nitrogenous base और फॉस्फोरिक एसिड। तो डीएनए का मैंने क्लियर कर दिया कौन सा शुगर होता है, तो राइबोस शुगर, कितने, दो राइबोस शुगर या फिर दो पेंटोज शुगर। तो शुगर क्लियर। अब हम बात करेंगे नाइट्रोजनियस बेस किसके लिए, डीएनए के लिए। अभी मैं आरएनए के लिए भी शुगर बताऊंगा, नाइट्रोजनियस बेस भी बताऊंगा, और फॉस्फोरिक एसिड तो सेम होते हैं दोनों में। और बाकी चीज़ भी मैं अभी बताऊंगा कि आरएनए और कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं न्यूक्लियस के अलावा। जैसे डीएनए प्रेजेंट होता है माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट में, ठीक है। डीएनए के जो स्ट्रक्चर होते हैं डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है, लेकिन आरएनए का अलग होता है, वो भी मैं बताऊंगा। उसके फुल फॉर्म भी मैं अभी अलग बताऊंगा, सेम एज इट इज़ जैसे डीएनए का बताया हूँ। लेकिन डीएनए आरएनए दोनों का खोज जो किए थे फ्रेडरिक एंड मिस्चर ने किए थे, इसलिए जो सेम पॉइंट है वहाँ पर मैंने मिस एक जगह कर दिया। अब जो है नाइट्रोजनियस बेस के बारे में पहले हम लोग जान लेते हैं। पहले नाइट्रोजनियस बेस के बारे में जान लेंगे, उसके बाद जान लेंगे कि नाइट्रोजनियस बेस डीएनए और आरएनए में कौन-कौन से प्रेजेंट है। तो दो तरह के नाइट्रोजनियस बेस होते हैं, प्यूरिन एंड पिरिमिडिन, ठीक है। अब प्यूरिन और पिरिमिडिन को हम लोग यहाँ पे देखते हैं। एक मिनट मेरे भाई, नोट्स ऊपर नीचे हो गए क्या, एक मिनट एक मिनट। चलिए, प्यूरिन एंड पिरिमिडिन। तो दो प्यूरिन जो आपको जो न्यूट्री नाइट्रोजनियस बेस होते हैं, इसमें दो नाइट्रोजनियस बेस होते हैं, आपको याद रखना है ऐसे ए जी, ठीक है। जो वाइफ होते हैं अपने पति को क्या बोलते हैं, ए जी। देखिएगा जो शादीशुदा है आप कभी ट्राई कीजिएगा, सुनने का कोशिश कीजिएगा, ए जी वो बोलेंगे। ए जी मतलब क्या हो गया, याद किया हूँ मैं इसलिए आपको भी याद करवा रहा हूँ, एडिनोसाइन और गुआनाइन, ठीक है, गुआनाइन, एडिनोसाइन, गुआनाइन। तो दो नाइट्रोजनियस बेस प्यूरिन में होते हैं और पिरिमिडिन में तीन होते हैं। कट करना, कट मतलब हो गया साइटोसिन, यूरासिल और थाइमिन। तो याद हो गया होगा आपको नाइट्रोजन बेस, पांच नाइट्रोजनियस बेस, पांच नाइट्रोजन बेस में तीन हो गया इधर और दो हो गया इधर। दो नाइट्रोजनस बेस होते हैं, एक प्यूरिन नाइट्रोजनस बेस हो गया, एक पिरिमिडिन हो गया। प्यूरिन में दो होते हैं, एडिनोसाइन, गुआनाइन, साइटोसिन, यूरासिल और थाइमिन। ये नाइट्रोजनस बेस जो होते हैं आपस में जुड़े होते हैं, जैसे ए जुड़े होंगे आपको, ठीक है, टी के साथ, तो वो कोई बॉन्ड से जुड़े होंगे। तो जैसे कि आप एक बनाते हैं ना इस प्रकार से, जैसे कि सी एच फोर आपने बनाया, ठीक है, तो ये सिंगल बॉन्ड से जुड़े हुए हैं। तो यही नाइट्रोजनियस बेस जो होते हैं, देखिए ये जो नाइट्रोजनियस बेस हैं, नाइट्रोजन बेस कौन कौन से, ए जी सी यू टी है ये, और ये इसको फर्दर मैंने डिवाइड किया था प्यूरिन एंड पिरिमिडिन में। तो ए और मान लेते हैं कि ए और यू अगर जुड़ा हुआ तो कौन से बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, तो जो भी वो बॉन्ड होता है उस बॉन्ड का क्या नाम होता है, हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन में रहेंगे single bond, double bond, covalent bond, van der Waals bond, कोई भी बॉन्ड नहीं, हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं। अब हम बात करेंगे सबसे पहले तो नाइट्रोजन बेस मैंने आपको समझा दिया क्या होता है, प्यूरिन एंड पिरिमिडिन होते हैं। प्यूरिन को भी दो भाग, प्यूरिन में भी दो नाइट्रोजन बेस हो गए, ए जी एडिनोसाइन गुआनाइन और इधर कट।
लेकिन डीएनए में इन पांचों में से कौन सा प्रेजेंट होता है नाइट्रोजनियस बेस और आरएनए में क्या होता है वो भी हम लोग देखेंगे। तो डीएनए में ये प्रेजेंट होता है, तो सबसे पहले ये चीज़ याद रखना है, ए यानी कि एडिनोसाइन, टी यानी कि थाइमिन, सी हो गया साइटोसिन, जी हो गया गुआनाइन। तो सी और जी यानी कि साइटोसिन और गुआनिन, ये जो नाइट्रोजनस बेस के बीच में कितने बॉन्ड होते हैं, तो याद रखना है तीन बॉन्ड होते हैं। और ये बॉन्ड कौन से हैं, तो हाइड्रोजन बॉन्ड है। और एडिनोसिन आपको सिंपल याद रखना है कौन से बॉन्ड से जुड़े हैं, तो हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं। तो देखिए ये कॉमन है, सी और जी है ना, ट्रिपल बॉन्ड से जो जुड़े हुए हैं हाइड्रोजन बॉन्ड से, ये आरएनए में भी होंगे, बस ये अलग होता है। एडिनोसिन और थाइमिन, यहाँ पे ए एडिनोसिन नाइट्रोजन नाइट्रोजनियस बेस है और टी नाइट्रोजनियस बेस है, यानी कि थाइमिन नाइट्रोजनियस बेस है। डीएनए में ये आपको याद रखना, ये नाइट्रोजनियस बेस है। एडिनोसिन और थाइमिन आपस में बंद जुड़े हुए हैं और साइटोसिन और गुआनिन आपस में जुड़े हुए हैं। किस कौन से बॉन्ड से, तो हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े हुए होते हैं, ठीक है, क्लियर। तो डीएनए अब अब यही, लेकिन आरएनए जब देखेंगे तो आरएनए में थोड़ा सा चेंज आपको मिलेगा, यहाँ पे ये चेंज हो जाएगा, बाकी ये सेम एज इट इज़ रहेगा, ठीक है। तो वो भी मैं बताऊंगा। तो ये क्लियर हो गया किससे बने होते हैं, ये भी आपको क्लियर हो गया, न्यूक्लियोटाइड के बने होते हैं। कौन सा शुगर, राइबोज या पेंटोज शुगर, नाइट्रोजनियस बेस मैंने बता दिया, प्यूरिन या पिरिमिडिन, इसमें ए जी इधर हो गया सी यू टी। और अगर हम बात कर लें कि डीएनए में कौन कौन सा आता था, ए और टी के बीच डबल बॉन्ड यानी कि हाइड्रोजन बॉन्ड, और सी और जी इसमें प्रेजेंट होते, ट्रिपल के साथ जुड़े होते हैं, यानी कौन से बॉन्ड होते हैं यहाँ पे, हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। तो डीएनए में कौन कौन से नाइट्रोजनियस प्रेजेंट होते हैं याद रखना, एडिनोसिन, थाइमिन, साइटोसिन और गुआनाइन। कौन से बॉन्ड से जुड़े होते हैं ये, तो हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं। <clears throat> अब डीएनए होता क्या है, डीएनए एक जेनेटिक मटेरियल होता है, मतलब क्या है, एक अनुवांशिक पदार्थ है। मतलब क्या, देखिए जब कोई बेबी जन्म होता है तो पेरेंट्स है ये, ठीक है, पेरेंट्स से ये एक छोटा सा बेबी जन्म हुआ था, पेरेंट से जो भी लक्षण जाता है इस बेबी के अंदर, तो ये जो जाता है तो ये डीएनए ही जाता है, यही यानी कि ये आपके ये माता पिता के लक्षण को लेकर के मतलब माता पिता के जो लक्षण जाता है किसके थ्रू, इस डीएनए के थ्रू ही जाता है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, अनुवांशिक पदार्थ या फिर जेनेटिक मटेरियल कहते हैं, ठीक है। तो ये जो पेरेंट्स हैं आपके, ठीक है, और ये जो आप है बच्चे, तो आपका जो पेरेंट्स का जो लक्षण आपके अंदर आया, मतलब आपके अंदर क्या आया, डीएनए आ गया, इनका जो डीएनए आ गया, इसलिए आप डीएनए टेस्ट भी करवाते हैं, होता है मतलब कोई भी जब क्राइम वगैरह होते हैं तो इससे मैच कर लिया जाता है कि वो बंदा वही है कि नहीं है, ठीक है। तो डीएनए क्या एक जेनेटिक मटेरियल है, ये हमारे लक्षण को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाने ले जाते हैं, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, अनुवांशिक पदार्थ कहते हैं। मतलब जो माता पिता या अंकल आंटी दादा दादी के जो लक्षण है वो एक बच्चे के अंदर आते हैं, वो कैसे आते हैं, तो डीएनए के अंदर ही आते हैं, डीएनए के साथ, डीएनए के साथ ही आते हैं। लेकिन ये जो माता पिता के जो लक्षण थे, ये बेबी के अंदर जो आया है, ये डीएनए को लाता कौन है, तो जीन लेकर के आता है आपको, ठीक है, ये जीन लेकर के आता है, अभी हम लोग पढ़ेंगे। और जो पेरेंट्स है, और जो पेरेंट्स मतलब कि जो बच, सॉरी सॉरी जो बच्चा है, ठीक है, जो बच्चे का जन्म हुआ है, अब ये बच्चा मेल है या फिर फीमेल है, कैसे डिसाइड होता है, ये डिसाइड करता है क्रोमोसोम, गुणसूत्र। तो अभी हम लोग गुणसूत्र को भी पढ़ेंगे, ठीक है। इतना भी क्लियर हो गया। मैंने डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश की डीएनए के बीच में, जीन के बीच में, क्रोमोसोम के बीच में, ठीक है। डीएनए क्या होता है, यही डीएनए ट्रांसफ़र होता है माता से, माता पिता बाप दादा जो भी बोल लीजिए, बच्चे में ट्रांसफ़र होता है। इसको ट्रांसफ़र कौन करता है, तो जीन करता है। बच्चा लड़का होगा या लड़की होगा, ये क्रोमोसोम डिसाइड करता है, ठीक है। अब डीएनए में एक प्रोटीन प्रेजेंट होता है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया था यहाँ फिगर में ही, फिगर अगर आप थोड़ा सा देखने की कष्ट करेंगे, है ना, क्या करेंगे, कष्ट करेंगे, तो कष्ट करेंगे तो आपको देखने को क्या मैंने बताया था कि इसके अंदर क्या होते हैं, लिक्विड प्रेजेंट होते हैं, जिसको हम लोग न्यूक्लियर प्लाज्मा, इसमें क्या बहुत सारे प्रेजेंट होते हैं, प्रोटीन और वाटर और प्रोटीन, सबसे अधिक वाटर प्रेजेंट होते हैं, प्रोटीन मिनरल्स प्रेजेंट होते हैं। तो और यहीं पे क्या होता है, एक एसिड भी प्रेजेंट होता है, न्यूक्लिक एसिड, और ये किसमें होता है, डीएनए और आरएनए फॉर्म में, और यहाँ अंदर में क्या है, वाटर प्रोटीन। तो डीएनए जो होते हैं, जो प्रोटीन डीएनए के साथ कौन सा प्रोटीन प्रेजेंट होता है ये आपसे पूछा जाएगा, तो प्रोटीन का आपको नाम याद रखना है, हिस्टोन प्रोटीन, ठीक है। डीएनए में कौन सा प्रोटीन प्रेजेंट होता है, तो हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट होता है। और अभी मैंने आपको बताया था मॉडल के बारे में, वाटसन एंड क्रिक ने जो मॉडल दिया था डीएनए मॉडल के बारे में, वाटसन एंड क्रिक, ये जो डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर के बारे में जो मैंने बताया था, ये जो मॉडल को दिया था, अब इस मॉडल को समझ लीजिए। देखिए इस प्रकार का आपको स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है ना, डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर है, और इसके अंदर ही जो है जो है शुगर, दो शुगर है, यानी कि राइबो शुगर है या फिर पेंटो शुगर, दो प्रेजेंट है, साथ के साथ नाइट्रोजीनियस बेस भी प्रेजेंट है। तो आप देखिए नाइट्रोजीनियस बेस कौन कौन से होंगे डीएनए में, ए टी और सी जी, कौन से बॉन्ड होंगे ये, तो हाइड्रोजन बॉन्ड होंगे। तो ये इस प्रकार से ये हो गया स्ट्रक्चर। और यही मॉडल को जो बताया था, किसने बताया था, तो Watson and Crick. DNA is, अच्छा यहाँ लिखा हुआ DNA is more stable than RNA, ठीक है। तो ये अभी मैं आपको बताऊंगा कैसे डीएनए ज़्यादा स्टेबल होता है आरएनए से। अब ये जो दो हेलिक्स के बीच का जो डायमीटर, ये आपसे पूछ लिया गया था एग्जाम में, तो ट्वेंटी एंगस्ट्रम होते हैं इनके बीच के डायमीटर को, ठीक है, ये भी याद रखना। नेक्स्ट, डीएनए फिंगरप्रिंट की खोज किसने की थी, तो डॉक्टर एल के जेफरेज द्वारा की गई थी। और डीएनए फिंगरप्रिंट भारत में लाने लाने जो लाने का श्रेय किनको दिया जाता है, डॉक्टर लालजीत सिंह को दिया जाता है। क्लियर है भाई भाई। अब हम बात करेंगे आरएनए के बारे में। तो आरएनए का सबसे पहले फुल फॉर्म याद करिए, राइबोज न्यूक्लिक एसिड होते हैं। इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, सिंगल, देखिए इस प्रकार से सिंगल स्ट्रक्चर है, इस प्रकार से सिंगल स्ट्रक्चर है। अब ये देखिए आरएनए है और ये आपका क्या है, डीएनए है। अब मुझे बताइए कौन ज़्यादा स्ट्रक्चर, अगर हवा चलता तो सबसे पहले ये गिर जाएगा क्योंकि इसको सपोर्ट नहीं मिल रहा है इस प्रकार से। लेकिन डीएनए को आप देखोगे तो इस प्रकार से उसको सपोर्ट मिला है और ये आरएनए है, तो इसलिए ये जो होता है लेस स्टेबल होता है कंपेयर टू डीएनए। तो वही चीज़ यहाँ मैंने लिखा था, <clears throat> DNA is more stable than RNA, ठीक है, due to double helix structure. अब इसमें जो आरएनए में जो नाइट, अब ये भी आरएनए किससे बना हुआ, न्यूक्लियोटाइड का बना होता है, बेस शुगर और फॉस्फोरिक एसिड। तो इसमें पहले शुगर देख लेते हैं। आरएनए में एक राइबोज शुगर होगा, ठीक है, क्योंकि आर राइबोज न्यूक्लिक उसमें दो राइबोज शुगर था, या फिर आप बोलोगे एक पेंटोज शुगर है। तो राइबोज शुगर एक होगा और पेंटोज शुगर एक होगा इसमें आरएनए में। लेकिन इसमें जो नाइट्रोजनियस बेस होगा ये चेंज हो जाता है। यहाँ देखिए सी और जी मैंने तो बोला था सेम होगा, लेकिन यहाँ पे जो एडिनोसिन जो होता है ये यूरासिल के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़ा हुआ होता है। तो ए डबल बॉन्ड यू होगा और सी ट्रिपल बॉन्ड जी होगा ये आरएनए में। तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि आरएनए में कौन सा नाइट्रोजनियस बेस प्रेजेंट होता है, तो ए एडिनोसिन यूरासिल से जुड़ा हुआ होता है, सी जी तो ये कॉमन है दोनों में डीएनए। यही देखिए मैंने यहाँ पे जो इसका स्ट्रक्चर है यहाँ पे ये इस प्रकार से नाइट्रोजनियस बेस जुड़ा हुआ है, ए हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ, यू के साथ, यूरासिल के साथ, सी हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ, गुआनिन के साथ जुड़ा हुआ है, ये देखिए इस प्रकार से, ठीक है। आरएनए में कौन सा शुगर, राइबो शुगर और पेंटोज शुगर। आरएनए अब कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस में तो अभी मैंने आपको बताया ही प्रेजेंट होता है, साथ के साथ साइटोप्लाज्म में भी प्रेजेंट होता है। साइटोप्लाज्म क्या हो गया, देखिए ये तो आपका सेल और ये था न्यूक्लियस, ठीक है। और यहाँ सेल वाल जो है आपका, सेल वाल और ये न्यूक्लियस के बीच में जो कुछ लिक्विड पार्ट प्रेजेंट होता है, ये लिक्विड में क्या होगा, वाटर और मिनरल या फिर प्रोटीन होंगे, सबसे ज़्यादा वाटर ही प्रेजेंट होता है। तो इसी लिक्विड को साइटोप्लाज्म कहते हैं और न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट था इसलिए इसको हमने क्या नाम दिया, न्यूक्लियोप्लाज्म। फिगर में मैं दिखा दूँ आपको मेरे भाई और क्लियर हो जाएंगे आपको। देखिए कहाँ गया भाई फिगर, फिगर नीचे होगा, हम्म चलिए कहाँ गया भाई, कोई नहीं कोई नहीं। हाँ तो आरएनए का अभी आपको इतना तो समझ में आ ही गया होगा ना मेरे भाई कि क्या है, ये सेल था, ये आपका न्यूक्लियस था, यहाँ पे जो लिक्विड प्रेजेंट है इसको हमने क्या नाम दिया, साइटोप्लाज्म, और इसके अंदर जो प्रेजेंट था न्यूक्लियो, न्यूक्लियोप्लाज्म। तो यही बोल, यहाँ पे आपका आरएनए पाया जाता है, ठीक है, साइटोप्लाज्म में भी। तो आरएनए जो है आपका न्यूक्लियस के अलावा कहाँ पाया जाता है, साइटोप्लाज्म में। तो साइटोप्लाज्म क्या है, कोशिका द्रव्य है, न्यूक्लियस एंड सेल मेम्ब्रेन के बीच लिक्विड है, ठीक है। भाई मैं दिखा ही दूँ आपको, आ जाओ। ये देखिए पहला फिगर ही हम लोग देखेंगे तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। देखिए ये आपका क्या है, सेल वाल हो गया, ये सेल मेम्ब्रेन हो गया, ठीक है। और ये क्या हो गया आपका, ये देखिए न्यूक्लियस है ब्लू कलर का, मैं कलर चेंज कर दूं, और ये क्या हो गया आपका रेड कलर, ठीक है, ठीक है। ये क्या हो गया, सेल मेम्ब्रेन हो गया। और अब मैं एक और कलर ले लूँ ग्रीन, और यहाँ से मैं आपको डॉट डॉट इस प्रकार से बना दिया हूँ, ठीक है। तो ये जो डॉट डॉट जो दिख रहा है ये हो गया साइटोप्लाज्म, ये एक लिक्विड पार्ट होता है जो किसके किसके बीच में, रेड कलर यानी कि सेल मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच में प्रेजेंट है। और एक और लिक्विड प्रेजेंट आप देखने को मिल रहे होंगे, मैं पिंक से बना दूं, इसके अंदर है, ठीक है। तो ये न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोप्लाज्म यानी कि केंद्रक द्रव। और ये जो हो गया साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव्य, ठीक है।
तो यहाँ पे आपको क्या समझ में आ रहा है, क्या समझ में आ रहा है? अभी मैंने आपको क्या बताया था कि आरएनए जो है न्यूक्लियस में तो प्रेजेंट होता है, साथ के साथ आपके साइटोप्लाज्म में भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। यहाँ पर भी आपके प्रेजेंट होता है आरएनए। साइटोप्लाज्म क्या समझ में आ गया? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियस के बीच में लिक्विड पार्ट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म। अब इससे ज़्यादा नहीं समझा पाएंगे भाई। आगे, हाँ, अब आरएनए के भी कुछ टाइप, मेनली आरएनए का काम क्या होता है, तो याद रखिएगा आरएनए का काम क्या है, प्रोटीन का, प्रोटीन को बनाना, ठीक है। अगर बॉडी में आरएनए एब्सेंट है तो आपके बॉडी में प्रोटीन नहीं बनेगा, मतलब राइबोसोम भी बनाती है, आगे देखेंगे। मतलब आरएनए का काम क्या होगा, प्रोटीन का संश्लेषण करना, प्रोटीन का सिंथेसिस करना, ठीक है। नेक्स्ट, आरएनए तीन टाइप के होते हैं। अब आरएनए का मेनली काम क्या है, प्रोटीन को बनाना। तो इनके जितने भी टाइप होंगे, चाहे एमआरएनए, आरआरएनए या टीआरएनए, ये तीनों क्या करेंगे, प्रोटीन से रिलेटेड ही कुछ काम करेंगे, ठीक है। एमआरएनए यानी कि मैसेंजर आरएनए, आरआरएनए यानी कि राइबोसोम आरएनए, टीआरएनए यानी कि ट्रांसफर आरएनए। अब कोई भी कोशिका को कितने अमाउंट में प्रोटीन चाहिए होती है वो एमआरएनए बताती है, और कितना अमाउंट में ये एमआरएनए बता दिया आरआरएनए को, ये आरआरएनए क्या करेगा, उतना अमाउंट ऑफ प्रोटीन बना देगा आपके बॉडी में, सॉरी सेल में। और टीआरएनए क्या करेगा, इस आर प्रोटीन को लेकर के उस सेल को वहाँ पे जा कर के प्रोवाइड कर देगा। बस यही होता है rRNA. mRNA, mRNA cell के किस पार्ट में कितनी प्रोटीन की आवश्यकता है ये एमआरएनए बताता है, मैसेंजर काम करता है, मैसेंजर आरएनए को देता है। ये आरआरएनए क्या करता है, उतना प्रोटीन बनाता है। टीआरएनए क्या करता है, उसको लेकर के चला जाता है। लेकिन इसके बीच की एक और कड़ी है, जो आरआरएनए जो प्रोटीन को बनाया है, ये प्रोटीन को फिर क्या होता है ना, एक गोल्जी बॉडी सेल का ही एक अंग है, ठीक है, अभी हम लोग पढ़ेंगे। ये प्रोटीन को क्या करते हैं, एक बंडल के फॉर्म में पैकेज कर देता है। जैसे घर में खाना बनता है तो आपकी मम्मी दो रोटी जो खाता है उसको एक पैक करके टिफिन में दे देती है, किन्हीं को तीन, किन्हीं को आधा, किन्हीं को एक, किन्हीं को दस। इसी प्रकार गोल्जी बॉडी ये प्रोटीन को पैक कर देते हैं। और टीआरएनए फिर क्या करता है, वो पैकेज बंडल के फॉर्म में जो प्रोटीन होती है उसको वो जिस भी सेल को नीड होती है वहाँ पर जाकर के ये ट्रांसफ़र कर देती है टीआरएनए। बस यही काम है। कुछ फैक्ट, पेनिसिलिन की खोज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, मिटोसिस डिवीजन, जब सेल डिवीजन पढ़ेंगे इसके बाद उसमें बात करेंगे, वॉल्टन फ्लेमिंग ने की थी। जेनेटिक कोड की खोज, खोज किसने, हरगोविंद खुराना ने उन्नीस सौ अड़सठ में, और जिसके लिए नोबेल पुरस्कार मिला। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ से सवाल पूछे जाते हैं आपके। अब हम बात करेंगे इसके बाद आपके क्रोमोसोम के बारे में। डीएनए कंप्लीट कर हैं, अब हम कंप्लीट करेंगे क्रोमोसोम को। देखिए क्रोमोसोम मेनली जो होते हैं हमेशा ही पेयर में प्रेजेंट होते हैं, मतलब जोड़े में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, पेयर में प्रेजेंट होंगे, पेयर में जोड़े में प्रेजेंट होते हैं। हमारे जो सेल होते हैं, सेल के अंदर जो भी ये प्रेजेंट होगा क्रोमोसोम हमेशा ही पेयर में प्रेजेंट होते हैं। इसके जो खोजकर्ता कौन है, वाल्डियर है। तो आपसे पूछा जाएगा इसके डिस्कवर किसने किया था, तो वाल्डियर ने इसका डिस्कवर किया था। और ये जो क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम जो होते हैं इसको हम लोग समझते हैं। देखिए जो केंद्रक द्रव है, जो न्यूक्लियोप्लाज्म है, जो मैंने न्यूक्लियस के अंदर लिक्विड बनाया था, ठीक है, थ्रेड लाइक एक स्ट्रक्चर होती है। अगर आप यहाँ पे देखिए, इस फिगर को देखिए, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर, ये क्या आपका न्यूक्लियस है, इसको कवर करके कौन रखा है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, और अंदर क्या है, लिक्विड है, न्यूक्लियोप्लाज्म, और ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर इस प्रकार से बनी होती है, इसको हम क्या कहते हैं, क्रोमेटिन कहते हैं, ठीक है। ये देखिए फिगर में यहाँ लिखा मैंने क्रोमेटिन, और यही क्रोमेटिन क्या होता है, आपके क्रोमोसोम का निर्माण करती है। तो यही चीज़ मैंने यहाँ लिखा है। केंद्रक के द्रव केंद्रक द्रव न्यूक्लियोप्लाज्म में थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जाल जैसी संरचना होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, क्रोमेटिन कहते हैं। यही जो होती है क्रोमोसोम का निर्माण करती है, ठीक है। क्रोमोसोम जो होता है मेनली आपके डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन के बने होते हैं। ये जो क्रोमोसोम का निर्माण किसने किया, क्रोमेटिन ने किया। देखिए ये क्रोमेटिन ने क्रोमोसोम का निर्माण किया, और ये क्रोमोसोम यानी कि गुणसूत्र किससे बने होते हैं, डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन के बने होते हैं। डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन क्या होते हैं मैंने आपको बता दिया। डीएनए न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लिक एसिड प्रेजेंट होते हैं। न्यूक्लिक एसिड दो फॉर्म में होते हैं, डीएनए और आरएनए, और डीएनए जो प्रेजेंट होते हैं हिस्टोन प्रोटीन के साथ, और यही डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन से आपके क्रोमोसोम बनते हैं, और ये क्रोमोसोम को बनाता कौन है, क्रोमेटिन बनाता है। क्लियर। अब बात करेंगे क्रोमोसोम हमेशा कैसे होते हैं, तो पेयर फॉर्म में होते हैं, ऑलवेज फाउंड इन पेयर, ठीक है। अब ये क्रोमोसोम गुणसूत्र आपको कब दिखाई पड़ेगा, जब भी सेल डिवीजन होती है, ठीक है। Chromosome visible, chromosome visible during cell division, जब भी सेल डिवीजन की जब प्रोसेस होती है, कोशिका विभाजन के समय आपको गुणसूत्र क्या होता है, दिखाई देता है, याद रखना है। और क्रोमोसोम के ऊपर ही क्या होता है, आपके जीन लगे होते हैं। जीन मैंने बताया था जो आपको क्या, आपके क्या करते हैं, डीएनए जो आपके जेनेटिक मटेरियल को क्या करता है, लेकर के जाता है पेरेंट से न्यू बेबी में, ठीक है। तो अभी जीन को भी हम लोग देखेंगे, पहले क्रोमोसोम को और अच्छे से देखेंगे। अभी क्रोमोसोम के ऊपर क्या होता है, जीन लगे होते हैं, और जीन की खोज किसने की तो याद रखना जॉनसन ने किया था। और स्टडी ऑफ जीन को क्या कहते हैं, जेनेटिक यानी कि अनुवांशिक कहते हैं। और फादर ऑफ जेनेटिक किसे कहते हैं, तो ग्रेगर मेंडल को भी कहते हैं, जो मटर के ऊपर इन्होंने खोज की थी। तो father of genetics Gregor Mendel, study of gene genetic, gene की खोज जॉनसन। क्रोमोसोम के ऊपर क्या होता है, जीन लगे होते हैं। क्रोमोसोम कब दिखाई देता है, गुणसूत्र, तो सेल डिवीजन के समय। जीन जो होता है जेनेटिक कैरेक्टर को क्या करता है, ट्रांसफर करता है न्यू बेबी में। जेनेटिक कैरेक्टर यानी कि डीएनए को क्या करता है, ये जीन ट्रांसफर करता है न्यू बेबी में। केंद्रक द्रव में जो गोल आकार की एक रचना होती है, देखिए केंद्रक द्रव में एक गोल आकार की रचना आपको दिखना पड़ रहा, दिखाई पड़ रहा होगा। न्यूक्लियस के अंदर क्या है, लिक्विड न्यूक्लियोप्लाज्म जिसको बोलते हैं केंद्रक द्रव, और ये गोल आकार की रचना है जिसको हम क्या बोलते हैं, न्यूक्लियोलस यानी कि केंद्रिका, ठीक है, केंद्रिका। तो वही चीज़ यहाँ लिखा हुआ है कि केंद्रक द्रव में गोल आकार की रचना होती है जिसे हम क्या कहते हैं, न्यूक्लियोलस यानी कि केंद्रिका कहते हैं। न्यूक्लियोलस आरएनए प्लस प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक होता है। तो पूछा जाएगा न्यूक्लियस का काम क्या क्या है, तो आरएनए प्लस प्रोटीन का संश्लेषण करता है, यानी कि आरएनए को प्रोटीन में संश्लेष सिंथेसाइज करता है, प्रोटीन को बनाने में काम मदद करता है। ये कौन, ये न्यूक्लियोलस। तो आरएनए प्लस प्रोटीन के संश्लेषण में सहायक होता है। और सबसे पहले जब भी सेल डिवीज़न होता है, मतलब एक सेल है, इसका जब डिवीज़न होगा तो दो सेल बनेगा, फिर फर्दर इस सेल का डिवीज़न होगा तो दो सेल बनेगा, इसका डिवीज़न होगा तो दो सेल बनेगा, फिर इसका भी जब होगा तो दो सेल बनेगा, डिवीज़न होने का ये भी दो सेल। तो यही चीज़ यहाँ लिखा गया है कि सेल डिवीज़न जब होता है तो सबसे पहले सेल का कौन सा पार्ट में डिवीज़न होगा, तो न्यूक्लियोलस सबसे पहले डिवाइड करता है, ठीक है। तो सबसे पहले न्यूक्लियस डिवाइड करता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके पीसीएस रेंज का, ये सारे क्वेश्चन है, ठीक है।
और जीन को क्या कहा जाता है, व्हीकल ऑफ हेरिडिटी, यानी अनुवांशिकता का वाहक कहते हैं, क्योंकि ये जो है अनुवांशिक पदार्थ डीएनए को लेकर के जाता है, इसलिए इसको बोल दिया जाता है अनुवांशिकता का वाहक या फिर व्हीकल ऑफ हेरिडिटी। अब मटर में कितने गुणसूत्र होते हैं, तो छः गुणसूत्र होते हैं, डायरेक्ट याद रखना, छः गुणसूत्र पेयर में इसको करेंगे तो तीन पेयर। और ग्रेगर और मेंडल जिनको फादर ऑफ जेनेटिक कहा जाता है, तो क्योंकि इसने बहुत कम गुणसूत्र होते हैं इसलिए इनके ऊपर ही इन्होंने स्टडी किया था। डॉग में अठहत्तर गुणसूत्र होते हैं, कैट में अड़तीस गुणसूत्र होते हैं, फ्रॉग में छब्बीस होते हैं, चिंपैंजी में अड़तालीस होता है, हाथी में छप्पन होता है, मानुष में मानव में छियालीस गुणसूत्र होते हैं, यानी कि ट्वेंटी थ्री पेयर्स होते हैं, ठीक है, ट्वेंटी थ्री पेयर्स होते हैं। अभी 23 यानी कि 46 क्रोमोसोम हो गए, ठीक है। इस 46 क्रोमोसोम से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए दो तरह के क्रोमोसोम होते हैं, एक होते हैं ऑटोसोम्स और एक हो गया आपके एलोसोम्स, ये छूट गया, एलोसोम्स लिख लेंगे, ठीक है, एलोसोम। ऑटोसोम्स यानी कि फोर्टी, अब देखिए 46 को अगर डिवाइड करेंगे तो कैसे लिख सकते हैं, 44 प्लस टू यानी कि 46, ठीक है। तो ये 44 को हम क्या बोलते हैं, ऑटोसोम क्रोमोसोम, और ये दो जो क्रोमोसोम है इसको हम क्या नाम देते हैं, एलोसोम क्रोमोसोम। मेनली ये 44 क्रोमोसोम जो होता है ये क्या करता है, आपके शरीर के निर्माण में सहायक होता है, जो आपका शरीर का जो निर्माण होता है उसमें सहायक होता है। लेकिन ये जो दो क्रोमोसोम है जिसको हमने नाम दिया है एलोसोम, ये आपके सेक्स, सेक्स डिटरमाइनिंग क्रोमोसोम होते हैं, यानी कि लिंग निर्धारण, आपका जो आपका लिंग को निर्धारण करता है कि आप जो है मेल है या फिर फीमेल है, ठीक है। तो पूछ लिया जाता है कि कौन सा क्रोमोसोम सेक्स डिटरमाइनिंग क्रोमोसोम होता है, तो एलोसोम यानी कि लिंग निर्धारण में सहायक होता है कौन सा क्रोमोसोम, तो एलोसोम। दो क्रोमोसोम होते हैं केवल, मतलब 46 में दो क्रोमोसोम जिसको हम क्या कहते हैं एलोसोम, जो सेक्स डिटरमाइनिंग क्रोमोसोम होते हैं। अब देखिए जो ये दो सेक्स क्रोमोसोम जो डिटरमाइन, देखिए ये 44 क्रोमोसोम जो होते हैं ये मेल में भी होंगे और फीमेल में भी होंगे, लेकिन ये जो दो क्रोमोसोम होंगे मेल में अलग होंगे और फीमेल में अलग होंगे, ये दो क्रोमोसोम। तो इसी दो क्रोमोसोम को पहले जान लीजिए ये कौन कौन से होते हैं। अगर मेल में आप जाओगे तो मेल में अगर आप जाते हैं तो आपको वो जो दिखाई पड़ेंगे ये जो एलोसोम है, यानी ये दो क्रोमोसोम एक्स वाई मिलेंगे, और ये 44 तो आपको दिखाई मिलेंगे। देखिए 44 ये हो गया, ये 45 हो गया, ये 46, टोटल 46 क्रोमोसोम हो गए। और अगर फीमेल में अगर आप बात करेंगे तो वो होंगे आपको एक्स एक्स, यानी कि ये जो दो क्रोमोसोम है आपको एक्स एक्स 44 ये तो आपके होंगे ही, ये 44, ये 45, 46 ये होंगे। अब ये क्रोमोसोम में अगर डिसऑर्डर हो जाते हैं न्यू बेबी में अगर, तो यही आपके बहुत सारे आपको रोग, मतलब कि जेनेटिक रोग, जो जेनेटिक डिजीज़ बोलते हैं, जैसे कि नाइट ब्लाइंडनेस वगैरह जो होते हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी फिर आपके फैमिली में वो चलती ही मिल जाएगी अगर ये क्रोमोसोम का अगर पेयर अच्छे से अगर नहीं हो पाता है तो, ठीक है। तो जब आप डिजीज़ पढ़ेंगे, मैं मतलब पढ़ाऊँगा, वीडियो डालूँगा तो मैं बताऊँगा वो जेनेटिक डिजीज़ के बारे में। अब देखिए कैसे फॉर्मेशन होता है लड़का लड़की का। देखिए यहाँ मदर फादर है, यानी कि ये मदर का क्रोमोसोम हो गया 46, देखिए 44 तो मैंने कहा था ऑटोसोम, ये हो गया एलोसोम, ये ऑटोसोम, ये एलोसोम। 44 तो एज इट इज़ होगा मदर में भी फादर में भी। और इसका जो सेक्स डिटरमाइनिंग क्रोमोसोम जिसे एक्स वाई कहते हैं फादर मेल में, और एक्स एक्स हो गया फीमेल में। अब इसका जब डिवीज़न किए तो मैंने बाईस एक्स लिखा और बाईस वाई लिखा, ठीक है, बाईस ये एक्स ले लिया और बाईस और ये वाई ले लिया, इसी प्रकार बाईस एक्स और बाईस एक्स, ठीक है, लिया। तो जब इस, जब इधर फादर से ट्वेंटी टू एक्स आया, ठीक है, और इधर मदर से ट्वेंटी टू एक्स आया, तो मिल करके बाईस और ये बाईस क्या हो गया चौवालीस, और ये एक्स और ये एक्स आया, तो बाईस एक्स एक्स, एक्स एक्स क्या होता है, देखिए एक्स एक्स क्या है, मेल, सॉरी एक्स एक्स क्या है, फीमेल का क्रोमोसोम, यानी कि जो बच्चा होगा वो कैसा बच्चा होगा, फीमेल होगा, ठीक है, यानी लड़की होगी। उसी प्रकार इधर फादर से आया आपका, एक मिनट, फादर से आपका ए आया बाईस प्लस एक्स, ठीक है, और मदर से आपका आया बाईस प्लस ये वाला एक्स, ठीक है, मदर से भी आया आपका बाईस प्लस एक्स, तो बाईस और ये बाईस क्या हो गया चौवालीस, और ये एक्स और ये एक्स, यानी कि एक्स और एक्स, यानी कि forty four, forty five, forty six। तो यहाँ पे आप देखिए एक्स एक्स कौन सा क्रोमोसोम, ये भी मेल में है, तो भी जो लड़की बच्चा होगा वो क्या होगा आपका फीमेल होगा, ठीक है। लेकिन अगर पिता से अगर बाईस प्लस वाई आता है और फीमेल से क्या आपका आ रहा है बाईस प्लस एक्स आ रहा है, ठीक है, देखिए ध्यान से देखिएगा, ये आपका ये आया और ये आया, ठीक है, पिता का बाईस प्लस वाई आया, बाईस प्लस बाईस और बाईस क्या हो गया चौवालीस, और इधर से वाई आ गया और इधर से क्या आ गया एक्स आ गया, यानी कि जो बच्चा अब होगा वो क्या होगा फीमेल नहीं होगा, ये क्या होगा मेल होगा, ठीक है। तो चौवालीस प्लस वाई एक्स हो गया। उसी प्रकार फादर से बाईस प्लस वाई आया और मदर से बाईस प्लस एक्स आया, तो बाईस और ये बाईस क्या हो गया चौवालीस, और ये वाई और ये एक्स, तो एक्स और वाई क्या हो गया ये भी मेल हो गया, तो बच्चा जो होगा वो मेल होगा। मतलब आपको इससे समझ में आ रहा है कि टोटली डिपेंड कर रहा है कि फादर की तरफ से कौन सा क्रोमोसोम आ रहा है, एक्स आ रहा है या फिर वाई आ रहा है, डिपेंड कर रहा है बच्चा तब वो मेल होगा या फीमेल होगा। मतलब टोटली डिपेंड करता है मेल के ऊपर कि बच्चा मेल होगा या फीमेल होगा। तो कोई भी लड़की की गलती नहीं होती है, लड़की जब पैदा होती है तो इसलिए ऐसा नहीं बोला जाता है कि नहीं बोलना चाहिए कि लड़की पैदा होने के कारण लड़का को लड़का को ही दोष देना चाहिए, ठीक है। हालांकि दोष देने की कोई बात नहीं, मतलब कि जो एक ट्रेंड पहले चलती है, पर इस पर हमें नहीं आना है बात। इधर हो गया हमारा पूरा कंप्लीट। अब एक चीज़ और याद रखना है, जो मेल का स्पर्म होता है, जो शुक्राणु होता है, उसमें कितने क्रोमोसोम होते हैं तेईस, और फीमेल के ओवम जो होते हैं अंडाणु में तेईस क्रोमोसोम होते हैं। यही दोनों तेईस प्लस तेईस क्रोमोसोम मिलेगा तो एक बेबी का निर्माण होगा, ठीक है। यहाँ मैंने बताया कि एक पेरेंट सेल है, यानी कि जिस सेल का डिवीजन होता है उसको हम पेरेंट सेल कहते हैं, यानी मदर फादर हो गया, इसका डिवीजन हो गया, दो बेबी जन्म हो गया, इस प्रकार से समझिए। तो ये इसको हम क्या नाम देंगे, डाउटर सेल। डिवीजन के बाद जो न्यू सेल बनता है उसको हम डाउटर, फिर फर्दर ये डिवाइड करेगा दो सेल में, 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 फिर फर्दर ये दो, इस प्रकार से सेल डिवाइड करते चलता। <coughs> सेल डिवीजन हम लोग पढ़ेंगे। आगे डीएनए ख़त्म, पूरा हमने न्यूक्लियस ख़त्म कर दिया, पांच अंग हमने ख़त्म कर दिया। अगर आपने <clears throat> डीएनए के साथ हमने क्रोमोसोम ख़त्म किया है, जीन ख़त्म किया है, और अभी हमने क्या ख़त्म किया, आपके न्यूक्लियस को ख़त्म कर दिया। अब हम लोग बात करेंगे कि इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। नेक्स्ट अंग जो है कोशिका की माइटोकॉन्ड्रिया। <clears throat> तो माइटोकॉन्ड्रिया से सबसे जो इंपॉर्टेंट सवाल पूछा जाता है, ये जो माइटोकॉन्ड्रिया जो होते हैं दो आवरण से घिरा हुआ एक संरचना है, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होती है इसके अंदर, ठीक है। डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर आप फिगर देख रहे होंगे, एक तो ब्लैक कलर से आपको दिख रहा होगा पहला मेम्ब्रेन और दूसरा मेम्ब्रेन आपको रेड कलर से दिख रहा होगा। तो इसलिए बाहर वाला जो ब्लैक है उसको हमने नाम दिया आउटर मेम्ब्रेन और रेड वाला को क्या नाम दिया, इनर मेम्ब्रेन। और इसी इनर मेम्ब्रेन से आप एक फिंगर लाइक, इस तरह से फिंगर लाइक स्ट्रक्चर देख रहे होंगे जिसको क्या नाम दिया गया, क्रिस्टी नाम दिया गया, ठीक है। ये फिंगर लाइक स्ट्रक्चर क्या करता है, ये थोड़ा सा एरिया को इंक्रीज कर देता है एब्जॉर्प्शन के लिए। तो आपसे पूछा जाएगा कि क्रिस्टी क्या होता है, क्रिस्टी का शेप कैसा होता है, तो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर की तरह होता है। क्रिस्टी कहाँ प्रेजेंट होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया में प्रेजेंट होता है। माइटोकॉन्ड्रिया का जो आवरण होता है कैसा होता है, सिंगल होता है या डबल। तो आपको देख रहे होंगे कि डबल मेम्ब्रेन से घिरी हुई है माइटोकॉन्ड्रिया आपको। ये आप ये जो शेप आप देख रहे हो ना, ये शेप कहाँ आपको देखने को मिलेगा, सेल के अंदर। देखिए दिखाता हूँ, ये देखिए यहाँ जो मैंने पहला फिगर आपको जो दिखाया था, ये देखिए माइटोकॉन्ड्रिया, इसका एक पार्ट मैं अभी पढ़ रहा हूँ हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया को पूरा सेल को जानने के लिए एक एक पार्ट को पढ़ रहा हूँ। जैसे कि अभी हमने पूरा इसको पढ़ लिया, न्यूक्लियस को पढ़ा, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमेटिन होता है, न्यूक्लियोप्लाज्म होता है, उसके डीएनए और आरएनए को पढ़ा, उसके बाद हमने क्रोमोसोम को पढ़ा, जीन को पढ़ा, उसके बाद हमने क्या पढ़ा, साइटोप्लाज्म में भी आपका आरएनए प्रेजेंट होता है, ये चीज़ें पूरा पढ़ लिया है। अब हम लोग माइटोकॉन्ड्रिया को पढ़ेंगे। फिर क्लोरोप्लास्ट एक होता है उसको हमने पढ़ा है, सेल वाल को, सेल वाल ये पढ़ा हमने, ये सेल मेम्ब्रेन होता है इसको हमने पढ़ लिया है, ठीक है। अब हम लोग जो पढ़ रहे हैं ये माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में पढ़ रहे हैं। उसके बाद फिर हम लोग ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़ेंगे, उसके बाद हम लोग न्यूक्लियोलस पढ़ेंगे, उसके बाद सॉरी न्यूक्लियोलस दो ही हम लोग पढ़ लिए हैं, उसके बाद वैक्यूल्स पढ़ेंगे, ठीक है। और भी चीज़ें गोल्जी बॉडी उसको भी पढ़ेंगे। तो यही चीज़ है, आपको समझ में आ गया होगा क्या हम लोग कैसे पढ़ रहे हैं, ये चीज़ भी समझना ज़रूरी होता है। <clears throat> नेक्स्ट अब हम लोग पढ़ेंगे माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में। ये दो आवरण से घिरा एक संरचना है, डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर होती है ये। और डबल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर मैंने बता दिया, इसके अंदर फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिसको हम क्या नाम देते हैं, क्रिस्टी। और इसके अंदर जो लिक्विड प्रेजेंट होता है उसको हम लोग क्या नाम देते हैं, मैट्रिक्स। तो पूछा जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो लिक्विड प्रेजेंट होता है उसे क्या कहते हैं, मैट्रिक्स कहते हैं। क्योंकि मैंने अभी बहुत कुछ चीज़ बताया, एक तो सेल था, न्यूक्लियस के अंदर जो लिक्विड प्रेजेंट थी उसके हमने क्या नाम दिया, न्यूक्लियोप्लाज्म, केंद्रक द्रव। ये आपका सेल वाल और न्यूक्लियस के बीच में जो लिक्विड प्रेजेंट था इसको हमने साइटोप्लाज्म कहा, कोशिका द्रव। लेकिन यहाँ पे जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसके अंदर जो लिक्विड प्रेजेंट है इसको हमने क्या नाम दिया, मैट्रिक्स, ठीक है, मैट्रिक्स नाम दिया। देखिए डॉट डॉट जो बना हुआ यही मैट्रिक्स है, ये लिक्विड पार्ट है, ठीक है, क्लीन क्लियर। अब ये जो होता है आपके प्लांट में भी प्रेजेंट होता है और एनिमल के सेल में भी प्रेजेंट होता है। जब साइंटिस्ट ने एक प्लांट सेल को उठाया और एनिमल सेल को दिखाया तो उठाया तो इसको दिखाई पड़ा यहाँ भी माइटोकॉन्ड्रिया है, यहाँ भी माइटोकॉन्ड्रिया, मतलब ये प्लांट में भी प्रेजेंट होता है और एनिमल में भी प्रेजेंट होता है, दोनों सेल में प्रेजेंट होता है।
माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है एक प्रकार, एक माइटोकॉन्ड्रिया में जो एक प्रकार का द्रव पाया जाता है उसे क्या कहते हैं, मैट्रिक्स कहते हैं, बता दिया मैंने। इनर मेम्ब्रेन से ही फिंगर लाइक स्ट्रक्चर अंगुली जैसी संरचना निकली होती है जिसको क्या कहते हैं, क्रिस्टी कहते हैं, ठीक है। यही मैंने कहा कि यही देखिए इनर मेम्ब्रेन से टच होकर के एक फिंगर लाइक स्ट्रक्चर इस प्रकार से बनी हुई दिख रही है आपको, उसको क्या मैंने नाम दिया, क्रिस्टी कहते हैं। और इसी क्रिस्टी के ऊपर आप देख रहे होंगे डॉट डॉट करके इस तरह से कटी हुई आपको स्ट्रक्चर कुछ दिख रही है, इसको हम क्या नाम देते हैं, ऑक्सीजोम। तो पूछा जाता है ऑक्सीजोम प्रेजेंट होता है कहाँ, माइटोकॉन्ड्रिया में। अगर ऑप्शन में मिलेगा माइटोकॉन्ड्रिया नहीं मिल करके मैट्रिक्स, तो मैट्रिक्स टिक करोगे, मैट्रिक्स नहीं मिलेगा तो कहाँ, तो क्रिस्टी आपको ऑप्शन मिलेगा तो क्रिस्टी टिक करोगे, तो बेस्ट ऑप्शन क्रिस्टी होगा, ठीक है। तो ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है क्या है आपसे पूछा जा रहा है। तो क्रिस्टी के ऊपर क्या होता है, छोटे छोटे कण होते हैं जिसे क्या कहते हैं, ऑक्सीजोम। मैंने अभी दिखा दिया जो ऑक्सीजोम इस प्रकार से कटे कटे के निकले हुए हैं। अब इसी मैट्रिक्स के अंदर जो होते हैं एक प्रोसेस होता है, एक साइकिल होता है जिसे नाम का देते हैं क्रेब साइकिल। और इसी के अंदर जो होते हैं थर्टी एटीपी एनर्जी का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। एटीपी के फॉर्म में देखिए हम लोग जो भी एनर्जी हम लोग इस्तेमाल करते हैं या हमारे बॉडी में जो एनर्जी बनता है वो एटीपी के फॉर्म में बनता है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। आगे हम लोग बताएंगे क्या होता है। तो हम लोग एनर्जी किस फॉर्म में इस्तेमाल करते हैं, तो एटीपी के फॉर्म में, ये भी पूछा गया सवाल है। तो देखिए इसी के अंदर जो एक साइकिल प्रोसेस हुआ जिसको नाम देते हैं क्रेब साइकिल। अब क्रेब साइकिल हमें नहीं पढ़ना, हम लोग के एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट। तो इसमें टोटल कितने अमाउंट, सॉरी कितने एटीपी एनर्जी का निर्माण होता है, तो ये आपसे पूछा जाता है। थर्टी एटीपी का निर्माण होता है ऊर्जा का, जिसको हम लोग क्या करते हैं, यूज़ करते हैं अपने दिनचर्या में। या फिर आप पूछा जाएगा कि क्रेब साइकिल कहाँ होता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स के अंदर होता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहा जाता है, पावर हाउस ऑफ सेल कहता है, ठीक है, पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं, ठीक। क्यों पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में क्या होता है, रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है, कोशिकीय श्वसन, सेल्यूलर रेस्पिरेशन। सेल्यूलर रेस्पिरेशन क्यों, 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 क्योंकि सेल के अंदर क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया, और उसके अंदर क्या हो रहा है, श्वसन हो रहा है, रेस्पिरेशन हो रहा है, इसलिए इसका नाम दे दिया है सेल्यूलर रेस्पिरेशन, इसलिए इसे पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। <clears throat> सेल के अंदर श्वसन होती है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, पावर हाउस ऑफ सेल भी कहते हैं। ये कैसे, देखिए रेस्पिरेशन का, श्वसन का मतलब क्या होता है, जो आपने खाना खाया है, अब आपने कुछ भी खाना खाया होगा, चाहे आपने कार्बोहाइड्रेट खाया होता खाया हो, चाहे प्रोटीन खाया हो, चाहे फैट खाया हो, तो उस जब आपके बॉडी में वो जाते हैं तो आपके बॉडी में बहुत सारे एंजाइम प्रेजेंट होता है। वो एंजाइम क्या करते हैं, आपके कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट को क्या करते हैं, छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं, और फाइनली वो जो कन्वर्ट होता है आपके ग्लूकोज के फॉर्म में। आपके जब सेल में, एक छोटा सा सेल जो हम लोग पढ़ रहे हैं, वहाँ पे जब वो जाता है वो ग्लूकोज के फॉर्म में जाएगा, ठीक है। तो आपने देखा कि ग्लूकोज आपको, आपके सेल को क्या हुआ, ग्लूकोज मिला, कैसे, आपने जो खाना खाया वो क्या हुआ, उसका ब्रेकडाउन हुआ, किसने तोड़ा, एंजाइम ने तोड़ा, और वो आपके सेल के अंदर गया किसके फॉर्म में, ग्लूकोज के फॉर्म में। और जब आपको सेल को ऑक्सीजन भी मिल जाता है, अभी ऑक्सीजन कैसे मिलेगा, सर्कुलेटरी सिस्टम हम लोग पढ़ेंगे ब्लड जिसमें, तो ब्लड आपने क्या किया, ऑक्सीजन इनहेल किया, मतलब बाहर से इन्वायरमेंट से लिया, आपके नाक के थ्रू फूड नलिका से होते हुए आपके ब्लड में ये क्या होते हैं आके, ये ऑक्सीजन हवा जो एयर आए थे O2 और CO2 दोनों मिल जाते हैं, लेकिन ब्लड जो O2 ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होते हैं वो क्या होते हैं, सेल को प्रोवाइड करता है। तो ग्लूकोज के साथ जैसे ही ऑक्सीजन मिलता है तो इसका क्या होता है, ऑक्सीडे-, ऑक्सीडेशन होता है, ठीक है। ऑक्सीडेशन होने के बाद आपके सेल के अंदर CO2, H2O और 8 ATP एनर्जी का निर्माण होता है। यही एनर्जी हम लोग टोटल अगर हम लोग बात करें तो कितना एनर्जी हो गया, 38 ATP, 30 यहाँ से आया क्रेब्स साइकिल से और 8 8 ATP यहाँ पे आपके सेलुलर रेस्पिरेशन के थ्रू। तो यही एनर्जी माइटोकॉन्ड्रिया में स्टोर होती है जो हमारे बॉडी में एनर्जी एटीपी के फॉर्म में खर्च करते हैं। हम लोग जो एनर्जी खर्च करते हैं इसी एटीपी के फॉर्म में, ठीक है। <coughs> तो समझ में आया क्यों इसे पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं, क्योंकि हमारे सेल को ये क्या कहते हैं, एक तरह से बोल सकते हैं पावर देते हैं या फिर हाउस है। जब भी आपको ज़रूरत होती है एनर्जी को तो ये कहाँ से आप एनर्जी लेते हो, तो माइटोकॉन्ड्रिया से, इसलिए इसे पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। श्वसन का मतलब समझ गए क्या होना, ऑक्सीडेशन होना, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होना या ऑक्सीडेशन होना ग्लूकोज का। ग्लूकोज कैसे आया आपके बॉडी में, आपने जो खाना खाया कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, उसका क्या होता है, ब्रेकडाउन होता है किसमें, ग्लूकोज में ही, और उसको फिर जब ऑक्सीजन से कंबाइन करता है तो आपके सी ओ टू, एच टू और eight amount of A T P मिलते हैं, ठीक है। एटीपी का फुल फॉर्म पूछा जाता है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट होता है और इसे एनर्जी करेंसी भी कहते हैं, ठीक है। एनर्जी करेंसी हो गया, जैसे आपके पैसा रुपया आप बोलते हैं वो आ, क्या हुआ, वो करेंसी है, तो उसी प्रकार एनर्जी का करेंसी क्या हो गया, ये एनर्जी का करेंसी एटीपी हो गया। और एडिनोसिन डाइफॉस्फेट क्या हो गया आपका, एडीपी का फुल फॉर्म। एटीपी से जब देखिए एक फॉस्फेट को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, हटा देते हैं, तो एडीपी का फॉर्मेशन होता है, और एडीपी में जब एक फॉस्फेट ऐड कर देते हैं तो आपका एटीपी का फॉर्मेशन होता है। क्लियर। <clears throat> सेल के अंदर सबसे पहले किस कोशिकांग का विकास होता है, आपसे पूछा जाएगा कि सेल के अंदर, अभी हम लोग जो सेल पढ़ रहे हैं, सेल के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियस था, इधर गोल्जी बॉडी है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, माइटोकॉन्ड्रिया, तो सबसे पहले किस अंग का निर्माण होता है, विकास होता है, तो याद रखना माइटोकॉन्ड्रिया का, क्योंकि इससे ही हमें तो एनर्जी मिलती है, इसलिए सबसे पहले इसका ही निर्माण होता है। दूसरा, गुणसूत्र कब दिखाई देता है, जब सेल का डिवीजन होता है, और जब सेल का डिवीजन होता है तो सबसे पहले कौन डिवाइड करता है, तो न्यूक्लियोलस करता है, केंद्रिका करता है। मैंने आपको बता दिया पहले ये सारा कुछ। माइटोकॉन्ड्रिया को सेल विथ इन सेल भी कहा जाता है। देखिए माइटो, देखिए पहली बात तो ये कि देखिए सेल के अंदर क्या है, यहाँ न्यूक्लियस था, यहाँ पे डीएनए प्रेजेंट होता है, साथ के साथ यहाँ माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है, ठीक है। <clears throat> मैंने क्या बताया था, डीएनए आपका माइटोकॉन्ड्रिया में भी प्रेजेंट होता है न्यूक्लियस के अलावा, और क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होता है। इसलिए क्या होता है कि जो सेल काम करता है, ये आपका जो सेल काम कर रहा होता है एज इट इज़ उसका 80% काम आपका mitochondria same as it is काम कर देता है। इसलिए कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका के अंदर कोशिका। इस कोशिका के अंदर एक कोशिका और है जिस वो कौन है, माइटोकॉन्ड्रिया, क्योंकि इसके अंदर अपना डीएनए खुद का प्रेजेंट होता है। जो डीएनए काम, जो सेल जिस प्रकार से जो काम करती है उसका 80% काम माइटोकॉन्ड्रिया खुद कर देती है, इसलिए माइटोकॉन्ड्रिया को सेल विथ इन सेल यानी कोशिका के अंदर कोशिका कहते हैं। पूछा गया एग्जाम में कि सेल विथ इन सेल किसको कहते हैं, क्यों कहते हैं ये भी आपको बता दिया, क्योंकि CELL/कोशिका की तरह माइटोकॉन्ड्रिया के पास भी खुद की डीएनए होती है और इसलिए सेल जो काम करता है उसका 80% काम माइटोकॉन्ड्रिया खुद कर लेता है, 80 टू 85% काम माइटोकॉन्ड्रिया खुद कर लेती है। इसलिए जो काम सेल करती है, मतलब कि जो घर में काम आपके बड़े भाई कर रहे हैं उसका 80% काम आप खुद भी कर ले सक-, कर लेते हैं। तो इस तरह से बोला जा सकता है कि घर में बड़े भाई, घर के अंदर बड़ा भाई एक और है, ठीक है, मतलब आप हो। उसी प्रकार कोशिका के अंदर सेल एक और है, सेल के अंदर ही एक सेल और है, ठीक है, घर के अंदर ही बड़ा भाई दो है। उसी प्रकार कोशिका के अंदर ही <clears throat> कोशिका, वो कौन है, तो माइटोकॉन्ड्रिया। <coughs> क्यों है, समझ में आ गया। इसलिए इसे क्या कहते हैं, सेल के सेल कहते हैं, इसलिए इसे सेल का सेल कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया का खोज किसने किया था, तो अल्टमैन एंड फ्लेमिंग किया था, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की है, तो अल्टमैन एंड फ्लेमिंग ने की है। और माइटोकॉन्ड्रिया का नाम किसने दिया था, तो ये नाम बेंडा ने दिया था या फिर कोलिकर। देखिए प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा कोलिकर को दीजिएगा ऑप्शन में, अगर ये नहीं रहा तो बेंडा मिलेगा, ये नहीं रहा तो अल्टमैन फ्लेमिंग। अगर तीनों ऑप्शन में रहा तो सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी कोलिकर को देना है आपको, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की, अल्टमैन फ्लेमिंग। माइटोकॉन्ड्रिया का नाम किसने दिया था, बेंडा। और कोलिकर सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी हम लोग देते हैं कि इसने ही खोज किया था माइटोकॉन्ड्रिया को। तो ऑप्शन देख लीजिएगा जो भी मिलेगा, क्योंकि कई सारी किताबें बहुत सारे नाम दे रखे थे इसलिए मैंने तीनों ले लिया। तो सबसे अगर पूछा जाएगा लार्जेस्ट कोशिकांग कौन सी है, सेल ऑर्गेनिल, सेल का पार्ट कौन सा, तो वो कौन सा था, न्यूक्लियस था, मैंने बताया था। लेकिन सेकंड लार्जेस्ट अगर आपसे पूछा जाएगा कंपोनेंट कौन है, तो माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है। तो सबसे बड़ी कोशिकांग कौन से हो जाएगी, तो वो न्यूक्लियस, केंद्रक नाभिक हो जाएगी। लेकिन सेकंड लार्जेस्ट, दूसरी सबसे बड़ी कोशिका कौन सी हो जाएगी, तो माइटोकॉन्ड्रिया हो जाएगी, ठीक है। क्लियर, माइटोकॉन्ड्रिया। अब बात करेंगे लाइसोसोम के बारे में। ये नेक्स्ट अंग है आपका लाइसोसोम। लाइसोसोम को हिंदी में भी लाइसोसोम बोलते हैं। ये केवल और केवल जब साइंटिस्ट ने अध्ययन किया सेल के ऊपर, प्लांट सेल और एनिमल के सेल, तो उसने देखा केवल और केवल प्लांट सेल ये था और ये एनिमल था, केवल और केवल एनिमल सेल के अंदर उन्हें लाइसोसोम दिखाई पड़ा, प्लांट के सेल के अंदर ये प्रेजेंट नहीं होता है। तो only found in animal cell. तो ये पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में कि लाइसोसोम प्रेजेंट होता है एनिमल सेल या फिर प्लांट सेल में, तो ये एनिमल सेल में ही केवल प्रेजेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट, इसका जो डिस्कवर किसने किया था, तो डी दुबे जी ने किए थे, ठीक है। डी दुबे ने इसका डिस्कवर किए थे। इसकी जो स्ट्रक्चर होती है, कैसे मेम्ब्रेन होती है, सिंगल मेम्ब्रेन होती है, <coughs> सिंगल मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर होती है। और लाइसोसोम के अंदर देखिए <coughs> ये जो स्ट्रक्चर आप देख रहे होंगे ये सेल की स्ट्रक्चर है और सेल के अंदर आपका न्यूक्लियस है, यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया है, सेल न्यूक्लियस के अंदर बहुत कुछ होने पड़ा। ये आपका लाइसोसोम है, ठीक है। मेनली ये आपका लाइसोसोम, हमें ये पढ़ना है अभी लाइसोसोम।
और ये एक जो स्ट्रक्चर, इसकी जो स्ट्रक्चर है कैसे आप देख रहे हैं, एक मेम्ब्रेन है, सिंगल मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर। इसकी खोज किसने की, डी दुबे। और ये केवल किसमें पाया जाता है, आपका एनिमल सेल में पाया जाता है। लेकिन इस लाइसोसोम के अंदर एक एंजाइम पाया जाता है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। अब एंजाइम का काम क्या होता है, कुछ भी फूड पार्टिकल जो भी आता है उसको क्या करता है, उसको छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ करके सेल के पास ग्लूकोज के फॉर्म में भेज देना होता है एंजाइम का काम। तो लाइसोसोम के अंदर पूछा जाएगा कौन सा एंजाइम पाया जाता है, तो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पाया जाता है। ये एसिडिक फॉर्म में होते हैं, इसका जो पीएच का वैल्यू होता है फोर टू फाइव या फोर पॉइंट फाइव, तो एसिडिक फॉर्म में होता है, ठीक है। तो लाइसोसोम को आत्मघाती की थैली भी कहते हैं। देखिए कैसे, <clears throat> जब सेल के अंदर बाहर से कोई बैक्टीरिया या वायरस आ गया, मान लेते हैं सेल के अंदर कोई बाहर से बैक्टीरिया या वायरस आ गया, तो जैसे ही बैक्टीरिया इस लाइसोसोम के अंदर आता है तो इसके अंदर क्या है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है, और ये इसका पीएच क्या है, 4.5 या 4 टू 5 होता है, जो एसिडिक नेचर। तो मेन सिंपल सी बात है, आपकी बैक्टीरिया या वायरस यहाँ पे क्या करेगी, सर्वाइव नहीं कर पाएगी और ऑटोमेटिक ये किल हो जाएगी, मर जाएगी। इसलिए कोई भी बैक्टीरिया या फिर वायरस आपके सेल के अंदर सर्वाइव नहीं कर पाएगी। क्यों? हाइड्रोलाइटिक एंजाइम के कारण। लाइसोसोम के अंदर क्या प्रेजेंट है, हाइड्रोलाइटिक और एंजाइम के कारण, कारण इसके क्या होते हैं, इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, जो क्या करते हैं, कोई भी बैक्टीरिया या कोई वायरस अगर सेल के अंदर आ जाते हैं तो उसे क्या करती है, किल कर देती है। इस हाइड्रोलाई हाइड्रोलाइटिक एंजाइम का काम जो होता है, कोई भी बाहर से ख़राब केमिकल अगर कोई भी आ जाता है आपकी बॉडी में तो उसको क्या करेगी, डिस्ट्रॉय करेगी। और कुछ कभी-कभी कोई फूड पार्टिकल इसके अंदर आ जाता है तो ये एंजाइम क्या करता है, उस फूड पार्टिकल को क्या करता है, ब्रेक डाउन कर देता है छोटे-छोटे टुकड़ों में, ग्लूकोज के फॉर्म में। ये फिर फर्दर सेल के पास, माइटोकॉन्ड्रिया के पास भेज देगा। वो जैसे ही ऑक्सीजन से कंबाइन करके फिर वो क्या करेगा, ऑक्सीजन एट ए टी पी आपके ऊर्जा का निर्माण करेगा बॉडी में। ये तो मैंने बता दिया। और ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम आपके सलाइवा में भी पाए जाते हैं, ठीक है, हमारे सलाइवा में भी पाए जाते हैं। लेकिन इस लाइसोसोम को आत्मघाती थैली कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, ये जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम जो लाइसोसोम के अंदर ये जो हाइड्रोलाइटिक एंजाइम है बहुत अधिक हो जाते हैं, ठीक है, <clears throat> बहुत ज़्यादा हो जाने के कारण ये जो इसकी मेम्ब्रेन जो इससे बनी, इसकी जो मेम्ब्रेन है ये क्या होती है, कभी-कभी फट जाती है और ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम पूरे सेल के अंदर बिखर जाती है। और ये एसिडिक होने के कारण आपके सेल के जो पार्ट है, माइटोकॉन्ड्रिया हो गए, गोल्जी बॉडी हो गया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होते हैं, उसको को भी क्या करते हैं, नष्ट कर देते हैं और इससे आपका पूरा का पूरा सेल भी खत्म हो जाता है, डेड हो जाता है। इसलिए इसे लाइसोसोम को आत्मघाती का थैली भी हम लोग क्या करते हैं, कहते हैं, ठीक है। <clears throat> आरबीसी में आपका लाइसोसोम नहीं पाया जाता है, लेकिन डब्ल्यूसी वाइट ब्लड सेल में सबसे ज़्यादा लाइसोसोम पाया जाता है, याद रखना है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। आत्मघाती की थैली किसे कहते हैं, लाइसोसोम को क्यों कहते हैं बता दिया। कौन से एंजाइम है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम एसिडिक फॉर्म में होता है, इसका नेचर आरबीसी में ये एब्सेंट होता है, डब्ल्यूबीसी में ये प्रेजेंट होता है सबसे ज़्यादा।
अब बात करेंगे राइबोसोम के बारे में। राइबोसोम का डिस्कवर किसने किया था? तो पलार्डे नामक साइंटिस्ट ने डिस्कवर किए हैं आपको किसका, राइबोसोम का, ठीक है। और ये जो आपके प्लांट सेल और एनिमल सेल दोनों में प्रेजेंट होते हैं। साइंटिस्ट ने जब देखा तो प्लांट के सेल में भी राइबोसोम मिला और एनिमल के सेल में भी ये राइबोसोम प्रेजेंट दिखाई मिला, ठीक है। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट। डिस्कवर किसने किया? पलार्डे। पूछ लिया जाता है डिस्कवर, हर एक जितने भी मैंने बताया आपके। या कोशिका का सबसे छोटा सेल ऑर्गेनिल है। <coughs> देखिए अगर आपसे पूछा जाएगा सेल का सबसे बड़ा फर्स्ट मतलब सॉरी लार्जेस्ट ऑर्गेनिल कौन सा है तो न्यूक्लियस, सेकंड लार्जेस्ट पूछा जाएगा तो माइटोकॉन्ड्रिया, और सबसे स्मॉलेस्ट पूछा जाएगा तो कौन है? राइबोसोम। क्लियर। तो डिफरेंशिएट भी करते चल रहा हूँ मैं आपको। ये कोशिका का सबसे छोटा सेल ऑर्गेनिल है। और अगर पूछ लिया जाए सेल का सबसे बड़ा सेल ऑर्गेनिल न्यूक्लियस केंद्रक है, और सेकंड लार्जेस्ट पूछ लिया जाएगा तो माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक। मेनली राइबोसोम का काम क्या होता है? राइबोसोम का काम जो होता है प्रोटीन का बनाना होता है, ठीक है। राइबोसोम का मेनली काम होता है प्रोटीन का बनाना, इसलिए इसे प्रोटीन फैक्ट्री भी कहते हैं। तो राइबोसोम हमारे सेल के अंदर क्या काम करता है? ये प्रोटीन का निर्माण करता है, इसलिए इसे प्रोटीन फैक्ट्री भी कहते हैं। <clears throat> राइबोसोम का निर्माण कैसे हुआ है? तो R R N A plus protein, ठीक है, आरएनए प्लस प्रोटीन से होता है राइबोसोम का निर्माण। और अगर आरएनए के टाइप से भी पूछ लिया जाए, जो मैंने तीन बताया, M R N A, R R N A और टी आरएनए, ये क्या करता है? मैसेज देता है कि कितना प्रोटीन चाहिए सेल को, और ये आर क्या करता है? आरएनए ये बनाता है उतना प्रोटीन और ट्रांसफ़र करता है ये टी आरएनए। तो R R N A, R N A में भी कौन सा आरएनए? तो R R N A plus protein से क्या होता है? आपका राइबोसोम का निर्माण होता है। राइबोसोम के कितने यूनिट होते हैं? देखिए राइबोसोम के दो यूनिट होते हैं, एक होते हैं सेवेंटी एस और ये हो गया एट्टी एस। एस हो गया स्वेडबर्ग। सेवेंटी एस का जब डिवीजन करते हैं तो fifty S plus thirty S में करते हैं, और एट्टी एस का जब डिवीजन करते हैं तो sixty S plus forty S में ये डिवीजन होते हैं। तो बस ये आपको इतना नहीं पूछा जाएगा, ये सेवेंटी एस और एट्टी एस इसके दो यूनिट होते हैं राइबोसोम को, ये आपको याद रखना है। या फिर अगर आपसे इसका डिवीजन जो पूछ लिया जाएगा कितने जो इनका डिवीजन होता है सेवेंटी एस का, तो fifty plus thirty, fifty twenty नहीं करना है, इसको एडिशन नहीं होता है, ये Biology है। तो फिफ्टी एस, एस क्या हो गया? स्वेडबर्ग हो गया, और एट्टी एस का डिवीजन कैसे होता है? Sixty S plus forty S, ठीक है। एडिशन नहीं है यहाँ पे लागू हो रहा है यार, बता दे रहा हूँ। फिफ्टी प्लस थर्टी एट्टी होता है, सिक्सटी प्लस फोर्टी हंड्रेड होता है, ठीक है। लेकिन हम यहाँ एट्टी एस और सेवेंटी एस देख रहे हैं। अब बात करते हैं राइबोसोम को यूनिवर्सल कंपोनेंट ऑफ सेल या फिर कोशिका का सार्वत्रिक कोशिकांग भी कहते हैं, ठीक है। ये ऐसा क्यों? क्योंकि यह सभी सेल में प्रेजेंट होते हैं, चाहे यूनिसेलुलर हो चाहे मल्टी सेलुलर हो। अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था यूनिसेलुलर एक कोशिकीय और मल्टी सेलुलर बहुकोशिकीय, जो केवल एक सेल से जो जीव का निर्माण होता है और बहुत सारे जीव से। तो यूनिसेलुलर अमीबा था, पैरामीशियम था, यूग्लिना था और प्लाज्मोडियम थे, ये चार मैंने बताया। इसके अंदर भी आपके राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं। और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म यानी कि प्लांट सेल और एनिमल सेल, इसके अंदर भी राइबोसोम प्रेजेंट होती है, इसलिए इसको यूनिवर्सल कंपोनेंट ऑफ सेल कहते हैं। यानी कि चाहे यूनिसेलुलर का सेल हो चाहे मल्टी सेलुलर का सेल हो, इसके अंदर भी राइबोसोम मिलेगा, इसके अंदर भी राइबोसोम मिलेगा। इसलिए राइबोसोम को यूनिवर्सल कंपोनेंट ऑफ सेल या फिर कोशिका का सार्वत्रिक कोशिकांग कहते हैं, क्योंकि यह सभी सेल में प्रेजेंट होते हैं, चाहे यूनिसेलुलर बैक्टीरिया हो या फिर मल्टी सेलुलर, दोनों में पाया जाता है। राइबोसोम को अगर सेल से हटा दिया जाए, ठीक है, अगर सेल के पार्ट में अगर राइबोसोम ही नहीं प्रेजेंट होता है तो प्रोटीन का निर्माण नहीं होगा। राइबोसोम में प्रोटीन सिंथेसिस के लिए जो फंक्शनल, देखिए राइबोसोम जो <coughs> हमारे जो बेसिक यूनिट क्या थी, सेल थी, ठीक है, लेकिन राइबोसोम की जो बेसिक फंक्शनल यूनिट जो प्रोटीन का जो निर्माण करती है वो कौन, वो नाम भी आपसे पूछा गया था। ये सब पीसीएस के लिए क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ग्रुप डी के लिए पॉलीसोम, पॉलीसोम याद रखना आपको। तो राइबोसोम में प्रोटीन सिंथेसिस के लिए जो फंक्शनल यूनिट होती है, जो उसकी क्रियात्मक इकाई, वो कौन सी है, तो पॉलीसोम है, ठीक है। <clears throat> पूरा का पूरा राइबोसोम खत्म यहाँ। अब हम बात करेंगे कोशिका का ट्रैफिक पुलिस यानी कि गोल्जी बॉडी के बारे में बात करेंगे। देखिए <clears throat> जब साइंटिस्ट ने देखा, रॉबर्ट हुक ने या फिर एवी ल्यूवेनहॉक की बात करें, प्लांट सेल और एनिमल सेल, तो दोनों में उनको गोल्जी बॉडी दिखाई पड़ी, ठीक है, दोनों में गोल्जी बॉडी उनको दिखाई पड़ी, प्रेजेंट इन बोथ, प्लांट में भी और एनिमल सेल में भी। प्लांट सेल में इसे याद रखिएगा एक नाम से जानते हैं, डिक्टियोसोम कहते हैं। तो पूछ लिया जाता है कि गोल्जी बॉडी का अनदर नेम क्या है, तो डिक्टियोसोम भी है। तो प्लांट सेल में हम गोल्जी बॉडी को क्या कहते हैं, डिक्टियोसोम कहते हैं। गोल्जी बॉडी हम प्लांट सेल में नहीं पढ़ते हैं, हम इसे एनिमल सेल में प्लांट गोल्जी बॉडी पढ़ते हैं। तो ऐसे ही पूछ सकते हैं एग्जाम में कि प्लांट सेल में हम गोल्जी बॉडी को किस नाम से जानते हैं, तो डिक्टियोसोम के नाम से भी जानते हैं। किसके द्वारा डिस्कवर्ड किया गया था, तो कैमिलियो गोल्जी के द्वारा, कैमिलियो गोल्जी साइंटिस्ट के द्वारा इसका डिस्कवर किया गया था। और इसे हम क्या कहते हैं, packer and bundle, bundle of cell भी कहते हैं, क्योंकि जो प्रोटीन राइबोसोम ने जो प्रोटीन बनाया था, ठीक है, <clears throat> राइबोसोम ने जो प्रोटीन का निर्माण किया, ये गोल्जी बॉडी क्या करते हैं, इस प्रोटीन को एक बंडल के फॉर्म में पैक कर देते हैं, इस प्रकार से पैक कर देते हैं। और ये पैकिंग वाले बंडल को फिर से क्या करेगा, जो आर आर एन ए है इसको ले करके उस सेल तक, जिस भी सेल को नीड होगा प्रोटीन को, उसको पहुंचा देगा। इसलिए बंडलिंग करते हैं, या इसे हम बोलते हैं मदर ऑफ सेल भी कहा जाता है, कोशिका की माँ भी कहते हैं। जैसे घर में माँ काम करती है उसी प्रकार इसे पैकर बंडल ऑफ सेल भी कहते हैं। और इसे लिपोकॉन्ड्रिया के नाम से भी जानते हैं। तो कई सारे नाम है। गोल्जी बॉडी को हम पैकर बंडल ऑफ सेल भी कहते हैं, लिपोकॉन्ड्रिया भी कहते हैं, या फिर हम इसे डिक्टियोसोम कहते हैं प्लांट में, ठीक है। <clears throat> तो अब नेक्स्ट, अब हम बात करेंगे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। फाइनली अब इसमें लास्ट हमारा ये अंग बच गया है, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और वैक्यूल्स, दो चीज़ बच गए हैं। और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की अगर बात करें, हिंदी में हम इसे कहेंगे अंत अंतःप्रद्रव्यी जालिका। सेल के अंदर, कोशिका के अंदर जो होते हैं आपके, <clears throat> सबसे पहले तो ये प्लांट के सेल में भी और एनिमल के सेल में भी, ठीक है, प्लांट के सेल में भी मिलेंगे आपको देखने को और एनिमल के सेल में भी आपको मिलेंगे। और कोशिका के अंदर देखिए जाल नुमा एक स्ट्रक्चर होता है ऐसा, या फिर ऐसा भी हम बोल सकते हैं इसका स्ट्रक्चर ऐसे होता है एक्चुअली, मेनली जब आप नेट में देखोगे इस प्रकार से बना हुआ होता है, ठीक है।
इस तरह से जाल के आकार में स्ट्रक्चर बनी होती है। तो सेल के अंदर जाल यानी कि नेट की संरचना की नेटवर्क होती है, जिसे हम क्या कहते हैं, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। ई आर शॉर्ट फॉर्म हो गया इसका, यानी कि सेल के अंदर जाल नेट के संरचना संरचना की नेटवर्क होती है, संरचना की नेटवर्क होती है, जाल के आकार की नेटवर्क होती है, ठीक है। नेट के आकार के एक सेल के अंदर जो नेटवर्क होती है उसे हम क्या नाम देते हैं, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। इसकी जो डिस्कवर्ड खोजकर्ता कौन है, तो पॉटर है, याद रखना है। <clears throat> ये प्लांट सेल और एनिमल सेल दोनों में पाया जाता है। ये स्ट्रक्चर मैंने यहाँ बता दिया है, न्यूक्लियस है और बिल्कुल न्यूक्लियस से टच होता है, टच होकर के रहता है। और याद रखना है जो न्यूक्लियस से जो टच होकर के रहता है उसे हम कहते हैं रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और जो न्यूक्लियस से दूर जो सेल वाल या सेल मेम्ब्रेन से टच होकर के रहता है उसे हम कहते हैं स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो two types of endoplasmic reticulum है, एक आपका रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक स्मूथ, चिकना अंतःप्रदावी जालिका और खुरदरा अंतःप्रदावी जालिका, ठीक है। तो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बिल्कुल नियर टू न्यूक्लियस होता है, आप देखिए फिगर में न्यूक्लियस के नियर है, ये न्यूक्लियस इसके नियर जो हो गया रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और न्यूक्लियस से दूर सेल वाल या सेल मेम्ब्रेन के जो पास है उसे हम क्या नाम देते हैं, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है। <clears throat> और रफ इंडोप्लाज्मिक जो होते हैं इसमें क्या होता है, राइबोसोम पाया जाता है, ठीक है। तो इन जो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होते हैं इसके ऊपर क्या होता है, ये रफ होने का रीज़न यही है कि इसके ऊपर क्या होता है, राइबोसोम पाया जाता है, ठीक है, राइबोसोम पाया जाता है रफ वाले सेक्शन में, यानी कि जो न्यूक्लियस के पास जो होते हैं ना इंडोप्लाज्मिक रफ, यहाँ पे आपके बहुत छोटे छोटे इस तरह से दाने देखने को मिलेंगे, ये राइबोसोम होते हैं, इसके ऊपर राइबोसोम पाया जाता है। <clears throat> जो राइबोसोम का काम क्या है, प्रोटीन संश्लेषण में सहायक होता है। तो रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी आपका क्या हो गया, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्पफुल हो गया, क्योंकि इसके ऊपर ही राइबोसोम पाया जाता है और राइबोसोम का काम क्या है, प्रोटीन संश्लेषण करना, ठीक है। और स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो सेल वाल या सेल मेम्ब्रेन के नियरेस्ट होता है, और वैसे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जिसके ऊपर राइबोसोम क्या होता है, एब्सेंट होता है। और इसका काम क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट फैट का संश्लेषण में सहायक होता है ये। तो पूछा जाएगा कि रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलर या फिर स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इन दोनों में से किसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट होता है, तो रफ में के ऊपर प्रेजेंट होता है, इसलिए याद रखिएगा आर से रफ, आर से राइबोसोम, राइबोसोम प्रेजेंट है इसलिए वो रफ हो गया है। <coughs> और स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का काम क्या है, जो भी कार्बोहाइड्रेट है, जो भी फैट आपने जो लिया उसको संश्लेषण में उसके सहायक होते हैं, आपके बॉडी में संश्लेष करता है, उसको बनाने का काम करते हैं आपके बॉडी में, ठीक है, स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। या कोशिका या सेल को इंटरनली स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करती है, इसलिए सेल को इसलिए इस, इसलिए इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलर रेटिकुलम को साइटोस्केलेटन ऑफ सेल भी कहा जाता है, यानी कि कोशिका का कंकाल तंत्र भी कहते हैं। देखिए कोशिका को ये एक स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है, इंटरनली स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसलिए इसको बोला जाता है साइटोस्केलेटन ऑफ सेल, कोशिका का कंकाल तंत्र भी हम इसे कहते हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को। <clears throat> एक अंतिम अंक बच गया है वैक्यूल्स, यानी कि रिक्तिका या फिर रसधानी भी हम इसे नाम देते हैं। तो मेनली यह फिर प्लांट सेल और एनिमल सेल दोनों में होता है, लेकिन बहुत सारी किताब में एनिमल सेल में आपको एब्सेंट दिखाई पड़ेगा। लेकिन एक्चुअली होता है क्या कि प्लांट सेल में इसका जो साइज होता है लार्ज साइज होता है, ठीक है, इसका साइज जो होता है काफ़ी ज़्यादा लार्ज होता है, लेकिन एनिमल के जो कोशिका के अंदर ये बहुत ही छोटी कोशिका में बहुत ही छोटे साइज में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये इस तरह से आपको याद रखना है कि ये प्लांट और एनिमल दोनों में होता है, बट एनिमल में इसका साइज क्या होता है बहुत ही छोटा, और प्लांट में इसकी साइज बहुत ही बड़ी होती है। वैक्यूल्स एक झिल्ली मेम्ब्रेन से घिरी होती है, जो वैक्यूल्स आपको दिखाई पड़ता है, ये देखिए कोशिका है, ये न्यूक्लियस हो गया, ये माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, इधर क्रोमेटिन है, इधर न्यूक्लियोप्लाज्म है, इधर साइटोप्लाज्म है, यहाँ छोटी सी इधर हम बना ले रहे हैं एक वैक्यूल्स, ठीक है। ये जो वैक्यूल्स है ये जो घिरी हुई होती है मेम्ब्रेन से, ये मेम्ब्रेन को हम क्या नाम देते हैं, टोनोप्लास्ट। तो पूछा जाता है कि वैक्यूल जिस झिल्ली से घिरी हुई है या फिर वैक्यूल जिस मेम्ब्रेन से घिरी हुई होती है उसे हम क्या नाम देते हैं, तो tonoplast. Tonoplast as it is Hindi में भी लिखते हैं हम लोग। सेल में कुछ खाली स्पेस होता है, देखिए सेल के जो खाली स्पेस जो होता है ना, उस स्पेस को ही हम लोग वैक्यूल्स कहते हैं। और इस खाली स्पेस में क्या होता है, आपके मिनरल्स, वाटर्स, कार्बोहाइड्रेट आके क्या होते हैं, स्टोर हो जाते हैं, और ये एज ए रिजर्व फूड की तरह काम करते हैं। मतलब कि जब आप फास्ट किए होते हैं तो आप देखते होंगे फास्टिंग के दिन भी आप अपने आपके बॉडी को एनर्जी मिल जाती है। तो वो एनर्जी कहाँ से मिलती है, बिना आपको खाए, लेकिन आपके अंदर वो फूड होता है प्रेजेंट, रिजर्व फूड, जैसे क्या हो गया आपका कार्बोहाइड्रेट हो गया, मिनरल्स हो गया, वाटर, ये प्रेजेंट होते हैं। और उसका फर्दर ये रिजर्व फूड की तरह आपका बॉडी, आपका सेल जो होता है, यहाँ इस रिजर्व फूड से क्या होता है, आपका ग्लूकोज में कन्वर्ट होगा, ये ग्लूकोज फिर ऑक्सीजन से कंबाइंड होगा, ऑक्सीडेशन होगा, माइटोकॉन्ड्रिया में एनर्जी का निर्माण होगा। और आप फास्टिंग के दौरान भी आप बहुत सारे काम करते हैं, दो तीन दिन तक आप फास्ट भूखे भी रह सकते हैं, यही कारण होता है। इसलिए वो होता कहाँ, ये आपके वैक्यूल्स के अंदर, सेल के अंदर एक वैक्यूल खाली स्पेस होता है। जिस प्रकार आपके पैंट में पॉकेट होता है ना, खाली स्पेस होता है पॉकेट में, तो उसी प्रकार और रिजर्व फूड की तरह आपका पर्स उसके अंदर रखे रहते हैं, रिजर्व फूड की तरह वो काम करते हैं, इसलिए इसको पॉकेट ऑफ सेल भी नाम दिया गया वैक्यूल्स को। तो पूछा जाएगा पॉकेट ऑफ सेल किसे कहते हैं, तो वैक्यूल्स को हम लोग पॉकेट ऑफ सेल्स भी कहते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट इसके जो मेम्ब्रेन से जो घिरी होती है उसे हम क्या नाम देते हैं, टोनोप्लास्ट कहते हैं। ऐसे रिजर्व फूड इसलिए इसे पॉकेट ऑफ सेल भी कहते हैं, ठीक है, क्लियर। और अब यहाँ खत्म, अब हम इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं प्लांट सेल और एनिमल सेल के बीच में, थोड़ा सा बिल्कुल जल्द में खत्म हो गया आपका टॉपिक पूरा ये। अब लेकिन डिफ्रेंशिएशन कर दे रहे हैं आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। प्लांट सेल में क्या प्रेजेंट होता है, प्लास्टिड प्रेजेंट होता है, बिल्कुल होता है। लेकिन एनिमल सेल में प्लास्टिड क्या होता है, एब्सेंट होता है, नहीं प्रेजेंट होता है। लेकिन प्लास्टिड में अगर हम लोग बात कर ले तो तीन प्लास्टिड हमने यहाँ पढ़ा, क्लोरोफिल, ल्यूकोप्लास्ट और एक हमने देखा क्रोमोप्लास्ट। लेकिन एनिमल में हमने देखा कि एक पिगमेंट था मेलानिन, जो स्किन का कलर प्रोवाइड करता है। और ये जो क्लोरोफिल में जो होता है कौन सा, कौन सा पिगमेंट हो गया, क्लोरोप्लास्ट, और कौन सा मेटल, तो मैग्नीशियम प्रेजेंट होता है, ठीक है।
अब आपने इसमें देखा प्लांट में क्या देखा कि लाइसोसोम प्रेजेंट होता है, सॉरी प्लांट में लाइसोसोम क्या होता है, एब्सेंट होता है, ठीक है। लेकिन एनिमल में आपने क्या देखा, लाइसोसोम प्रेजेंट होता है। और लाइसोसोम के अंदर कौन सा एंजाइम होता है, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम, जिसका पीएच वैल्यू क्या होता है, फोर टू फाइव या अप्रॉक्स फोर पॉइंट फाइव, जो क्या होता है, नेचर एसिडिक नेचर का होता है। नेक्स्ट आपने देखा इसमें वैक्यूल्स देखा, इसमें वैक्यूल की साइज कैसे होती है, प्लांट में बहुत बड़ी होती है। इसमें क्या होता है, फूड स्टोर होता है, एक खाली स्पेस होता है, एज ए रिजर्व फूड की तरह हम लोग इसे इस्तेमाल करते हैं। इसे हमें क्या कहते हैं, पॉकेट ऑफ सेल भी कहते हैं। लेकिन इसमें बहुत ही छोटा साइज होता है वैक्यूल्स का, ठीक है। और डिफरेंस हम लोग देख लेते हैं प्लांट और एनिमल में हमने क्या देखा। इसकी जो गोल्जी बॉडी होती है, इसमें गोल्जी बॉडी को हम क्या नाम देते हैं, डिक्टियोसोम, और इसमें हम गोल्जी बॉडी ही कहते हैं। गोल्जी बॉडी को packet and bundle of cell भी कहते हैं। ये क्या करता है, प्रोटीन को पैकिंग करके सेल तक पहुंचाने का काम करता है। उसके बाद प्लांट में जो ये जो वैक्यूल्स था, जो फूड स्टोर हो रहा था, वो कौन से फॉर्म में फॉर्म में होता है, तो स्टार्च के फॉर्म में होता है, ठीक है। लेकिन एनिमल में जो वैक्यूल्स था जिसने फूड को स्टोर किया, वो कौन से फॉर्म में था, तो ग्लाइकोजन के ग्लाइकोजन के फॉर्म में था, ठीक। तो ये आपके डिफरेंस हो गए, और क्या बस बस इतना ही है। और बाकी तो जितना पूरा डिटेल हमने यहाँ बता दिया है। तो भाई <clears throat> वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, बाकी आपकी मर्जी। पूरा का पूरा कंप्लीट सेल टॉपिक यहाँ ख़त्म हो गया है। और <clears throat> टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, पीडीएफ वगैरह सारा नोटिफिकेशन वहीं मिलता है। तो दूसरी बात यह है कि <clears throat> नेक्स्ट सेल डिवीज़न को ख़त्म करेंगे हम लोग, ठीक है। जैसे भी देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट बहुत है वो भी सेल डिवीज़न, जहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, आधे घंटे का वो टॉपिक होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।